तो हेलो एवरीवन, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हमारे टीएसआर चैप्टर नंबर वन के टीएसआर का सेकंड पार्ट। वो शॉर्ट रिवीजन का दोस्तों सीरीज चल रहा है, जहां पे हम लोग ने अभी पहला चैप्टर स्टार्ट कर दिया होगा और होप आपने पहले वीडियोस को, पहले पार्ट को बहुत अच्छे तरीके से देखा होगा और बहुत अच्छे तरीके से आपने पूरा एंड तक सारी चीज़ों को समझा होगा। और मैं आप लोग को फिर से बताना चाहता हूँ, ये टू शॉर्ट रिविजन सीरीज है जहाँ पे हम लोग पूरे चैप्टर को दो पार्ट में कंप्लीट कर रहे हैं। आप लोग चाहे तो इसके छोटे छोटे पार्ट्स वाले वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइडेड पे से जाके सिंपली वहां से एक्सेस करके पूरे पूरे के पूरे चैप्टर को छोटे छोटे पार्ट्स में देख सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आज मैं आज स्टार्ट करना चाहता हूँ सेकंड पार्ट। दोस्तों यहाँ पर आप लोग को मैं बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला जो मेरे पीछे लिखी हुई है, तो मैं बताऊंगा एक एक करके। लेकिन दोस्तों इससे पहले मैं आपका स्वागत करना चाहता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल JR College पर, और मैं नौशाद हूँ दोस्तों, जो यहाँ पर आप लोग को मैथ्स टू पढ़ाता हूँ। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आज हम लोग सीखने वाले Argand's diagram, modulus and argument, arguments of z in different quadrant बहुत इंपॉर्टेंट है, and complex number in polar and Cartesian form, sorry polar and exponential form. अभी तक जो भी हम लोग ने देखा ना, जो भी अपन ने एक Complex नंबर देखा उसे हम लोग बोलते हैं कार्टेशियन फॉर्म। मतलब z is equals to x plus i y बोलो या z is equals to a plus i b बोलो, that is what, that is Cartesian form. ठीक है, अब इसी को अपने को पोलार और एक्सपोनेंशियल में सीखना लास्ट में सीखेंगे, लेकिन उसके पहले अपन ये तीन इंपॉर्टेंट चीजों को जानेंगे। स्टार्ट करता हूँ आर्गन्स डायग्राम के साथ। तो पहले स्टेटमेंट रीड करते हैं, consider z is equals to x plus i y, मतलब एक Complex नंबर कंसीडर किया जिसका जो, जो क्या है z is equals to x plus i y, जहां पर x और y belong करते हैं एक रियल नंबर को, और जो मेरा क्या है एक Complex नंबर है, z is equals to x plus i y मेरा क्या है Complex नंबर है। और यहाँ पर एक और चीज मुझे लिखनी चाहिए जो कि है क्या, जो है i जो होता है ना, i i जो होता है वो रूट में माइनस वन होता है। ये सारी चीजें कंसिडरेशन में आती हैं जो आप लोग को बताना चाहिए। तो एक Complex नंबर कंसिडर करा, then एक पॉइंट कंसिडर करूंगा, इसमें से मैं x को निकालूंगा, y को निकालूंगा। तो एक पॉइंट कंसिडर करा है मैंने एक प्लेन के अंदर, वो क्या है x comma y, वो रिप्रेजेंट करता है हमारे इस Complex नंबर को such that x comma y is correspondence to x plus i y। ये क्या है, कैसा है, मैं आप लोगों को समझाता हूँ। अब देखो ये x की जो वैल्यू है अपन है ना कार्टेशियन सिस्टम यानी कि कोऑर्डिनेट सिस्टम में अपन प्लॉट करेंगे x की वैल्यू x axis पर, और y की वैल्यू अपन प्लॉट करेंगे y axis के ऊपर, और दोनों कंबाइन करके जो भी पॉइंट मिलेगा वो पॉइंट P होगा। नहीं समझ में आया? रुको जरा। अब मान लो कि मैं x के ऊपर मेरे x की वैल्यू प्लॉट कर रहा हूँ, लेकिन आप लोगों को पता जो यहाँ पर x होता है ना वो क्या होता है रियल ऑफ z। तो अगर मैं x axis पर x वाली वैल्यू प्लॉट करूंगा तो यहाँ पर मान लेते हैं कहीं पर आने वाला, मैं एक नया कलर का ले लेता हूँ मार्कर तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। मान लेते हैं कि यहाँ पर कभी मेरा x आने वाला है, ठीक है। तो देखो x क्या है मेरा रियल पार्ट ऑफ मेरा Complex नंबर है, that real part of z। और रियल पार्ट ऑफ z को मैं x axis पे डिनोट कर रहा हूँ, मतलब x axis को मैं प्यार से रियल एक्सिस भी बुला सकता हूँ, राइट। उसी तरीके से मैं y वाली जो y वाला जो मेरा वैल्यू है उसे रिप्रेजेंट करूंगा मैं y axis के ऊपर, ठीक है। अब y की जो वैल्यू होती है इमेजिनरी पार्ट ऑफ z होती है, यहाँ पर लिखा हुआ, इसलिए मैं y axis को प्यार से क्या बुलाऊंगा इमेजिनरी एक्सिस। तो ये मेरा क्या हो जाएगा रियल एक्सिस हो जाएगा।
और ये मेरा क्या हो जाएगा, इमेजिनरी एक्सिस। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ इमेजिनरी एक्सिस लिख देता हूँ, चलेगा यहाँ तक। अब पॉइंट को प्लॉट करता हूँ। पॉइंट को प्लॉट करना मतलब क्या, जैसे देखो यहाँ पर x है तो मैंने x लिख लिया, यहाँ पर y है, y लिख दिया। तो मैं क्या करूँगा, इन लोग को ट्रेस करूँगा। ट्रेस कैसे करूँगा, देखो ध्यान देना, मैं ट्रेस करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ से इसको ट्रेस करता हूँ ऐसे करके, ओके, और इसको यहाँ से ट्रेस करता हूँ ऐसे करके। दोनों कौन से पॉइंट पे एक दूसरे क्रॉस करे दोस्तों, दोनों ना इस वाले पॉइंट पे एक दूसरे क्रॉस कर रहे हैं। उस पॉइंट पे क्या आएगा, मेरा कोऑर्डिनेट बनेगा दोस्तों, क्या बन जाएगा, एक्स कॉमा वाई। और मान लो कि ये पॉइंट P है, तो हमारे क्वेश्चन के हिसाब से P क्या है, x comma y, वही मेरा रिप्रेजेंट क्या करता है, वो मेरा रिप्रेजेंट करता है मेरे Complex नंबर को, यानी कि x, x plus I y को रिप्रेजेंट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, इसको बोलते हैं अपन आर्गन डायग्राम। आर्गन ने क्या किया, रियल पार्ट ऑफ जेड और इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड को कंबाइन करके ऐसा बना दिया। अब देखा जाए तो यही मेरा रियल पार्ट ऑफ जेड था, यहाँ से यहाँ तक था रियल पार्ट ऑफ जेड, तो इसको प्लॉट करूंगा तो ये भी मेरा real part of Z, real of Z होगा। उसी तरीके से ये मेरा क्या imaginary I M G of Z है, इमेजिनरी ऑफ जेड है। उसी तरीके से इसको अगर प्लॉट करूंगा तो ये भी क्या हो जाएगा, इमेजिनरी ऑफ जेड हो जाएगा। तो उसने बस इतना ही किया था, मेरे कार्टेशियन सिस्टम को उसने क्या कर दिया था दोस्तों, इस पॉइंट के फॉर्म में कन्वर्ट करके लिख दिया था। बहुत सिंपल चीज़ करे थे, लेकिन ये सिंपल चीज़ जो करी इसको आगे के जो टॉपिक उसमें बहुत काम आने वाला है। मतलब क्या, एक एग्जांपल लेता हूँ, मान लो z is equal to three plus two y लेता हूँ, तो ये थ्री और टू मेरे पॉइंट्स हो जाएंगे इसके कोऑर्डिनेट्स। समझ में, सिंपल चीज़ जो मैंने बताई। अब मैं एक, एक, एक चीज़ बताने वाला जो आगे टॉपिक पढ़ना। पहला टॉपिक है मॉडुलस, दूसरा है आर्ग्यूमेंट। मॉडुलस क्या होता है, आर्ग्यूमेंट क्या होता है, इसको अपन समझेंगे इस डायग्राम के हिसाब से। तो मैं फिर से नेक्स्ट स्लाइड में चलता हूँ। इस स्लाइड अपन यहाँ पर सीखने वाले मॉडुलस और नेक्स्ट नेक्स्ट वाले स्लाइड पे अपन सीखेंगे आर्ग्यूमेंट। तो मैं स्टार्ट करता हूँ मॉडुलस के साथ। तो मॉडुलस को आप लोग को समझना है तो सबसे पहले आर्गन्स डायग्राम को आप लोग को वापस से एक दफा फिर से बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले मेरा आर्गन्स डायग्राम को रेडी करता हूँ फटाफट से, आप लोग ध्यान देना। मैंने मेरी real axis imaginary axis draw कर ली हुई है, ठीक है। आप लोग चाहे तो लिख ले रियल ऑफ जेड और इमेजिनरी ऑफ जेड, अदरवाइज ऐसे रखेंगे तो भी चलेगा। रियल एक्सिस लिख लो यहाँ पर चलेगा, और यहाँ पे लिख लो इमेजिनरी एक्सिस, ठीक है। पॉइंट को प्लॉट करते हैं। यहाँ पर मैंने क्या किया, एक्स को प्लॉट किया, यहाँ पर मैंने वाई को प्लॉट किया हुआ है। इसे अगर मैं ट्रेस कर रहा हूँ यहाँ पर डॉटेड लाइन से, तो ये दोनों कहाँ पे क्रॉस करेंगे, किसी सिंगल पॉइंट पे क्रॉस करेंगे, ठीक है। यहाँ पर मान लेते हैं क्रॉस करें, उस पॉइंट को मैं नाम रख देता हूँ पी और उसको मैंने रख दिया एक्स कॉमा वाई। सिंपल सी बात है, ये एक्स कॉमा वाई कैसे मिलेगा, मतलब मुझे ये समझ में आ रहा है कि यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ होने वाला ना, ये कितना होने वाला, एक्स होने वाला, मतलब ये भी लेंथ कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। ये समझ में आया। उसी तरीके से यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ होने वाला ना, वो होने वाला वाई, मतलब ये लेंथ वाई है तो ये वाला भी लेंथ कितना हो जाएगा, वाई। इतना समझ में आ गया। अब अपन सीखेंगे modulus of z. Modulus of z मतलब क्या, उसको शॉर्ट में लिख सकता हूँ मॉड ऑफ जेड। इसका मतलब क्या होता है, मॉडुलस ऑफ जेड, इसको इस तरीके से लिखा जाता है। ये फाइंड कैसे करते हैं, बहुत सिंपल होता है। देखो ये बहुत सिंपल होता है, इसे फाइंड कैसे करना है। मैं मान लेता हूँ यहाँ पर ना एक लाइन ज्वाइन करता हूँ, इसमें ज्वाइन कर दिया मैंने एक लाइन, और आप लोग नोटिस करोगे तो ये क्या हो जाएगा, मेरा कुछ तो भी होने वाला है, क्या 90 डिग्री होने वाला है। तो इस, इस ट्रायंगल के अंदर आप लोग को पाइथागोरस थ्योरम को अप्लाई करना है, यानी क्या इसका स्क्वायर is equal to इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर। अगर मैं इसको पकड़ता हूं, इस, अब बात को समझ रहा है, ये जो होता है इसी को बोलते हैं मॉडुलस ऑफ जेड, मॉडुलस बोला जाता है। क्या बोला जाता है, मॉडुलस ऑफ जेड, ठीक है। मतलब मॉडुलस ऑफ जेड का square equal to x square plus y square. तो सिंपली मुझे मॉडुलस ऑफ जेड चाहिए होगा तो स्क्वायर रूट यहाँ पे भेजेंगे, अंडर रूट के अंदर x square plus y square आ जाएगा। और आपको एक और चीज मैं बताना चाहता हूं, इस मॉड ऑफ जेड को अपन एक और नाम से बुलाते हैं, यानी कि आर से, तो मैं इसको आर भी बोल सकता हूं। तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, r is equal to under root x square plus y square. तो इसी तरीके से मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जो आर लिखा हुआ है ना, उसी को बोलते हैं अपन मॉडुलस ऑफ जेड। आर को क्या बोलते हैं, मॉडुलस ऑफ जेड। मान लो इस क्वेश्चन में बोला भाई modulus of z find out करके दे, तो मैं कैसे करूंगा भाई, मॉडुलस ऑफ जेड को मैं जेड से भी लिख सकता हूं मॉड के अंदर, या फिर आर से भी लिख सकता हूं। उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 4 का स्क्वायर एंड 5 का स्क्वायर अंडर रूट के अंदर। 4 का स्क्वायर जो होता है 16 होता है, 5 का स्क्वायर 25, दोनों को ऐड करूंगा तो रूट के अंदर कितना हो जाएगा 41। That is what, that is what modulus of this question, this complex number. ये कहाँ काम आएगा, ये आगे काम आने वाला है जब मैं आगे टॉपिक्स पढ़ाऊंगा, लेकिन याद रखना मॉडुलस क्या होता है। मॉडुलस समझ में आएगा, उसी तरीके से आर्ग्यूमेंट भी होता है। तो आर्ग्यूमेंट को एक और नाम अपन रखते हैं जिसका नाम क्या है, एम्पलीट्यूड। तो you must keep in mind कि मॉडुलस आया तो ठीक है ये फाइंड करें, लेकिन एम्पलीट्यूड पूछा हुआ है तो आर्ग्यूमेंट और एम्पलीट्यूड में कोई फर्क नहीं है। अब वो क्या होता है, वो होता है हमारा एंगल। मतलब मैंने क्या किया हुआ है, अगर मैंने मेरा ये मॉडुलस वाली जो लाइन है वो ड्रॉ कर दी हुई है, ठीक है, मैंने क्या किया, लाइन ड्रॉ की, तो वो कितना एंगल यहां से यहां तक बना रहा है, that is what amplitude, that is what amplitude. तो मैं यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड में आप लोगों को समझाता हूँ। अब देखो यहाँ पर फिर से देखो, फिर से मैं डायग्राम रेडी करता हूँ, आप फटाफट से ध्यान देना, अभी आप लोगों को मेरे हिसाब से सारी चीजें क्लियर हो गई रहेंगी। मैंने ये करना है, यहाँ पर मैंने मेरा पॉइंट ले लेना, मेरा पॉइंट मान लो यहाँ पर था, इसको नीचे की तरफ ट्रेस करता, फटाफट से ध्यान देना, अभी यहाँ ट्रेस कर दिया, इसको यहाँ ट्रेस कर दिया, और दोनों को ज्वाइन करने के बाद यहाँ पे मैंने मेरा मॉडुलस वाली लाइन बना ली फटाफट से। ओके, यहाँ पे मैं लिख दूंगा आर लिख दूंगा, मॉड ऑफ आर, या फिर जेड लिख दूंगा, चलेगा, सॉरी उल्टा लिख दिया मैंने, मॉड ऑफ आर नहीं, यहाँ पर क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा या फिर मॉड ऑफ जेड आ जाएगा। ये मेरे इमेजिनरी एक्सिस है और ये मेरी रियल एक्सिस, ये सभी चीज मैंने आप लोग को दो बार बता दिया। अब क्या, ये होगा मेरा एक्स, ये मेरा हो जाएगा वाई। ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को क्लियर की, ये पॉइंट हो जाएगा point of x comma y, पिछले स्लाइड में मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया। अब मुझे क्या सीखना है, आर्ग्यूमेंट या फिर एम्पलीट्यूड। ये क्या होता है, जो ये रिजल्टेंट वाली लाइन है ना, वो कितना एंगल ट्रेस कर दी पॉजिटिव एक्स एक्सिस से, उसको बोलते हैं अपन एम्पलीट्यूड। क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड। इसकी वैल्यू कैसे मिलेगी, तो theta is equals to what, tan inverse. देखो यहाँ पर सिंपल सी, ये लर्न नहीं करना तो आप लोग को सिंपल तरीका ये बताता हूँ। यहाँ पर आप लोग के पास y है, y is what theta का अपोजिट, और यहाँ पर x क्या है, एडजेसेंट। तो अपोजिट एडजेसेंट किसके फॉर्मूले में आता है, tan theta. तो आप लोग को लिखना है tan theta is equals to what, y by x। या फिर सिंपली आप लोग इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, theta is equals to what, tan इस साइड जाएगा तो क्या हो जाता है, tan इनवर्स हो जाता है। इसको बोलते हैं tan inverse of y by x। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप लोग को ये सारी चीजें बाद में भी सीखनी है, लेकिन फिलहाल में देखो tan उस साइड जाएगा tan इनवर्स हो जाएगा, साइन उस साइड जाएगा साइन इनवर्स हो जाएगा, कॉस उस साइड जाएगा तो कॉस इनवर्स हो जाएगा।
ये बेसिक चीजें मैंने आप लोग को बता दी। जहां पर थीटा को अपन क्या बुला सकते हैं, एम्पलीट्यूड और argument of z, amplitude of z भी बोल सकते हैं, आर्ग्यूमेंट ऑफ z भी बोल सकते हैं। ये बेसिक सिंपल सिंपल चीजें जो मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करते हैं। लेकिन दोस्तों ये बात करें अपन सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में, आप लोग को पता है ऐसे करते करते घूमते घूमते अलग अलग क्वाड्रेंट में जाएगा और अलग अलग क्वाड्रेंट में इसकी अलग अलग वैल्यू होती है। जैसे मान लो कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो इसकी वैल्यू ये होगी, अब उसके बाद सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा तो कुछ और वैल्यू हो जाएगी, थर्ड क्वाड्रेंट में इसका वैल्यू कुछ और हो जाएगा और फोर्थ क्वाड्रेंट में भी कुछ और हो जाएगा। तो सबसे पहले उसको समझाने के पहले मुझे आप लोगों को कुछ चीजें बतानी पड़ेंगी, इसलिए यहाँ पर ध्यान दो, यहाँ पर ध्यान देना, अगर आप लोग को समझ में आए तो बहुत अच्छी बात है, ध्यान देना। सबसे पहले मैंने क्या बनाया, मैंने कोऑर्डिनेट सिस्टम बना लिया हुआ है। अब आप लोग को सारी चीजें समझाता हूँ। ये एंगल कितना होगा, जीरो, जीरो एंगल होगा। यहां से यहाँ तक जाएंगे तो कितना एंगल हो जाएगा, 90, और 90 को अपन रेडियंस में लिखते हैं पाई बाय टू। कैसे, आप लोगों ने फर्स्ट Chapter Maths 1 का एंगल एंड मेजरमेंट सीखा होगा, उसके हिसाब से देखेंगे तो 90 को अपन पाई बाय टू लिख सकते हैं। 180 को अपन लिखते हैं पाई के साथ, और इसको लिखते हैं थ्री पाई बाई टू, और फाइनली अपन पूरा राउंड कंप्लीट कर लेंगे टू पाई। टू पाई को अपन बोलते हैं three sixty, two three pi by two को बोलते हैं टू सेवेंटी, टू पाई जो होता है वन एटी होता है और पाई बाई टू नाइनटी होता है। ये सारे एंगल्स होते हैं, समझ में आया इतना? अब देखो समझ लो मेरा एंगल जो लाई कर रहा इतना क्लियर हो गया तो आप लोग को बाकी सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अभी एक एक करके मैं आप लोग को समझाता हूँ। अब देखो मान लो कि मेरा, अब इसमें आप लोग को आठ चीजें सीखनी है। पहला चीज ये होगा कि अपना एंगल अभी तक स्टार्ट ही नहीं हुआ है, तो कौन से एक्सिस पे आ रहा है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे आ रहा है। दूसरा एंगल स्टार्ट होगा लेकिन फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो इसको बोलेंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर हमारा लाइन आ रहा है। उसके बाद हमारा जो लाइन आएगा पॉजिटिव वाई एक्सिस पर, उसके बाद हमारी लाइन आएगी सेकंड, सेकंड क्वाड्रेंट में, फिर negative x axis, third quadrant, फिर negative y axis, fourth quadrant. इस तरीके से अपन एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ पोजीशन को अपने को सीखना। अब इसे कैसे समझना तो मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो पहली बात, एक्स एक्सिस पर किसकी वैल्यू जीरो होती है, वाई एक्सिस पर। तो लेकिन देखा जाए अपन क्या पढ़ रहे हैं अभी, हम लोग Complex नंबर पढ़ रहे हैं। ये रियल एक्सिस है, ये इमेजिनरी एक्सिस है। तो रियल एक्सिस जो है एक्स एक्सिस है, इमेजिनरी एक्सिस वाई एक्सिस है। अब रियल एक्सिस पर किसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, इमेजिनरी वाली वैल्यू की जीरो हो जाएगी। ये समझ में आया? चलो अपन स्टार्ट करते हैं पहले अपने कंडीशन के साथ। तो argument of z in different quadrant and axis, इसको अपन समझते हैं। तो पहला अपन ने यहाँ पर एक क्वेश्चन लिखा हुआ है। देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन लिखा हुआ है कि ए की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन जीरो, मतलब ए जो होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। क्या होगा, पॉजिटिव होगा। और बी क्या होगा, इक्वल टू जीरो। तो इसे मैं यहाँ पर क्वाड्रेंट सिस्टम में बनाकर बताता हूँ, फटाफट समझना, अगर क्लियर हो तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर देखो ये क्या है मेरा इमेजिनरी एक्सिस और ये मेरी कौन सी एक्सिस है, रियल एक्सिस है। तो ये सिंपल सी बात है, ए अगर मैंने z is equals to a plus i b पकड़ा हुआ है, ठीक है, सारे क्वेश्चन में आप लोग को यही पकड़ना है, z is equals to a plus i b पकड़ा हुआ है, तो a की वैल्यू क्या बोली, ग्रेटर देन जीरो, मतलब क्या होगा, वो जीरो से बड़ा होगा, तो मतलब पॉजिटिव साइड में यहाँ पर कहीं पर आएगा। और b की value zero, imaginary imaginary value की इसके ऊपर कौन से रियल एक्सिस पे वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो, तो मतलब ये कंडीशन कहीं पर यहाँ पर आएगा, तो a की वैल्यू यहाँ पर कुछ तो भी होगी, मतलब हमारा जो वैल्यू लाई करने वाला वो एक्स एक्सिस पे लाई करने वाला। तो आप भी सोचो अभी दो हाथ है, दोनों एक दूसरे के ऊपर लाई कर रहे हैं, एंगल स्टार्ट ही नहीं हुआ है, तो यहाँ पर जो आर्ग, जो आर्ग्यूमेंट बनेगा ना थीटा, वो कितना बनेगा, टैन फॉर्मूला क्या बताया ना मैंने आप लोगों को, tan inverse of b by a. अब आप लोग ही समझो ए की वैल्यू क्या है, जीरो है, ए की वैल्यू क्या है, कुछ तो भी है, लेकिन b की वैल्यू यहाँ पर क्या है, जीरो है, तो zero upon a is what, zero ही होने वाला है। और tan inverse ऑफ जीरो की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, तो याद रखना। तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये समझ में आई इस केस में। तो पहला जब a की वैल्यू जीरो होती है, सॉरी ए की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होती है और बी की वैल्यू जीरो होती है, तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर हमारा थीटा की वैल्यू क्या आएगी, जीरो आ जाएगी। उसी तरीके से फर्स्ट, अब इसको एंगल को मैं उठा रहा हूँ, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जैसे ही ये एंट्री करेगा, देखो ध्यान देना मैं इसमें ही करता हूँ सारी चीजों को, फर्स्ट क्वाड्रेंट में जैसे ही ये एंट्री करेगा तो क्या होगा, चलो जान दो मैं नेक्स्ट इसमें करके दिखाता हूँ आप लोग को। यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर क्या होगा, जैसे ही ये एंट्री करेगा, ध्यान देना यहाँ पर जैसे ही ये एंट्री करेगा तो क्या होगा, आप लोगों को पूरा क्लियर होने वाला है, ध्यान देना। अब ये क्या करेगा, थोड़ा सा एंगल को अपने आप को बड़ा करेगा और बड़ा करके एंट्री कर लेगा यहाँ पर, तो अपना पॉइंट्स कुछ तो भी यहाँ पर पॉइंट भी आएगा, कुछ तो भी आएगा जो भी एक्स ए कॉमा बी आने वाला है। तो मतलब यहाँ पर ध्यान दो, ए की वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन जीरो, और बी की वैल्यू भी क्या है, ग्रेटर देन जीरो, मतलब क्या, ये भी प्लस में है, ये भी प्लस में है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो होता है दोनों भी प्लस में होते हैं। अब इसको अगर मैं देखूंगा तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू कुछ तो भी आएगी, लेकिन कितनी आएगी, सिंपली इसे अगर हम लोग प्लॉट करने की कोशिश करेंगे ना दोस्तों, यहाँ पर मैं अगर इसे प्लॉट करूंगा ये हो जाएगा मेरा नीचे वाला पार्ट ए और ये वाला पार्ट हो जाएगा बी। ध्यान देना क्या होगा, ये वाला पार्ट हो जाएगा मेरा, देखो ये एक्स एक्सिस पर ए हो जाएगा और ये वाले वाई एक्सिस पे बी हो जाएगा, तो इसको मैं बी लिख सकता हूँ। तो आप लोग ही देखो tan theta अगर मैं लगाऊंगा तो tan theta क्या हो जाएगा, tan theta की वैल्यू हो जाएगी tan tan theta की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिंपल अपोजिट अपॉन एडजेसेंट यानी बी बाय। सिंपल यहाँ पर मुझे क्या लगेगा, थीटा की value tan inverse of B by. तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आप लोग को यही फॉर्मूला लगाना है, क्या लगाना है, tan inverse of B by. ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, थीटा की वैल्यू समझ में आ गई। अब आगे बढ़ते हैं थर्ड, अभी और आगे जाना है। अब क्या होगा, इस बार ए की वैल्यू जीरो होगी, बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ग्रेटर देन जीरो। ए की वैल्यू जीरो, बी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो, मतलब कौन सा एक्सिस आएगा वो आप लोग को समझना है। अब देखो ए की वैल्यू जीरो जो होती है ना, वो मतलब एक्स वाई एक्सिस पर जीरो हो जाएगी, मतलब इस वाले एक्सिस, और बी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो मतलब यहाँ पे कहीं पे पॉइंट लाई करने वाला। तो आप लोग ही समझो, tan theta का अपन ने tan theta का फॉर्मूला क्या समझा था, बी बाय, मतलब थीटा क्या हो जाएगा, tan inverse of B by हो जाएगा। ये समझ में आया। बी की वैल्यू यहाँ पर पुट करो, बी हमारे पास कितना कुछ तो भी है, ग्रेटर देन जीरो है, लेकिन देखा जाए तो यहाँ पर हमारे पास ए की वैल्यू कितनी है, जीरो है, और anything upon zero is what, infinity, और tan inverse ऑफ इन्फिनिटी क्या होता है, पाई बाई टू यानी नाइनटी होता है। तो यहाँ पर हमारा जो थीटा बनेगा, आर्ग्यूमेंट बनेगा, वो क्या बन जाएगा, पाई बाई टू। ये समझ में आया। इसमें आते हैं, अब यहाँ पर अपन थोड़ा सा और आगे भागेंगे तो मतलब हमें क्या मिलेगा, हम लोग को y की वैल्यू पॉजिटिव मिलेगी और x की वैल्यू नेगेटिव मिलेगी। ध्यान देना, y की वैल्यू पॉजिटिव, x की वैल्यू नेगेटिव, पॉजिटिव और x की वैल्यू, सॉरी y की वैल्यू पॉजिटिव, x की वैल्यू नेगेटिव, मतलब कौन सा क्वाड्रेंट दोस्तों, ये सेकंड क्वाड्रेंट में आता है। तो मतलब सिंपल सी बात है, इसको मैं यहाँ से हटा तो ये काम का कुछ तो है नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पर मेरा लाइन कुछ इस तरीके से आएगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से लाइन आएगा। अब इसको कैसे समझना है, बहुत सिंपल चीज है दोस्तों, बहुत सिंपल है। आप लोग को हमेशा याद रखना, सिंपल सिंपल चीजों से बढ़ेगा तो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। अब ये वाला देखो यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से समझेगा तो बहुत सिंपली समझ में आएगा। अब देखो यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर पाई है, ये क्या है, पाई बाई टू है, ये क्या है, जीरो है, ये क्या है, थ्री पाई बाई टू और ये क्या है, टू पाई। तो मान लेने के जब भी अपन सेकंड क्वाड्रेंट में एंट्री कर लेंगे, सेकंड क्वाड्रेंट में क्या करेंगे, एंट्री करेंगे, तो अपने को ये एंगल की जरूरत है। अब ये एंगल की जरूरत है, तो ये एंगल क्या होगा, सिंपली मैं इसको फिलहाल के लिए मान लेता हूँ, मान लेता हूँ मैं यू मान लेता हूँ, सपोज मैं यू मान लेता हूँ, और इसको मान लेता हूँ मैं थीटा, फिलहाल के लिए मान लेते हैं, फिलहाल के लिए। एक काम करो, उल्टा पकड़ो, इसको मान लो, इसको मान लो यू मत मानो, इसको मान लो यू और इसको मान लो थीटा। तो हमें ये थीटा फाइंड करना है। तो फिलहाल के लिए थीटा मत पकड़ो, फिलहाल के लिए आप क्या समझना है आप लोग को ये ध्यान रखो। मान लेते हैं मैं इसको प्लॉट करता हूँ यहाँ पर, तो ये पॉइंट हो जाएगा, कुछ तो भी होगा ए कॉमा बी बनेगा, राइट है, यहाँ तक कुछ तो भी पॉइंट बनेगा, ए कॉमा बी बनेगा। अब इस पे ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ। तो यहाँ पर जो हम लोग को एंगल मिलेगा वो tan ऑफ you मिलेगा। वो क्या मिलेगा, tan ऑफ you मिलेगा। Tan ऑफ you मिलेगा, कैसे मिलेगा, बहुत सिंपल चीज है। Tan ऑफ you कैसे मिलेगा, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। अब अपोजिट क्या है यहाँ पर, ए है, एडजेसेंट क्या है यहाँ पर, बी है, तो tan ऑफ you क्या मिल जाएगा, ए अपॉन बी। बहुत सिंपल तरीके से बता रहा हूँ। देखो tan theta क्या होता है, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट होता है। यहाँ पर अपोजिट क्या बनेगा, ए, और एडजेसेंट क्या बन जाएगा, बी। सॉरी उल्टा लिख दिया शायद मैंने, यहाँ पर लिख देता हूँ ए, यहाँ पर लिख देता हूँ बी, तो अपोजिट बी बाय ए बनेगा। तो यहाँ पर शायद मैंने उल्टा लिखा हुआ, इसको सीधा कर देते हैं, ठीक है, बी बाय हो गया। अब tan को यहाँ पे भेजूंगा तो यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, tan inverse of B by. क्या ये आप लोगों को क्लियर है? देखो यहाँ पर ये क्लियर हो गया, तो यू मिल गया है, लेकिन अपने कौन से क्वाड्रेंट में मिला, सेकंड, लेकिन अपने को टोटल थीटा चाहिए होता है। अब आप लोग ये सोचो, थीटा में जब मैं यू को ऐड करूंगा तो कितना एंगल बनेगा, पूरा 180। 180 बोले तो पाई, तो मुझे यहाँ पर थीटा चाहिए, थीटा को इधर पे रखो, पाई को इधर पे रखो, यू को यहाँ पर भेज दो, तो यू यहाँ पर जाएगा तो माइनस you हो जाएगा, यू की वैल्यू अपन ने निकाली है, तो यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, tan inverse of B by. ये समझ में आया? उसी तरीके से ये क्लियर हो गया तो बहुत अच्छी बात है। उसी तरीके से अगर इस, अब देखो सारी चीजें आप लोग के सामने, अब आप लोग को इसमें डायरेक्ट बताता हूँ। अब मान लेते हैं कि हमारी बी की वैल्यू जीरो है और ए की वैल्यू क्या है, नेगेटिव, लेस देन जीरो मतलब क्या होता है, नेगेटिव होता है, ठीक है। तो मतलब क्या आएगा, यहाँ पर आएगा कौन से एक्सिस पर, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर, और नेगेटिव एक्सिस पर है हमारा थीटा का वैल्यू क्या होता है, आप लोग ही सोचो, नेगेटिव एक्सिस थीटा कितना फैल चुका, पाई, तो यहाँ पर हो जाएगा पाई, ठीक है। ये बहुत सिंपल सिंपल चीज है। अब यहाँ पे आ जाओ, अब उसके बाद इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर होगा हमारा, देखो थीटा कहाँ पे जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में। तो देखो ये पूरा का पूरा पाई हो गया, ठीक है, पूरा का पूरा पाई हो गया। और हम लोग हमेशा जो एंगल मेजर करते हैं ना, हमेशा एक्स एक्सिस से मेजर करते हैं। जैसे यहाँ पर देखो मैंने जो एंगल मेजर किया ये यू, मैंने कहाँ से मेजर करना चालू किया, एक्स एक्सिस से। तो यहाँ पर आप लोग भी देखो, मैं यहाँ पर भी एंगल मेजर करना चालू करूंगा एक्स एक्सिस से। इसको पकड़ता हूँ यू, इसको पूरे एंगल को पकड़ता हूं मैं थीटा, ठीक है। अब आप लोग मुझे बताना सिंपल तरीके से, सिंपल तरीके से बताना, हाँ, अगर, अगर ये एंगल कितना है, ये जो मैंने यहां से यहां तक एरो बना, ये एंगल कितना है, पाई। आप लोग मुझे बताना पाई थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, पाई प्लस यू लिख सकता हूं मैं क्या, पाई पूरा और यू, समझ में आया। अब यू अपना सेम हमेशा वही होता है, यू जो होगा वो क्या होगा, tan inverse of B by A होगा। तो थर्ड क्वाड्रेंट में अगर हमारा जो वैल्यू आएगा ना, याद रखना वो क्या होगा, pi plus U B by A हो जाएगा। उसी तरीके से अगर हमारा नेगेटिव वाई एक्सिस पर आएगा तो उस केस में हमारा एंगल जो बनता है theta is equal to three pi by two हो जाता है। ये फंडा बहुत सिंपल है। इसके बाद यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अब आप लोग समझो, हाँ इधर मैं बनाकर बताता हूँ।
अभी अपना दोनों भी क्या देखो x की वैल्यू यहाँ पर पॉजिटिव है, y की वैल्यू लेस देन जीरो, मतलब देखो सिंपल चीज है, b की वैल्यू लेस देन जीरो मतलब नेगेटिव है, तो यहाँ पर मेरा कुछ लाइन लाई करेगा, ठीक है। अब देखो हमेशा एंगल अपन कहाँ से मेजर करेंगे, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से। यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, इसको पकड़ता हूँ यू, ठीक है, ठीक है, और या, ये मेरा थीटा, यहाँ से यहाँ तक मैं हमेशा 90 क्लॉकवाइज में घूमना पड़ता है, ये मेरा थीटा है। अब आप लोग बचाओ, अगर थीटा और यू को मैं सपोज ऐड करता हूँ तो कितना बन जाएगा, पूरा 360 बन जाएगा, यानी कि 2 पाई बन जाएगा। और आप लोग को पता है u हमेशा क्या होता है, tan inverse of b by, तो सिंपल है, थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, 2 पाई माइनस यू, और u हम लोग को पता है क्या होता है, tan inverse of b by. तो इस तरीके से आप लोग सारे वैल्यूज को अपने हिसाब से जैसे आपको याद रखना याद करके रख सकते हो। तो positive x axis zero, negative positive Y axis कितना हो जाएगा pi by two, negative x axis कितना पाई, और नेगेटिव वाई एक्सिस कितना थ्री पाई बाई टू। इस तरीके से आप लोगों ने ये एंगल याद रख लिया। उसके बाद क्या, अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहा है तो tan inverse of b by, second quadrant में आ रहा है तो pi minus three by b by, pi minus tan inverse of b by, third में आया तो pi plus tan inverse of b by, और फोर्थ में आएगा तो two pi minus tan inverse of b by. ये समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सारी चीजें मैंने आपको बहुत शॉर्ट में एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है, बहुत इजीली समझाने की कोशिश करी है। मैं चाहे तो और लेंथी बता सकता, लेकिन वो उसका कुछ मतलब नहीं था। आप लोगों को बस चीज़ों को याद रखना और किस तरीके से याद रखना मैंने आप लोग को बता दिया। अब यहाँ पे आप लोग डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल के साथ भी समझ सकते हैं। मान लेते हैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ इसका, तो z की वैल्यू दी हुई देखो, a की वैल्यू जीरो मतलब रियल पार्ट जीरो है, तो इमेजिनरी पार्ट के लेस देन जीरो मतलब नेगेटिव, तो माइनस थ्री आई जो ऐसा दिया रहेगा उस केस में आप लोग अगर एम्पलीट्यूड निकालेंगे तो उस केस में हमारा एम्पलीट्यूड आएगा three pi by two, amplitude यानी कि आर्ग्यूमेंट। तो ये सारी चीजें क्लियर हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब पोलार फॉर्म ऑफ क्या, पोलार फॉर्म ऑफ हमारा Complex Number समझते हैं। सबसे पहले हम लोग को वापस से वो लाइन वापस से बनानी पड़ेगी जो हम लोग ने आर्गन्स डायग्राम में सीखा हुआ है। तो मैं यहाँ पर अच्छे तरीके से बनाता हूँ, ठीक है। ये मेरा हो जाएगा इमेजिनरी एक्सिस, ये रियल एक्सिस है, ऊपर वाली मेरी इमेजिनरी एक्सिस है। यहाँ पर एक पॉइंट कंसिडर करा हुआ है, इसे मैं खींच लेता हूँ यहाँ से, अलग कलर के पेंसिल से यहाँ तक खींचा, ठीक है। एक, एक काम करते हैं, लाइन प्रॉपरली खींच लेते हैं। अब इसको क्या करता हूँ मैं, प्लॉट करता हूँ यहाँ पर नीचे की तरफ प्लॉट किया, इधर भी प्लॉट कर दिया। अब मुझे यहाँ पर मान लेते हैं एक पॉइंट मिला हुआ एक्स कॉमा वाई, देखा जाए तो यहाँ से यहाँ तक का लेंथ होगा एक्स, तो मतलब ये भी हो जाएगा एक्स, यहाँ से यहाँ तक का लेंथ होगा वाई, तो ये भी क्या हो जाएगा वाई। ठीक है, इतना समझ में आ गया। हमें क्या समझना है, पोलार फॉर्म। अब ये मेरा क्या हो गया, तो थीटा मैंने आप लोग को सब कुछ समझा दिया हुआ है, और ये जो मेरा यहाँ पर ओपी लिखा हुआ है ना, यहाँ पर ये मेरा क्या है, आर है, सब कुछ आपके सामने। अब पोलार फॉर्म क्या होता है, तो पोलार फॉर्म सीखने के लिए सबसे पहले आपको साइन थीटा पता होना चाहिए। साइन थीटा क्या होगा, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस। अपोजिट क्या है वाई, हाइपोटेनस क्या है आर, कॉस थीटा क्या होगा, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, यानी कि एक्स बाय आर. ये समझ में आ गया। इसमें से एक्स और वाई की वैल्यू अलग कर लो। देखो सिंपल सी बात है, देखो वाई मैं यहाँ पे रखूंगा तो आर साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वाई हो जाएगी, ओके। और यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सिंपल सी चीज है, r cos theta equal to क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। ये समझ में आ गया। अब आप लोग को एक और चीज पता है, देखो सिंपल चीज आप लोग को पता है क्या, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर इक्वल टू आई का स्क्वायर। Now.
एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, आर का स्क्वायर होता है, ठीक है। एक्स का स्क्वायर इक्वल, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, आर का स्क्वायर। ये सारी चीजें पता है, इसको बाद में अपन लिखेंगे, रुको उसको मैं बाद में बताता हूँ ये चीज जो मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ। अब मैं आप लोग को यहाँ पर क्या बताने वाला हूँ, यहाँ पर बहुत सारी चीजें आप लोग को नई नई चीजें सीखने मिलती है, लेकिन वो बाद में बताता हूँ। लेकिन हमें क्या सीखना है अभी, पोलर फॉर्म। पोल, अ, कौन सा फॉर्म, पोलर फॉर्म। हम लोग को पता है जेड क्या होता है, एक्स प्लस आई वाई होता है, ये सबको पता है, लिखा है मैंने z is equal to x plus i y. अब यहाँ पर एक्स की वैल्यू अपन ने क्या फाइंड करी उस पर देखो, एक्स हमारा क्या है, आर कॉस थीटा, तो यहाँ पे लिखूंगा आर कॉस थीटा। वाई क्या हमारा, आर साइन थीटा, लेकिन यहाँ पर आई को भूलना बिल्कुल भी नहीं। अब दोनों में कॉमन क्या है, आर कॉमन है, आर कॉमन निकालो, cos theta plus i sine theta is what polar form of our complex number. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, यही था हमारा पोलर फॉर्म। क्या बोलते हैं अपन, पोलर फॉर्म। तो एक्सपोनेंशियल फॉर्म क्या है, तो बहुत सिंपल है। पोलर फॉर्म को अगर आप लोगों को सीखना है तो आप लोग को सबसे पहली चीज जो आनी चाहिए वो एक्सपोनेंशियल फॉर्म आना चाहिए। ये क्या मिल गया, x is equal, z is equal to r cos theta plus i sin theta. अब यहाँ पर ध्यान देंगे तो r cos theta exponential में घुसना तो याद रखना r cos theta plus i sin theta, ये अपने को z दिया हुआ है, ठीक है, ये अपने को z दिया हुआ, कहाँ से मिला है, पोलर फॉर्म से। बस करना क्या है, आ, cos theta plus i sin theta जो है ना उसको अपने को क्या पुट कर देना, e raise to i theta. ये कैसे आता है, ये कहाँ से आता है, ये आप लोग के लिए अभी फिलहाल नहीं है, लेकिन आप लोग को बाद में सीखना जरूर पड़ेगा कभी जब आप लोग इंजीनियरिंग के फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर में जाएंगे। लेकिन फिलहाल आप लोग को ये प्रूफ कहाँ से अभी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आर इज कॉस थीटा क्या, cos theta plus i sine theta को पुट कर दो e raise to i theta, तो z is equal to r e raise to i theta क्या हो जाएगा आप लोग का, ये हो जाएगा आप लोग का एक्सपोनेंशियल फॉर्म। तो इस तरीके से आपने पोलर फॉर्म सीखा, इस तरीके से आपने एक्सपोनेंशियल फॉर्म सीखा, और यही था आप लोग का पूरा का पूरा बेसिक एक्सरसाइज नंबर जो 1.3 उसको समझने के लिए। तो सारी चीजें मैंने आप लोग को समझा दी। अब बढ़ते हम लोग हमारे एक्सरसाइज के ऊपर। तो इन शॉर्ट में मैं आप लोग को ये बता दूं कि जितनी भी चीजें हम लोग ने पढ़ी इसे हम लोग सिंपली एक स्लाइड पे मेमोराइज कर सकते हैं, जो बहुत ही सिंपल सी चीजें जो मैं आप लोग को यहाँ पे बताना चाहता हूँ, जो ये रही। दोस्तों अगर हम लोग फर्स्ट क्वाड्रेंट में बात करें, अगर हमारा जो कॉम्प्लेक्स नंबर का जो वैल्यू है, जो पॉइंट है, अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर आ रहा है उस टाइम में हमारा थीटा होगा थीटा वन, थीटा वन की वैल्यू कितनी, tan inverse of y by x. जो भी वाई की वैल्यू रहेगी, जो भी एक्स की वैल्यू रहेगी उसके ऊपर डिपेंड करती है। सेकंड वैल्यू की बात करें, अगर हमारा एंगल जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करे, यानी कि थीटा टू हो रहा है, तो थीटा टू की वैल्यू क्या, pi is equal, theta two is equal to pi minus tan inverse of y by x. ये क्यों होता है, क्योंकि देखो यहाँ पर सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है मतलब पाई से कम है, 180 से कम है। जब 180 से कम होगा that means first quadrant और पाई माइनस थीटा बन जाएगा। वही अगर हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में है तो पाई से ज्यादा है, इसलिए वो pi plus tan inverse of y by x हो जाएगा। और फाइनली अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर वो आएगा तो फोर्थ क्वाड्रेंट में उसकी वैल्यू हो जाएगी टू पाई माइनस क्या हो जाएगा, tan inverse of y by x. एक और चीज मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, जैसे कि यहाँ पर आप लोग वैल्यूज को देखेंगे तो सारी की सारी वैल्यूज यहाँ पर मॉड में लिखी है, ताकि अपन जब वैल्यू पुट करें तो हम लोग को नेगेटिव वैल्यूज ना मिले। बेसिक चीज समझ में आ गया। बात करते हैं हम लोग की एक्सिस की, तो एक्सिस भी मैंने आप लोग को अच्छे से समझाया था। अगर एक्स एक्सिस पर है पॉजिटिव साइड में तो जीरो, वाई एक्सिस पर है पॉजिटिव, पॉजिटिव साइड में तो पाई बाय टू, उसके बाद नेगेटिव एक्सिस पर है तो पाई उसके बाद नेगेटिव एक्सिस पे है तो थ्री पाई बाई टू। इस तरीके से मैंने एक्सिस और एंगल मैंने आप लोग को इन शॉर्ट डायरेक्टली बता दिया। अब स्टार्ट करते डायरेक्टली हम लोग हमारे क्वेश्चन के साथ। ये, ये आप लोग को तो बताए हुए हैं। अब इन शॉर्ट मैं बात करूं तो find the modulus and argument, argument और मॉडुलस हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो पहला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, बहुत सिंपल है। सबसे पहले इसे हम लोग लिखेंगे z, और z की वैल्यू हमें क्या दी है, z is equal to seven minus five i दी है। बट ये किससे किससे कंपेयर करेंगे हम लोग, कंपेयर करेंगे x plus five, x plus y i के साथ, तो हमें मिलेगा x की वैल्यू मिल जाएगी सेवन एंड y की वैल्यू मिल जाएगी माइनस वन। बेसिक चीज जो आप लोगों को पहले से समझ में आती है और वो आप लोगों को पहले से पता है। अब क्या निकालना है, हमें निकालना है क्वेश्चन रीड करो, find the modulus and argument. तो मॉडुलस एंड आर्ग्यूमेंट फाइंड करना है। मॉडुलस मतलब जिसे लिखते हैं अपन आर के साथ भी या फिर मॉड ऑफ जेड, दोनों में से किसी से भी लिख सकते हैं। उसका वैल्यू कैसे मिलता है, under root x square plus y square, ठीक है यहाँ तक। अब x की वैल्यू हमारे पास है सेवन और y की वैल्यू हमारे पास फाइव, सेवन का स्क्वायर फाइव का स्क्वायर फटाफट से पुट करेंगे तो यहाँ पर मुझे मिलेगा seven square plus minus five का स्क्वायर। सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, दोनों को ऐड करेंगे तो मिल जाएगा रूट सेवेंटी थ्री। ये रही हमारी r यानी मॉडुलस ऑफ z की वैल्यू। सेकेंड चीज बात करेंगे अपन अपन आर्ग्यूमेंट की। तो आर्ग्यूमेंट अगर आप लोग को समझना है तो आप लोग को सबसे पहले क्वाड्रेंट समझना होगा। अब बात करते हैं x और y की वैल्यू। x हमारा क्या है, पॉजिटिव है, y हमारा क्या है, नेगेटिव है। इसे क्वाड्रेंट में समझते हैं, x positive, y positive, x negative, y negative. अब देख, देखा जाए, चलो देखो फटाफट से, फर्स्ट क्वाड्रेंट में x और y दोनों पॉजिटिव, सेकंड में x negative, y positive, x negative, y negative और finally x positive, y negative. इस तरीके से हम लोग को चारे चारों क्वाड्रेंट में वैल्यू मिलती है। X पॉजिटिव y negative मिल रहा है फोर्थ क्वाड्रेंट में, देयरफॉर हमारा जो Complex नंबर जो थीटा है वो लाई करेगा हमारा कौन से क्वाड्रेंट में, theta lie in lie in fourth quadrant, fourth quadrant. समझ में आया इतना? अब थीटा फाइंड करना, फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारे वैल्यू क्या, फटाफट देखते चलो। यहाँ पर फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारी वैल्यू है दोस्तों, ये देखो यहाँ पर two pi minus tan inverse of y by x. ऐसा क्यों? क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट जो हमारी वैल्यू है ना दोस्तों वो हमारे टू पाई से कम है। ये टू पाई होता है, टू पाई से कम आता है, इसलिए यहाँ पर लिखेंगे two pi minus tan inverse of mod के अंदर वाई बाय एक्स, ठीक है। टू पाई वैसे ही रखेंगे, माइनस वैसे ही रखेंगे, tan inverse of y by x, y की वैल्यू हमारे पास कितनी है, माइनस फाइव, तो tan इनवर्स ऑफ क्या लिखूंगा, मॉड के अंदर माइनस फाइव और नीचे लिखूंगा एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी है सेवन। जब इन लोग को सॉल्व करूंगा तो टू पाई माइनस इसकी वैल्यू क्या मिलेगी, देखो न, ये सिंपल सी बात है, मॉड हम लोग को हमेशा पॉजिटिव वैल्यू निकाल कर देता है, that means यहाँ पर मुझे मिलेगा tan इनवर्स ऑफ सिर्फ और सिर्फ फाइव बाय सेवन। सही है यहाँ तक, एकदम सही है। तो इस तरीके से आपने मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट की वैल्यू निकाल ली। एक सिंपल क्वेश्चन, अब बाकी के बाकी सारे एकदम आसान। अगर ये क्वेश्चन क्लियर है तो आगे के सारे क्वेश्चन एकदम सॉर्टेड जाने वाले। बताता हूँ क्यों, क्योंकि बहुत ही सिंपल सिंपल फंडे जो आप लोग को आते हैं। अब इस क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देना जरा, ये भी बहुत सिंपल है। फर्स्ट स्टेप क्या होगा, जेड लिख लो।
माइनस थ्री से अंदर मल्टीप्लाई कर दो, माइनस थ्री प्लस थ्री आई। इसे कंपेयर करूंगा x प्लस आई वाई के साथ। अगर बात करी जाए x की तो x की वैल्यू है माइनस थ्री, y की वैल्यू है थ्री। यहाँ पे लिखो x equal to minus three and y equal to three. अब बात करते सबसे पहले मॉडुलस की। सभी को पता है मॉडुलस ऑफ z को हम लोग लिखते हैं मॉड ऑफ z के साथ, और r हमारा कुछ इस तरीके से हो जाता है, राइट। अब इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, under root x square plus y का स्क्वायर। वैल्यू को डालेंगे, x की वैल्यू है माइनस थ्री, y की वैल्यू है थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर डाल देंगे। फटाफट से वैल्यूज को निकालते हैं। नेगेटिव नंबर का स्क्वायर पॉजिटिव मतलब नाइन और नाइन, नाइन प्लस नाइन होगा एटीन, एटीन कितना हो जाएगा नाइन मल्टीप्लाई बाय टू, और उसे हम लोग बाहर निकालेंगे तो हो जाएगा थ्री रूट टू, नाइन का स्क्वायर रूट थ्री और टू का स्क्वायर रूट हमें पता नहीं है। That is the value of r और मॉडुलस ऑफ, मॉडुलस ऑफ z। इस तरीके से आप लोग लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बात करता हूं मैं एक और चीज जो हम लोग को फाइंड आउट करनी है, वो क्या है दोस्तों, आर्ग्यूमेंट, जिसे हम लोग प्यार से एम्पलीट्यूड भी बुलाते हैं। देखना पड़ेगा कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। तो देखते हैं x हमारा क्या है, x हमारा है नेगेटिव, y हमारा क्या है पॉजिटिव। चलो देखते हैं x नेगेटिव y पॉजिटिव की जरूरत है। X negative y positive second quadrant, यहाँ पे लिखेंगे theta lie in, lie in second quadrant, second quadrant पूरी स्पेलिंग लिखनी है। उसके बाद क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, हमें पता है थीटा का वैल्यू सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होगा। अब सेकंड क्वाड्रेंट में है तो यहाँ पर पाई लिखता हूं पहले, तो पाई से कम है कि ज्यादा है, पाई से कम, तो यहाँ लिखूंगा पाई से कम यानी कि पाई माइनस, यहाँ पर क्या आ जाएगा tan inverse of y by x. हो गया यहाँ तक। वैल्यूज को डालेंगे, आंसर निकालेंगे। लेकिन एक सिंपल सी चीज मैं जो आप लोग को बताना चाहता हूं, तो यहाँ पर अपन लिखते हैं ना y बाय एक्स, यहाँ पर अपने को मॉड डाल कर लिखना पड़ता है। ये बहुत ही सिंपल सी चीज जो आप लोग को समझनी पड़ेगी। अब मैं यहाँ पर पाई को वैसे ही रखता हूँ, minus tan inverse of again y की वैल्यू क्या है देखते हैं। हमारे पास y की वैल्यू है थ्री, x की वैल्यू है माइनस थ्री। अब पहली बात तो मॉड हम लोग को हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देते हैं, बेसिक चीज है, तो हम लोग की जो वैल्यू बाहर मिलेगी वो पॉजिटिव में मिलेगी। दूसरा थ्री और थ्री क्या हो जाए कैंसिल, तो वन अपॉन माइनस वन मॉड में से बाहर निकालेंगे तो वन अपॉन वन यानी कि सिंपली हमें कितना मिल जाएगा वन। अब tan की कौन सी वैल्यू वन होती है, पूरे टेबल में छान मारो 45 पे होती है, एंड 45 डिग्री, 45 डिग्री को अगर मैं लिखना चाहूं तो उसे लिखूंगा 180 अपॉन में, सॉरी क्या लिखूंगा पाई बाय 180 और कैंसिल करूंगा 45 फोर सा, तो आंसर आएगा पाई बाय फोर। तो मुझे समझ में आया tan की 45 यानी कि पाई बाय फोर वाली जो वैल्यू होती है वो वन होती है। अब इसे सॉल्व कर लेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो फोर पाई माइनस पाई अपॉन में फोर मिलेगा, that is three pi by four is the value of theta.
ये मिल गया आप लोगों को। सिंपल सा क्वेश्चन था, एकदम आसान था। कोई डाउट है दोस्तों स्टेप्स देख लो, कोई डाउट है तो फटाफट से क्लियर कर लेना। चलें आगे बढ़े, चलो ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, उसके ऊपर ध्यान देते हैं। क्वेश्चन बड़े बड़े सिंपल सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, इस पे भी ध्यान देना। यहाँ पर अगर कंपेयर किया जाए तो रूट थ्री माइनस वन दिया हुआ है, यानी कि x की वैल्यू दी अपने को रूट थ्री और यहाँ पर y की वैल्यू दी अपने को माइनस वन। चलो फटाफट से लिखते हैं, z is equal to root three minus i. Minus i मतलब क्या, वन मल्टीप्लाई बाय आई बोल सकते हैं, ये सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर जब मैं कंपेयर करूंगा इसको x plus आई वाई के साथ, तो मुझे x की वैल्यू मिलेगी रूट थ्री एंड y की वैल्यू मुझे मिलेगी माइनस। पहला स्टेप होगा कि मैं यहाँ पर सबसे पहले r निकालूं। R बोले तो मॉडुलस ऑफ z, यानी निकालता फटाफट से मॉडुलस ऑफ z, ये क्या हो जाएगा under root x square plus y square. X की वैल्यू मेरे पास रूट थ्री है तो रूट थ्री का स्क्वायर, y की value minus one, minus one का स्क्वायर। रूट थ्री का स्क्वायर होगा थ्री, नेगेटिव नंबर का स्क्वायर होगा पॉजिटिव, यानी माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा वन। यहाँ पर थ्री प्लस वन लिखता हूँ, अंडर रूट फोर लिखता हूँ, फोर का रूट टू लिखता हूँ। ये मिल गया मुझे मॉडुलस ऑफ जेड यानी कि आर। अब थीटा निकालना थोड़ा टास्क बन जाता है कि नहीं बन जाता है, तो थीटा के ऊपर भागते हैं फटाफट से। देखना पड़ेगा पहले x की वैल्यू क्या है और y की वैल्यू, नेगेटिव पॉजिटिव का फंडा समझ लेते हैं यहाँ पे फटाफट से, उसके बाद इसको भी सॉल्व कर लेंगे। देखते कैसे होगा ये। चलो यहाँ पर x की वैल्यू जो है वो क्या है, देखो फटाफट से, x की वैल्यू है हमारे पास पॉजिटिव, y की वैल्यू हमारे पास निगेटिव है, तो उन चीजों पे ध्यान देंगे, positive y negative, x positive y negative. फटाफट देखते हैं, x positive ये रहा, y negative ये रहा, मतलब कौन सा quadrant, fourth quadrant. Therefore theta lie किसमें करेगा, theta lie in fourth quadrant या फिर फोर्थ क्वाड्रेंट, जैसा आप लिखना चाहें, जैसे आपकी इच्छा, रोमन में लिखोगे तो भी चलेगा और नॉर्मली लिखेंगे तो भी चलेगा। तो यहाँ पे लिखूंगा फोर्थ क्वाड्रेंट। ये होने के बाद क्या करते हैं अपन, अपन चेक करते हैं फोर्थ क्वाड्रेंट मतलब क्या होगा। जैसे कि ये टू पाई है तो हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट जो है वहां पे अगर थीटा लाई भी करेगा तो किससे कम होगा, टू पाई थ्री सिक्सटी से कम ही होगा। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा theta is equals to what, two pi minus tan inverse of y by x. लेकिन आप लोग को एक चीज पता होनी चाहिए कि जब भी अपन यहाँ पर ये जो ब्रैकेट डाल रहे हैं, ब्रैकेट में नहीं लिखना है, ये अपने को मॉड में लिखना है। क्यों मॉड में लिखना है, क्योंकि अपने को जो मॉड के बाहर की जो वैल्यू मिले वो हमेशा पॉजिटिव मिले। यहाँ लिखता हूं two pi minus tan inverse of y की वैल्यू कितनी है दोस्तों, y की वैल्यू कितनी है, फटाफट से ध्यान दो। यहाँ पर y हमारे पास है यहाँ पर माइनस वन, चलो माइनस वन लिखता हूँ फटाफट से, और यहाँ पर लिखता हूँ x की वैल्यू रूट थ्री। सबसे पहली चीज, मॉड हमेशा क्या, हमेशा हमें क्या वैल्यू देता है, पॉजिटिव वैल्यू देता है। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा two pi minus tan inverse of क्या मिलेगा हमें वन बाय रूट थ्री। ये लिख दिया मैंने, पॉजिटिव में लिख दिया यहाँ पर ब्रैकेट लगाकर। अब आप लोगों को एक और चीज पता होना चाहिए कि tan की कौन सी value one by root three होती है। देखा जाए तो 45 पे 1 होती है, 45 के पहले 1 बाय रूट थ्री, 45 के बाद रूट थ्री। तो 45 के पहले आएगा सिंपली 630 डिग्री, और 30 डिग्री को अपन इसमें लिखना चाहें, 30 डिग्री को अगर मैं लिखना चाहूँ तो यहाँ पर मैं आप लोगों को समझाता हूँ। 30 डिग्री को अगर मैं रेडियन में लिखना चाहूँ तो मल्टीप्लाई करूंगा पाई बाय वन एटी से, Zero cancel, three six तो आंसर कितना आ गया? पाई बाय सिक्स। यहाँ पर मैं सिंपली लिखूंगा माइनस पाई बाय सिक्स। अब ये सभी को सॉल्व करने आता है, सिक्स से मल्टीप्लाई करो, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस वन इलेवन, तो आंसर आएगा हमारे पास eleven pi by six. That is the value of theta. तो बहुत ही सिंपल तरीका था इसको सॉल्व करने का और बहुत ही आसान था, एकदम सिंपल हो जाता है। कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए आप लोग आराम से कर सकते हैं, जैसे कि ये क्वेश्चन। अब यहाँ पर वन भी पॉजिटिव, रूट थ्री भी पॉजिटिव है। इस क्वेश्चन को अगर आप लोग ट्राई करिए, आप लोगों को क्या आंसर मिलता है बताना। आर की वैल्यू क्या फोर मिल रही है और थीटा की वैल्यू क्या मिल रही है वो भी बता देना। थीटा की वैल्यू क्या आप लोग को पाई बाय रूट थ्री यानी पाई बाय थ्री मिल रही है क्या, चेक करके बताना जरा, यही आंसर मिल रहे हैं क्या। ठीक, आर स्टैंड फॉर हमारा modulus and theta stand for हमारा आर्ग्यूमेंट। तो ये रहा हमारा आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड और ये हो जाएगा हमारा मॉड्यूलस ऑफ जेड। सिंपल तरीका है आप लोग का, इस तरीके से आंसर्स मिलता है। आ जाएगा, ये ट्राई करेंगे। चलिए बढ़ते आगे। ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग होने वाला है। ये क्वेश्चन में चीजें अपने को बहुत अनसॉर्टेड फॉर्म में दी। Find the real value of theta for for which ये क्वेश्चन दिया हुआ है। क्या क्वेश्चन दिया हुआ है हमें? दिया हुआ है z is equals to four plus three i sine theta upon में one minus two i sine theta. सबसे पहली चीज हमें ये दी हुई है। हमें क्या फाइंड करना है? थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है, जहां पर हमारा Complex नंबर जो ये दिया हुआ है ना, ये क्या पर है, उसकी रियल वैल्यू होनी चाहिए, मतलब रियल वैल्यू ऑफ थीटा क्या होगी। अब रियल वैल्यू मतलब क्या होगा, सिंपल सी बात है, अगर Complex नंबर पूरी तरीके से रियल है, इसका मतलब ये हुआ कि उसका उसका कौन सा पार्ट जीरो हो जाएगा, इमेजिनरी पार्ट जीरो हो जाएगा। इमेजिनरी पार्ट क्या होगा, जीरो, और उसके हिसाब से अपन फटाफट से सॉल्व कर सकते हैं। बात करते हैं four plus three three i sine theta minus two i sine theta. तो the first step must be, सबसे पहले डिनोमिनेटर को देख लो क्या है यहाँ पर Complex नंबर है। जब भी डिनोमिनेटर में Complex नंबर होता है तो हम लोग क्या करते हैं, रैशनलाइज करते हैं। One plus two i sine theta upon में क्या आ जाएगा, one plus two i sine theta. इतना क्लियर हो गया। अब ऊपर मल्टीप्लिकेशन तो एकदम सॉर्टेड होने वाला, नीचे लगेगा a square minus b square का फंडा, यानी a square minus b square. ठीक है, ऊपर देखते क्या होगा। ऊपर पहले ये होगा, पहले फोर पूरे ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर थ्री आई साइन थीटा पूरे ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो वो एक ही साथ कर लेते हैं। फोर को वन से मल्टीप्लाई किया फोर, फोर को टू से मल्टीप्लाई किया तो एट आई साइन थीटा हो जाएगा। उसी तरीके थ्री आई साइन थीटा को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ मुझे मिलेगा थ्री आई साइन थीटा, और फाइनली मुझे मिल जाएगा यहाँ पर थ्री आई को मल्टीप्लाई करूंगा टू आई के साथ तो हो जाएगा सिक्स आई का स्क्वायर, और यहाँ मिल जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, यहाँ तक चलो आगे देख लेते हैं और क्या हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर देखा जाए तो नीचे वन का स्क्वायर वन होगा, टू का स्क्वायर फोर होगा, आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। तो ऊपर भी देख लेते हैं उसी तरीके से फोर एट और ये three eleven i sine theta हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर बढ़ते हैं अभी फटाफट से। यहाँ पर देखो, जब यहाँ पर देखो क्या हुआ, i multiply by i, i का स्क्वायर हो गया और आई स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, तो यहाँ मुझे मिल जाएगा six into minus one sine square theta.
अब इसमें देखो कोई भी आई का टर्म नहीं, जिसमें आई का टर्म नहीं हो तो रियल में चला जाएगा। यहाँ पर वन का स्क्वायर वन माइनस टू का स्क्वायर फोर, यहाँ पर आई स्क्वायर होगा तो उसकी वैल्यू माइनस वन, यहाँ पे हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। अब डिनोमिनेटर में कोई भी Complex नंबर नहीं रहेगा। अब रियल पार्ट इमेजिनरी पार्ट को साथ ले लो, रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ, तो फोर ये हो जाएगा माइनस सिक्स, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ये एक साइड हो गया, और इसी के साथ साथ प्लस इलेवन आई, आई को मैं जरा साइड में कर देता हूँ, इलेवन साइन थीटा लिखता हूँ, इलेवन साइन थीटा ब्रैकेट डाल के आई को मैं साइड में करता हूँ, अपॉन में क्या बचेगा वन, ये माइनस ये minus plus four sine square theta मिल जाएगा। अब बेस को सेपरेट करना भी बहुत सिंपल होता है, आसान होता है। तो सबसे पहले रियल पार्ट के नीचे उस बेस को देते हैं, यानी कि four minus six sine square theta upon में क्या हो जाएगा one plus four sine square theta. ये बेसिक चीज थी। उसी के साथ साथ यहाँ पर अब आई को मैं जरा साइड में लिखता हूँ, आई इंटू इलेवन क्या मिल जाएगा साइन थीटा अपॉन में क्या मिल जाएगा यहाँ पर one plus four sine square theta. अब चलो इसको थोड़ा अच्छे तरीके देखते हैं। अब हमें क्या बोला हुआ है, हमें बताया हुआ है कि हमारा जो गिवन वैल्यू है पूरी तरीके से रियल है। तो रियल है मतलब क्या, ये वैल्यू एग्जिस्ट करेगी, ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो। तो मैं बोल सकता हूँ सीन z क्या है हमारा रियल है, तो इसे हमें क्या मिलने वाला है, इसे हम लोग को एक अच्छी सी चीज मिलने वाली है, यानी कि क्या मिलने वाला है इलेवन साइन थीटा अपॉन में one plus four sine square theta की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो हो जाएगी। डिनोमिनेटर की वैल्यू वहां पर जीरो से जाके मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे भी मिलेगा इलेवन साइन थीटा की वैल्यू जीरो मिलेगी। भी इजी था, इलेवन से डिवाइड करूंगा मतलब क्या मिल जाएगा साइन थीटा की वैल्यू जीरो मिल जाएगी। अब साइन थीटा की वैल्यू जीरो कब होती है, सिंपल अगर एक सॉल्यूशन देखिए तो साइन थीटा की वैल्यू थीटा इक्वल टू जीरो पे होती है। लेकिन एक और चीज मैं आप लोग को बताना चाहूंगा, देखो यहाँ पर सिंपल सी बात है, अगर मैं यहाँ पर ध्यान दूं तो साइन थीटा की वैल्यू जीरो होती है जीरो डिग्री पर, लेकिन साइन थीटा की वैल्यू जीरो होती है जब थीटा की वैल्यू पाई रेडियन भी होगा। उसी के साथ साथ एक और बार घूम के आएंगे तो two pi, three pi, four pi, five pi, six pi, आप जितने भी राउंड्स ले लो हर बार पाई एन पाई की जगह पे हमारा थीटा की वैल्यू क्या होगी जीरो। तो यहां पर मैं लिखूंगा implies theta is equals to n pi, क्या हो जाएगा थीटा की value n pi where n belongs to what integer. ये बहुत सिंपल सी चीज आपने लिख दी। यहाँ पर वही लिखना था, find the value of theta, theta की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी जहां पे हमारा एन बिलोंग्स टू क्या होगा इंटीजर। तो थीटा की वैल्यू क्या हो सकती है, एक तो जीरो हो सकती है, या तो एन पाई हो सकती है, two pi, three pi, four pi, five pi, जितनी भी पाई होंगे सारे के सारे पाई में इंक्लूड हो जाएगा। इस तरीके से हम लोगों ने क्या कर लिया, थीटा की वैल्यू निकाल ली।
डन। चलो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। Five z is equal to three plus five i, then represent the z, z bar minus z minus z bar in Argand's diagram. किसमें रिप्रेजेंट करना है? आर्गन्स डायग्राम में। सिंपल है। सबसे पहले हम लोग को z क्या दिया उसको देख लो। Z की वैल्यू क्या है? थ्री प्लस फाइव आई। तो अगर मैं इसका पॉइंट ही लिखना चाहूंगा तो इसका पॉइंट बनता है, क्या बनेगा, मान लो कि a बन रहा है हमारा थ्री कॉमा फाइव बन जाएगा। उसी तरीके से मैं मान लो z बार लिखता हूँ, वो क्या हो जाएगा थ्री माइनस फाइव आई, वो क्या हो जाएगा z बार, हाँ z bar obviously z bar, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मान लेते हैं, ये देखो यहाँ पर थ्री माइनस फाइव, सिंपल यहाँ तक इसको मैंने b लिख दिया। उसी तरीके से आगे चलते हैं, आगे माइनस ऑफ z, यानी कि इसका नेगेटिव निकालना है। माइनस ऑफ z में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus three minus five I. इसे लिखना चाहूंगा तो पॉइंट क्या बनेगा आर्गन के हिसाब से, वो पॉइंट सी बन जाएगा और दोनों भी वैल्यू क्या मिल जाएगी अपने को नेगेटिव। ठीक है, अगर मैं माइनस ऑफ जेड बार निकालता हूँ, इसका वो कॉम्प्लेक्स नंबर निकालता हूँ, ये जगह प्लस फाइव आई, यानी क्या मिलेगा डी पॉइंट हम लोग को मिलेगा। ठीक है, क्या मिल जाएगा माइनस थ्री कॉमा फाइव। अब इस चीज को हम लोग यहाँ पर आर्गन डायग्राम में रिप्रेजेंट करेंगे। आर्गन क्या करता है, एक रियल एक्सिस लेता है, एक इमेजिनरी एक्सिस लेता है, वो प्लेन पे रिप्रेजेंट कर देता है सारे पॉइंट्स को। तो चलो फटाफट से इसे यहाँ पर मैं रिप्रेजेंट करवा देता हूँ आप लोग के लिए। ये रही मेरी इमेजिनरी एक्सिस, ये मेरी रियल एक्सिस, इसके ऊपर आप लोग को सारे पॉइंट्स लिख लेने पहले तो अच्छे तरीके से वन टू थ्री फोर, कहाँ तक है हमारी वैल्यू फाइव तक है तो फाइव तक लिख लेंगे। यहाँ लिखता हूँ मैं वन टू थ्री फोर फाइव और फाइनली सिक्स तक। यहाँ पर minus one minus two minus three minus four minus five, और चाहे तो आप लोग एक थोड़ी सी वैल्यू बढ़ा के माइनस सिक्स तक भी जा सकते हैं। यहाँ पर लिखता हूँ वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। अगेन यहाँ पे minus one minus two minus three minus four minus five and minus six. इस तरीके से मैंने क्या कर लिया, सारी वैल्यूज को लिख ली। अब वैल्यूज को प्लॉट करने की बारी है। पहली वैल्यू क्या, x की वैल्यू थ्री, y की वैल्यू फाइव। X की वैल्यू थ्री यहाँ पर हो गई, y की वैल्यू फाइव यहाँ पर हो गई। तो ये मिल गया मुझे a पॉइंट, यानी कि क्या मिल जाएगा थ्री कॉमा फाइव। और इसे अगर मैं कॉम्प्लेक्स नंबर में रिप्रेजेंट करना चाहूंगा तो ये क्या बन जाएगा थ्री प्लस फाइव आई। तो यहाँ पे लिखता हूँ थ्री प्लस फाइव आई। आप लोग चाहे तो इसे यहाँ पर प्लॉट भी कर सकते हैं, आपकी इच्छा। मैं इसे यहाँ पर खींचूंगा तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर गिरेगा, और इसे यहाँ पर खींचूंगा तो यहाँ पर गिरेगा। तो पहला पॉइंट रिप्रेजेंट करना आसान था, लेकिन एक और चीज, एक काम करो, एक सिंपल सी चीज कर लो, इसको यहां से जोड़ दो तो ये अपना रिप्रेजेंट कर रहा है मॉडुलस। और अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पे थीटा वन लिख देंगे तो ये आप लोग का मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा आर्ग्यूमेंट। तो यहाँ पर ओ, यहाँ पर ओ लिखता हूं, ओ ए रिप्रेजेंट कर रहा है मॉडुलस और थीटा वन रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा आर्ग्यूमेंट। सिंपल एकदम। ये तो पहला पॉइंट हो गया। क्या हम लोग second point three comma minus five को रिप्रेजेंट कर सकते हैं? चलो, x की वैल्यू थ्री एंड y की वैल्यू माइनस फाइव, तो ये कुछ इस तरीके से यहां पर आएगा। देखते हैं x की वैल्यू थ्री एंड y की वैल्यू माइनस फाइव किधर आएगी, चलो चेक करते हैं। X की वैल्यू थ्री ठीक है, ये रही x की वैल्यू थ्री और y की वैल्यू माइनस फाइव, दोनों इस पॉइंट पर आकर मीट करेंगे। कहां पर? यहां पर। यहाँ पे थ्री कॉमा माइनस फाइव लिख देता हूँ। ये पॉइंट हो गया बी मेरे हिसाब से। और इस कॉम्प्लेक्स नंबर का जो वैल्यू है वो क्या है दोस्तों, अगर देखा है तो थ्री माइनस फाइव फाइव है। यहाँ पे लिखता हूँ three minus five I, simple. और आप लोग चाहें तो इसे सेंटर से ज्वाइन कर दें यहाँ पे इस तरीके से, और ये आप लोग का आर्गन्स डायग्राम रेडी। बचे हुए दो पॉइंट्स मैं चाहता हूँ कि आप लोग प्लॉट करें, सिंपल सी चीजें आप लोग आराम से कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। कहीं यहाँ, यहाँ पर कहीं पर आने वाला आप लोग का पॉइंट उसे प्लॉट करेगा और आंसर निकालेगा, और इसका वैल्यू कहीं यहाँ पर कहीं पर आ जाएगा। आप लोग ध्यान देंगे तो प्रॉपर यहाँ पर कहीं पर आएगा, तो ये भी आप लोग कर लेंगे। तो ये दो पॉइंट्स आप लोग को प्लॉट करने, दो मैंने करके दिखा दिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Express the following complex number in the form of polar form and and exponential form. अब पोलार फॉर्म फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले आप लोग को पता होना चाहिए आर यानी कि हमारा मॉडुलस कैसे निकाला जाता है, दूसरा थीटा यानी कि आर्ग्यूमेंट कैसे निकाला जाता है। तो पहले देखना है कि हमारी जो वैल्यू है कौन से क्वाड्रेंट में एग्जिस्ट कर रही है, और उसी के हिसाब से अपन आर और थीटा निकालेंगे। सबसे पहले यहां पर आ जाओ, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है वन प्लस थ्री आई, तो यहाँ one plus root three i, यहाँ पर लिखूंगा z is equals to minus one plus root three i, और इसे कंपेयर करूंगा मैं x plus आई वाई के साथ। जैसे ही कंपेयर करूंगा x की वैल्यू मिल गई माइनस वन, वाई की वैल्यू रूट थ्री। पहला स्टेप क्लियर। नेक्स्ट स्टेप होगा कि हम क्या निकालें, मॉडुलस को निकालें, और मॉडुलस निकालना बहुत ईजी है। कैसे करेंगे, तो सबसे पहले मॉडुलस ऑफ z, जिसे मैं क्या लिखता हूँ आर भी लिखता हूँ, वो क्या हो जाएगा अंडर रूट के अंदर x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर। अब देखी जाए तो x की वैल्यू यहाँ पर माइनस वन है, तो माइनस वन का स्क्वायर, और यहाँ पर मिल जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर। माइनस वन का स्क्वायर होता है वन, रूट थ्री का स्क्वायर होता है थ्री, तो वन प्लस थ्री कितना हो जाएगा रूट फोर, और रूट फोर की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू। तो ये मिल गया मुझे आर की वैल्यू। अब थीटा फाइंड आउट करना है तो हमें क्वाड्रेंट समझना पड़ेगा, और सभी को पता है कि क्वाड्रेंट कैसे निकाला जाता है, तो वो तो एक्स और वाई पे डिपेंड करता है। अब देखा जाए तो एक्स हमारा क्या है नेगेटिव, वाई हमारा क्या है पॉजिटिव, x negative y positive, मतलब क्या है नेगेटिव और पॉजिटिव। चलो क्वाड्रेंट सिस्टम यहाँ रफ में रेडी कर लेता हूँ। एक्स नेगेटिव यहाँ पर है और वाई पॉजिटिव यहाँ पर है, मतलब कौन सा quadrant, second quadrant. That means theta lie in what quadrant, which quadrant, second quadrant. ठीक है, यहां तक सिंपल एकदम इजी एकदम सही जा रहे हैं आप लोग अभी। अब थीटा के हेल्प से अपन क्या निकालेंगे, थीटा के हेल्प से अपन निकालेंगे बची हुई वैल्यूज। That means यानी कि हम लोग निकालेंगे आर्ग्यूमेंट। तो आर्ग्यूमेंट कैसे मिलेगा, आप देखो सेकंड क्वाड्रेंट में है तो पाई के पास जाएंगे, सेकंड थर्ड के लिए पाई एंड फोर्थ क्वाड्रेंट के लिए हम लोग टू पाई लेते हैं। तो देखो यहाँ पर पाई के पास जाएंगे, पाई से कम है वैल्यू है, तो यहाँ पर लिखूंगा theta equal to pi minus tan inverse of y by x. और ये मॉड लगाना बहुत जरूरी है क्योंकि मॉड हमेशा हमें क्या देता है, पॉजिटिव वैल्यू। चलो फटाफट से लिखते हैं, यहाँ पर पाई वैसे ही रखता हूँ, tan इनवर्स वैसे ही रखता हूँ, मॉड के अंदर y की वैल्यू लिखता हूँ रूट थ्री अपॉन में लिखता हूँ वन, लेकिन माइनस वन होगा, लेकिन मॉड हमें हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देता है, देयरफॉर हमें पाई की वैल्यू क्या मिल जाएगी tan इनवर्स ऑफ सिर्फ और सिर्फ रूट थ्री। अब tan की कौन सी वैल्यू रूट थ्री होती है, चलो निकालते हैं। पहली जो वैल्यू है tan की जीरो, जीरो होती है। टेन की जो दूसरी value one upon root three वो थर्टी पे होती है। तीसरी वैल्यू वन जो फोर्टी फाइव पे होती है। चौथी वैल्यू है वन अपॉन रूट थ्री, तो चौथी वैल्यू है रूट थ्री। तो यहाँ पर देखो हमें रूट थ्री मिली यानी सिक्सटी डिग्री, और सिक्सटी डिग्री को अगर रेडियन में लिखना होगा तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ वो याद करके रखो पाई बाय थ्री होता है, ठीक है। अब मैं क्रॉस करूंगा थ्री वन सा थ्री, देखो बहुत सिंपल है, थ्री वन सा थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा, थीटा की value two pi by three हो जाएगा। अब हम लोग लिखेंगे दोनों फॉर्म में, पहला फॉर्म होगा पोलार फॉर्म और दूसरा फॉर्म होगा एक्सपोनेंशियल फॉर्म। अब पोलार फॉर्म के ऊपर गौर करो तो पोलार फॉर्म जो होगा ना मेरा, पोलार फॉर्म कैसे लिखते हैं, पोलार फॉर्म वो लिखा जाता है z is equal to r into, यहाँ पे ब्रैकेट में क्या है, cos theta plus i sine theta. अब आपके पास r की वैल्यू है टू, थीटा की वैल्यू है टू पाई बाई थ्री, तो यहाँ पर लिखो two into cos two pi by three plus i sine two pi by three is the value of your z, is the value of your z in polar form. तो इसे आप लोग क्या करें, बॉक्स बना लें और that is your पहला आंसर। लेकिन इसमें एक चीज नहीं, दोनों चीजें फाइंड करनी है। एक्सपोनेंशियल फॉर्म कौन फाइंड करेगा भाई, तो चलो फटाफट इसकी बात भी कर लेते हैं। हम लोग को पता है एक्सपोनेंशियल फॉर्म कैसे लिखते हैं, एक्सपोनेंशियल फॉर्म ये तो बहुत ही ईजी है। एक्सपोनेंशियल फॉर्म उसमें z की वैल्यू कैसे दी जाती है, z बड़े ही सिंपल तरीके से, z equal to क्या लिखा जाएगा, r into e raise to i theta. R की वैल्यू है two, e raise to i, theta की वैल्यू कितनी है टू पाई बाई थ्री, तो यहाँ पे लिखो टू पाई बाई थ्री। इस तरीके से आपने क्या करना है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म की वैल्यू भी निकाल लेनी। सिंपल क्वेश्चन था, एकदम इजी था। अब सेकंड क्वेश्चन पे गौर करो, सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, उसमें आप लोग को बोला हुआ है और क्या फाइंड आउट करने बोला, वो भी बहुत सिंपल सिंपल चीज है। जैसे यहाँ पर देखा जाए तो सेकंड सेकंड क्वेश्चन में हमें बोला हुआ है माइनस आई दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है अपने को, माइनस आई। इसे कैसे करेंगे, चलो इसे भी गौर कर लेते हैं, बड़ा ही सिंपल चीज है, एकदम आसान है। अब देखो सबसे पहले अगर मैं इसे लिखना चाहता हूं तो z is equal to zero minus i लिखना पड़ेगा। इसे कंपेयर करूंगा x प्लस आई के साथ, आई वाई के साथ, तो x की वैल्यू होगी जीरो और y की वैल्यू होगी माइनस वन। ये पहली चीज आप लोग को समझ में आ गई। इसका मतलब जब हम लोग थीटा फाइंड करेंगे उसमें जल्दी काम आएगा। अब चलो इसकी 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 बात करी जाए, सबसे पहले हम लोग निकालेंगे मॉडुलस ऑफ z, यानी कि r की वैल्यू, वो क्या होगा, x स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर। वैल्यूज हमारे एकदम साफ साफ दी हुई है, x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू वन, पुट करेंगे आंसर निकालेंगे। तो जीरो डाल दो यहाँ पर, जीरो का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, जीरो का स्क्वायर जीरो, वन का स्क्वायर वन, सिंपल। तो यहाँ पर कितना मिलेगा हम लोग को, आर की वैल्यू वन मिल गई। अब थीटा के पास जाते हैं, थीटा भी बहुत सिंपली मिल जाएगा, बहुत आसान है। सबसे पहले बात देखो ये कौन कहाँ पर वैल्यू लाई कर रही है, एक्स की वैल्यू जीरो है, चलो फटाफट से क्वाड्रेंट में लाई करी कि एक्सिस पे लाई करी वो देखते हैं। अगर दोनों में से कोई भी वैल्यू जीरो होता तो एक्सिस पे लाई करने वाला, बेसिक चीज है। अब x की वैल्यू जीरो, ये x की वैल्यू जीरो, y axis पे क्या होता है, x की वैल्यू जीरो होती है और y की वैल्यू माइनस वन, मतलब नीचे आएगा, तो मतलब कौन सी एक्सिस पे आएगा, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर आएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे x की वैल्यू क्या है, जीरो है, y की वैल्यू क्या है, नेगेटिव है। देयरफॉर हमारा जो थीटा लाई करेगा ना, नेगेटिव एक्स एक्सिस के ऊपर लाई करेगा, नेगेटिव sorry negative Y axis के ऊपर लाई करेगा। सिंपल सी बात है, ये वाई एक्सिस है ना, तो नेगेटिव वाई एक्सिस यानी कि क्या, हमारा नेगेटिव कौन सी एक्सिस, इमेजिनरी एक्सिस। अब उस केस में हमारा थीटा जो होता है वो कितना होगा दोस्तों, देखो यहाँ पे 90, 90 और 90 इतना हो गया 270, 270 बोले तो 3 पाई बाय 2 रेडियंस। अब हमें इसको दो फॉर्म में लिखना है। पहला फॉर्म होगा हमारा पोलार फॉर्म, दूसरा फॉर्म होगा हमारा एक्सपोनेंशियल फॉर्म। तो पोलार फॉर्म पर लिखते हैं, पोलार फॉर्म तो कैसे लिखा जाता है, z is equals to r into bracket में cos theta plus i sin theta. Values को लिखते हैं। R मेरा कितना है 1, थीटा मेरा पास मेरे पास कितना थ्री पाई बाय टू। यहाँ पर लिखो z into r cos three pi by two plus i sine three pi by two, ये हो गया। चलो आगे बढ़ेंगे, उसी के साथ साथ अपन एक्सपोनेंशियल फॉर्म भी लिख लेते हैं। एक्सपोनेंशियल फॉर्म ये बहुत सिंपल है, z equal to r into e raise to i theta. R हमारे पास है 1, z वैसे ही रहेगा, i raise i into theta, तो r वैसे ही रखो, r की value 1 into e raise to i into theta. Theta की वैल्यू यहाँ पर भी आप लोग r की वैल्यू पुट कर सकते हैं चाहे तो, तो पुट कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा है, 1 से मल्टीप्लाई करो सेम ही मिलने वाला है। यहाँ पर 1 है, e raise to I theta की वैल्यू कितनी, three pi by two, that is your polar exponential form. Okay done, यहाँ तक सिंपल था, यहाँ तक बहुत ही इजी क्वेश्चन था और बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब बढ़ते हैं अपन आगे वाले क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ जाता है बच्चे लोग को, पता नहीं क्यों, लेकिन बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। देखिए देखो दोस्तों, सबसे पहले अपने पास डिनोमिनेटर में Complex नंबर है, उसे सिंप्लीफाई करके हमें कैसे लिखना पड़ेगा, नॉर्मल फॉर्म में लिखना पड़ेगा। स्टेप नंबर वन वो होने वाला है। तो इसे मैं लिखता हूँ z equal to one plus seven i upon में टू माइनस आई इसका स्क्वायर दिया। वन प्लस सेवन आई वैसे ही टू माइनस आई का स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर होगा फोर, माइनस टू टू ज़ा फोर आई और फाइनली मुझे मिलेगा आई का स्क्वायर। अब इसे और अच्छे से लिखना चाहूँ तो वन प्लस सेवन आई मेरा वैसे ही, फोर मेरा वैसे ही, फोर माइनस आई मेरा वैसे ही। आप सभी को पता है आई स्क्वायर की जो वैल्यू होती है वो होती है माइनस वन। यहाँ पर मैं लिखूंगा minus one, one plus seven i मेरा वैसे ही, नीचे मेरे मुझे मिलेगा फोर माइनस वन यानी कि थ्री माइनस फोर आई। अब इन सारी चीज इन सारी चीज़ों से डरने का बिल्कुल भी नहीं। क्यों दोस्तों? क्योंकि मैंने आप लोगों को हर हर बार बताया है कि डिनोमिनेटर में जब भी Complex नंबर होगा तो हम उसको क्या करते हैं, रैशनलाइज करते हैं। तो रैशनलाइज कैसे करेंगे दोस्तों, इसके अपोजिट साइड के साथ अपन क्या, यानी कॉन्जुगेट के साथ ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई कर देंगे तो नीचे बनेगा ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर यानी कि थ्री और फोर आई का स्क्वायर। ऊपर लगेगा हमारा सिंपली मल्टीप्लिकेशन का फंडा। तो वन पहले थ्री के साथ मल्टीप्लाई हुआ थ्री, सेवन थ्री के साथ मल्टीप्लाई का ट्वेंटी वन आई, क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन आई, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, वन मल्टीप्लाई का फोर आई और सेवन मल्टीप्लाई का सेवन फोर जा ट्वेंटी एट आई का स्क्वायर, ठीक है। अब सभी को पता है आई स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, तो फटाफट से उसको ध्यान में रखते हुए थ्री मेरा वैसे ही ट्वेंटी वन प्लस फोर कितना ट्वेंटी फाइव आई हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरे पास माइनस वन, तो ये मुझे मिलेगा माइनस ट्वेंटी एट, आगे थ्री का square nine, I square minus one minus minus plus और फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा।
अब देखो यहाँ पर क्या होगा, ये three minus twenty five twenty eight हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर मिलेगा plus twenty five I upon nine plus कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। बेस को सेपरेट करता हूँ twenty five upon twenty five with negative sign plus twenty five I upon twenty five, इस तरीके से हमें मिल गया। बेस में कैंसिल करूंगा twenty five twenty five twenty five twenty five cancel, तो मुझे फाइनली z की जो वैल्यू मिली ना बहुत काम की मिली। Z मुझे कितना मिल गया, z मुझे कितना मिल गया, माइनस वन प्लस आई मिल गई। ये बहुत ही सिंपल फॉर्म था, लेकिन इसे घुमा फिरा के हमको ऐसा लिखा हुआ दिया था। अब आप लोग को बहुत ही कम दिक्कत आने वाली इसे सॉल्व करने में। पूछो क्यों, देखिए सारी चीजें सॉर्टेड फॉर्म में दी हुई है। अगर देखा जाए इसे कंपेयर करूं मैं x plus आई वाई के साथ, तो x की वैल्यू मिलती है माइनस वन, y की वैल्यू मिलती है one. The first step is we need to calculate the value of modulus of z. Modulus of z सभी को निकालने आता है, वो क्या होगा, under root x square plus y square, यानी कि अंडर रूट माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, यानी कि माइनस वन का स्क्वायर वन प्लस वन यानी कितना हो जाएगा root two. That is the value of r. R is nothing but modulus of z. The next, next, the next step is what we need to find out the value of theta, which is also known as what, argument और एम्पलीट्यूड. तो थीटा निकालना बहुत इजी बात, डिपेंड करता है x के ऊपर, x और y के ऊपर। X negative है, y positive है, इसे क्वाड्रेंट सिस्टम में समझे, x negative second quadrant में आ जाएगा, y positive second, मतलब ये नेगेटिव पॉजिटिव फंडा ये हो गया। तो बस theta lie in second quadrant, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर, सिंपल सी चीज है दोस्तों, अगर देखूं तो थीटा की वैल्यू सेकंड क्वाड्रेंट में मतलब पाई से कम है, पाई से कम मतलब थीटा क्या हो जाएगा, pi minus tan inverse of y by x हो जाएगा। सिंपल एकदम एकदम इजी है, पाई वैसी tan इनवर्स ऑफ। अब ये जो अपन ने ब्रैकेट बनाया सबसे बड़ी गलती ये है, इसे हमेशा किसमें रखना है, मैंने पहले बताया मॉड के टर्म में रखना है। मॉड हमेशा क्यों रखना है, क्योंकि मॉड हमेशा क्या निकल के देगा हम लोग को, पॉजिटिव वैल्यू। यहाँ पर मुझे पॉजिटिव वैल्यू के लिए मॉड रखना है। अब करेंगे वैल्यूज को पुट। सबसे पहले y की वैल्यू देख लो, y कितना है, वन है, x कितना है, minus one, one upon minus one minus one, और मॉड हम लोग को पॉजिटिव वैल्यू देगा, इसलिए हमें यहाँ पर क्या मिल जाएगा, tan इनवर्स ऑफ वन मिल जाएगा, ठीक है। अब चलो यहाँ पर देखते हैं tan इनवर्स ऑफ वन कितना होता है, पाई बाय फोर, तो थीटा की वैल्यू यहाँ पे मुझे मिल जाएगी pi minus pi by four, cross multiply करूंगा फोर पाई माइनस पाई यानी कि थ्री पाई बाय फोर हो जाएगा, that is the value of theta. अब दो फॉर्म में लिखना, पहला कौन सा फॉर्म है दोस्तों, पहला फॉर्म होता है हमारा पोलार फॉर्म, दूसरा फॉर्म होता है एक्सपोनेंशियल फॉर्म। तो पोलार फॉर्म पहले लिखते हैं, पोलार फॉर्म हमें पता है z is equal to क्या, r into r into cos theta plus i sin theta, direct put करता हूँ। Z क्या हो जाएगा, r root two into cos theta, cos three pi by four plus i sin three pi by four, clear हो गया। उसके बाद क्या, उसी के साथ साथ अपने को फाइंड करना है दूसरा, z के बाद क्या फाइंड करना है अपने को, एक और चीज फाइंड आउट करनी है। दूसरी चीज क्या है, हम लोग को पोलार फॉर्म के साथ साथ हमें फाइंड आउट करना है एक्सपोनेंशियल फॉर्म। एक्सपोनेंशियल फॉर्म वो क्या होने वाला है? सिंपल है, z is equal to e raise to i theta, r into e raise to i theta, r कितना है root two into e raise to i into theta कितना है three pi by four, that is the value of your z। तो आप लोग को इस तरीके से आपका सोल्यूशन मिल गया and final solution is this. बहुत सिंपल क्वेश्चन था, आप लोग को ये क्वेश्चन भी हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं फटाफट से फिफ्थ वन पे। Express the following number in the form of x plus i y. X plus i y is nothing but you know Cartesian form, और ये जो हमें दिया वही कौन सा फॉर्म दिया हुआ दोस्तों, पोलर फॉर्म। बहुत सिंपल होता है इसे सॉल्व करना, बस वैल्यूज आप लोगों को पता होनी चाहिए कि cos pi by six की वैल्यू कितनी होती है, sin pi by six की वैल्यू कितनी है, बस वैल्यू पुट करो आप लोग को आपका आंसर एक या दो ही स्टेप में मिल जाएगा। अब कैसे, अब सबसे पहले sin pi by six की वैल्यू देखते हैं। अब बहुत सारे बच्चों को लोग को पाई बाय सिक्स बड़ा ही कंफ्यूज करता है, तो बस इतना याद रखना पाई बाय सिक्स यानी कि थर्टी, पाई बाय थ्री यानी कि सिक्सटी, ये बस ये दिमाग में रख लिया। चलो पाई बाय सिक्स यानी कि थर्टी, थर्टी डिग्री पे कॉस की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ पे लिख दो रूट थ्री बाई टू। उसी तरीके से साइन पाई बाय सिक्स की वैल्यू कितनी होती है, वो होती है पाई बाय सिक्स यानी थर्टी, थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई टू। पहले को डालता हूँ, जेड हो जाएगा root three multiply by bracket के अंदर ये हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, यहाँ पर क्या आई आई लिखा हुआ आई इंटू यहाँ पर कितना हो जाएगा वन बाई टू, तो रूट थ्री को अंदर लेके जाऊंगा, root three multiply by root three, three upon में टू, और यहाँ पे मिल जाएगा i into root three upon में two, that is the value of z and we got our answer. अब आपने लिख दिया इसको x plus आई वाई के फॉर्म में, जहां पे हमारा x जो है वो थ्री अपॉन टू है और जो y जो है वो रूट थ्री अपॉन में टू है। सिंपल था, बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन था। इसकी भी बात कर ले तो बच्चों आप लोग को इसमें बड़ा ही कंफ्यूजन है, मुझे पता है। अगर आप लोग इसका शॉर्टकट तरीका जानना चाहते हो तो पहले कुछ जो बेसिक चीजें मैं आप लोग को बता दूं उस पर ध्यान देना। कॉस ऑफ माइनस थीटा होता है कॉस थीटा, इतना याद रखना, और साइन ऑफ माइनस थीटा होता है माइनस साइन थीटा। ये दो बेसिक चीजें आप लोग को पहली चीज पता होनी चाहिए। तो पहले वो कर लेते हैं अपन। यहाँ पर सेवन, इसको लिखता हूँ z is equal to seven into cos of minus theta क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा, और साइन ऑफ माइनस थीटा क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा, तो sine five pi by six हो जाएगा। अब इसे हम लोग इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में तोड़ना पड़ेगा, तो पहले हमें देखना पड़ेगा ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है। तो देखते हैं फटाफट से फाइव पाई बाय सिक्स मतलब एक्चुअल में कितना डिग्रीज में आता है। पाई के टर्म में समझना थोड़ा सा मुश्किल जरूर हो सकता है, लेकिन डिग्री में बहुत आसान हो जाता है। तो five by pi by six को मैं कन्वर्ट करता हूँ डिग्री में, ज्यादा नहीं सोचना, पाई को वन एटी पुट कर लो, आप लोग को आराम से समझ में आ जाएगा। डिग्री में पुट कर लो फटाफट से, पाई की वैल्यू वन एटी होती है, सबको पता है। पुट करेंगे खत्म, यहाँ पे सिक्स और यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर कन्वर्ट करेंगे तो सिक्स थ्री जा, यानी कितना डिग्री हो गया, वन फिफ्टी डिग्री हो गया। अब बात करते हैं वन फिफ्टी डिग्री कहाँ पे आने वाला है, ये आने वाला है यहाँ पर, ठीक है। वन फिफ्टी डिग्री यहाँ पर ये हो गया नाइनटी, नाइनटी से कितना ज्यादा है वो देख लो फटाफट से, नाइनटी से ज्यादा है, कितना ज्यादा है, सिक्सटी डिग्री ज्यादा है, तो मतलब यहाँ से ये कितना डिग्री होगा, थर्टी डिग्री। हमेशा एक्स से काउंट करते हैं, सिंपल एकदम। चलो अब इसे कन्वर्ट करता हूँ, तो मैं इसको देखो क्या लिखने वाला हूँ, वन फिफ्टी को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, वन एटी माइनस थर्टी लिख सकता हूँ, चलेगा। और आप लोग 90 प्लस थर्टी भी, नाइनटी प्लस सिक्सटी भी लिख सकते हैं, आपकी इच्छा, लेकिन बेस्ट तरीका ये वन एटी माइनस थर्टी में लिखना। तो वन एटी मतलब होता है पाई और थर्टी मतलब होता है पाई बाय सिक्स। बस अब मैं ना फाइव पाई बाय सिक्स को ही लिखना, आप लोग सॉल्व करके देखो, आप लोग को यही मिलने वाला है। सिक्स वन सिक्स, सिक्स माइनस पाई कितना हो जाएगा फाइव पाई बाय सिक्स, तो वो देखो यही मिलने वाला। तो इसे मैं वही लिखने वाला, सेवन को बाहर वैसे ही रखूंगा, इसे लिखूंगा क्या कॉस ब्रैकेट के अंदर क्या लिखूंगा pi minus pi by six, pi minus pi by six. आगे बढ़ते हैं आई इंटू साइन, अब यहाँ पर भी same pi minus pi by six कर दूंगा। एंगल को तोड़ लिया, एंगल तोड़ लिया। अब एक चीज और मुझे आपको बताना है, आफ्टर स्कूल then college. अब भाई ये क्या नया फंडा है, तो देखो यहाँ पर ऑल ट्रिग्नोमेट्री, यहाँ पर कोई भी एंगल लाई करेगा जैसे sine cos tan cot sec cosec, all जितने भी सारे के सारे positive. S, S stand for sine और उसका रेसिप्रोकल कोसेक, तो यहाँ पर साइन और कोसेक पढ़ रहे तो वो पॉजिटिव होंगे। यहाँ पर थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और उसका रेसिप्रोकल कॉट पॉजिटिव होंगे, और यहाँ पर कॉस और उसका रेसिप्रोकल सेक पॉजिटिव होंगे। अब देखो हमारा थीटा जो लाई कर रहा है वो सेकंड क्वाड्रेंट में, मतलब साइन की वैल्यू ही पॉजिटिव होगी, बाकी सब नेगेटिव होगी। तो याद रखना साइन पाई माइनस थीटा, अब pi minus theta second quadrant में आता है, ये पाई है माइनस थीटा सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, तो क्या हो जाएगा सिंपली साइन थीटा हो जाएगा। अगर कॉस पाई माइनस थीटा है, ठीक है, कॉस पाई माइनस थीटा है, वो कौन से क्वाड्रेंट में, सेकंड, सेकंड में तो कॉस नेगेटिव होगा, कॉस कहाँ पॉजिटिव होता है, फर्स्ट और फोर्थ में, तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ कॉस थीटा हो जाएगा। बहुत सिंपल चीज है ये, इसको बोलते हैं अलाइड एंगल, ठीक है। तो सेवन इंटू कॉस के अंदर क्या आ जाएगा, यहाँ पर कॉस के अंदर क्या, यहाँ पर क्या आ जाएगा कॉस थीटा, कॉस थीटा बोले तो कॉस पाई बाय सिक्स। यहाँ पे आते हैं आई इंटू साइन, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा साइन पाई बाय सिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये इतना समझ के रखो, इतना समझ में आ गया दोस्तों। अब वैल्यूज को पुट करते हैं, सेवन वैसे कॉस पाई बाय सिक्स। अब देखो यहाँ पर क्या आने वाला है, यहाँ पर माइनस आने वाला है, तो ये माइनस यहाँ पे लगा दो, और यहाँ पर पहले से माइनस, इसको अपन ने अभी नहीं लाया, ये पहले से माइनस है। कॉस पाई बाय सिक्स बोले तो कितना, पाई बाय सिक्स बोले तो थर्टी, कॉस थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। इसी तरीके से साइन, साइन की बात करी जाए तो साइन थर्टी की वैल्यू होती है अगेन वन बाई टू, और सेवन से अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो हो जाएगा seven root three by two, और यहाँ मिल जाएगा I into seven by two, that is the value of Z. बहुत सिंपल तरीके से अपन ने इसको भी फाइंड आउट कर लिया, हो गया। कोई डाउट है इस क्वेश्चन में देख लेना, अगर कहीं पर भी दिक्कत हो फटाफट से क्लियर कर लेना। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन था जो आप लोग को अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। इस क्वेश्चन की बात करी जाए तो जब भी आप लोग को कभी भी क्वेश्चन पहले एक्सपोनेंशियल फॉर्म में दिया हुआ है तो first step is to need to we need to convert into what, into which form, सबसे पहला पोलर फॉर्म। समझ में आया? तो सबसे पहले इसे लिख लो, z is equals to what, e raise to i theta दिया हुआ है, तो मतलब क्या दिया, i into minus four pi by three दिया हुआ है। इसे लिखेंगे अपन, तो देखो यहाँ पर इसके साथ कुछ मल्टीप्लाई में नहीं है, मल्टीप्लाई में कुछ नहीं, मतलब क्या है वन, तो यहाँ पर वन ही है, कुछ मतलब भी नहीं है। वैसे अगर मैं पोलर फॉर्म में लिखना चाहूंगा तो हो जाएगा cos four pi by three with negative sign, और यहाँ पे plus i sine Minus four pi by three with negative sign. समझ में आ गया इतना? मतलब नेगेटिव साइन में तो लिखा ही अपन ने। अब आप लोगों को पता है कॉस ऑफ माइनस थीटा होता है, कॉस थीटा कोई चेंजेस नहीं, फोर पाई बाई थ्री रहेगा, लेकिन sine of minus sine theta होता है माइनस साइन थीटा, तो यहाँ पर जाएगा minus four pi by three. First step ये हो गया। दूसरा स्टेप क्या होगा, इस एंगल को कन्वर्ट करेंगे हम लोग किस फॉर्म में, हम लोग कन्वर्ट कर लेंगे हमारे डिग्री फॉर्म में। तो ये अगर ऐसे करोगे तो चलेगा, नहीं तो अगर, अगर आपका दिमाग डायरेक्ट क्लिक करे तो भी बहुत अच्छी बात है, तो ऐसे भी कर लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब सबसे पहले कैसे करूंगा, मैं पाई की वैल्यू पुट करता हूँ। पाई की वैल्यू कितनी होती है, वन एटी। वन एटी से डिवाइड कर दो, किसको, थ्री को डिवाइड करेंगे तो मिलेगा सिक्सटी, सिक्सटी फोर या टू फोर्टी। अब देखते हैं कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है टू फोर्टी। बात करी जाए तो ये होता है जीरो, ये होता है नाइन्टी, ये होता है वन एटी और ये होता है टू फोर्टी, टू सेवेंटी। तो टू फोर्टी लाई कर रहा है यहाँ पर। अब टू फोर्टी जो वन एटी से कितना ज़्यादा है दोस्तों, वन एटी से सिक्सटी ज़्यादा है, मैं बोल सकता हूँ। तो टू फोर्टी को मैं लिखूंगा वन एटी प्लस सिक्सटी लिख दूंगा, चलेगा ऐसे। वन एटी मतलब होता है पाई और सिक्सटी मतलब होता है पाई बाई थ्री, मतलब फोर पाई बाई थ्री को मैं तोड़ूंगा pi plus pi by three में, बस यहीं पर वही करना है, cos pi plus pi by three, I into sine, यहां पर भी same pi plus pi by three. अब आते हैं हमारे क्वाड्रेंट सिस्टम में, आफ्टर स्कूल then college. अब सीधी सी बात है, हमारा जो एंगल है ना थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। थर्ड में सिर्फ टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, साइन कॉस और सेक और कोसेक नेगेटिव होता है। तो देखा जाए तो साइन ये कॉस है तो कॉस क्या जाएगा माइनस कॉस थीटा, यानी minus cos pi by three हो जाएगा। यहाँ पर पहले से मैंने तो minus minus plus I sine pi by three हो जाएगा। वैल्यू को पुट करेंगे तो कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू होती है वन बाई टू और साइन पाई बाई थ्री की वैल्यू होती है root three by two, and that is your answer and this is the final solution of this question. Simple था। तो बस आप लोग को ये जो अलाइड एंगल का फंडा है ना, ये बहुत ही अच्छे तरीके से आना चाहिए, ठीक है। ये आप लोग का मैथ्स वन का सेकंड चैप्टर में दिया गया है और आप लोग चाहे तो यूट्यूब पे जाके सर्च करेंगे JR Tutorials पे, तो वहाँ पर भी मैंने आप लोग को ये चीज़ पढ़ाई हुई है, वहाँ पर भी जाके आप लोग इस चीज़ को देख सकते हैं, ठीक है। अलाइड एंगल का फंडा बड़ा ही सिंपल है। आगे बढ़ते हैं, कन्वर्ट द Complex नंबर। अब इसको किसमें कन्वर्ट करना है, ये Complex नंबर को पोलार फॉर्म में करना है। तो सबसे पहले चीज नीचे देखो क्या दिया हुआ है, z equal to क्या दिया हुआ, minus I, sorry I minus one, okay, आगे cos pi by three plus I sine pi by three दिया हुआ है। बहुत सिंपल है। सबसे पहले इसे हम लोग लेके जाएंगे कार्टेशियन फॉर्म में, पूरा नॉर्मल अच्छे तरीके से लेके जाएंगे। उसके बाद फाइनली हम लोग मॉडुलस फाइंड आउट करेंगे, आर्ग्यूमेंट फाइंड आउट करेंगे, पुट करके सॉल्यूशन निकाल लेंगे। अब देखो यहाँ पर कैसे होगा, ये माइन, ये आई माइनस वन को मैं वैसे ही रखता हूँ, कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू निकालता हूँ। कॉस पाई बाई थ्री कितना होता है, तो कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू अगर आप लोग याद करें तो कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू होती है, अ, सिक्सटी डिग्री और कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट, अ, वन बाई टू। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ वन अपॉन टू। उसी तरीके से यहाँ पर आई है तो आई इंटू क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू हो जाएगा, क्योंकि साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। ये टू जरा बेस में कॉमन है, उसे कॉमन लेके मैं ऊपर भेजता हूँ तो ये हो जाएगा two I minus one upon में क्या हो जाएगा one plus I root three.
बेसिक चीज़ यही होती है कि आप लोग को जब भी Complex नंबर डिनोमिनेटर में मिले तो उसे हम लोग क्या करते हैं, कॉन्जुगेट के साथ रैशनलाइज करते हैं। रैशनलाइज करूंगा तो यहाँ मुझे मिलेगा one minus i root three और यहाँ पर भी मुझे मिलेगा one minus i root three. सबसे पहले टू आई को वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो टू आई मिलेगा, टू आई को आई से मल्टीप्लाई करूंगा तो I square, I square into two root three मिल जाएगा। आगे बढ़ेंगे तो माइनस वन को मैं वन से मल्टीप्लाई करूंगा, माइनस वन माइनस को इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो आई रूट थ्री अपॉन में क्या मिल जाएगा, चीज़ों पे ध्यान देना, इधर मिलेगा A square minus B square. चलो अब फटाफट से इसका सोल्यूशन हम लोग यहाँ पर निकालते हैं। अब इस पे देखो टू आई मेरा वैसे रहने इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, माइनस आई स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, तो यहाँ पर हो जाएगा ये plus one, okay plus one हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है वन लिखने की, और टू रूट थ्री मेरा वैसे ही रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ये माइनस है, ये माइनस पे ध्यान देना, बहुत सिंपल सी चीज़ है, माइनस वन मेरा वैसे ही रहने वाला है, उसके साथ यहाँ पर आई रूट थ्री भी मेरा वैसे ही रहने वाला है। अब जिसके साथ आई है उसको साथ में लेंगे, लेकिन नीचे आ जाता है, वन का स्क्वायर वन, आई का स्क्वायर कितना होता है माइनस वन, और रूट थ्री का स्क्वायर होता है थ्री। चलो इतना लिख लिया, जिसके पास आई उसको एक साइड और जिसके पास आई नहीं उसको एक साइड, तो root three, two root three minus one plus यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पर क्या जाएगा I common root three plus two. नीचे आते हैं, नीचे क्या मिलेगा देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, हो जाएगा तो यहाँ पर मिलेगा one plus three, one plus three कितना हो जाएगा फोर, बेस में बांट देंगे तो two root three minus one upon four plus I into root three plus two upon में फोर। इस तरीके से हम लोग क्या मिल गया, हमारा Complex नंबर मिल गया। इसे अगर हम लोग कंपेयर करेंगे x प्लस आई वाई के साथ तो मुझे मिलेगा x की वैल्यू मिल जाएगी पहली वाली और y की वैल्यू दूसरी वाली। X हमें क्या मिला two root three minus one upon four और y मिल गया root three plus two upon में फोर। तो पहले अपन फाइंड करेंगे मॉडुलस ऑफ z यानी कि r। ठीक है, वो क्या होता है, वो होता है under root x square plus y square. लिखता हूँ under root x square plus y square. X की वैल्यू है two root three minus one upon four और y की वैल्यू है root three plus two upon में फोर, इसका स्क्वायर। स्क्वायर करना बड़ा ही सिंपल होता है, a plus b whole square और a minus b whole square का फॉर्मूला डालना है, नीचे आएगा फोर का स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन हो जाएगा। दोनों का बेस सेम है, एकदम ईजी हो जाएगा। टू रूट थ्री का स्क्वायर होगा, टू का स्क्वायर फोर, थ्री ज़ार ट्वेल्व, पहला वैल्यू ट्वेल्व। अब two into a into b with negative sign, तो टू इंटू टू कितना हो जाएगा four root three multiply by one, four root three होगा, और लास्ट में वन का स्क्वायर मिलेगा वन। आगे बढ़ेंगे तो रूट थ्री का स्क्वायर होगा थ्री, यहाँ पर मुझे मिलेगा फोर रूट थ्री और यहाँ पर मुझे मिल जाएगा प्लस फोर। हो गया यहाँ तक। देखो यहाँ पर सारी चीजें एकदम सॉर्टेडली आ गई, बस कुछ चीजों को कैंसिल करने से ये और ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। अब देखो यहाँ पर थ्री फोर सेवन हो जाएगा और ये हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस सेवन हो जाएगा सिंपली नाइनटीन अपॉन सिक्सटीन यानी कि रूट नाइनटीन अपॉन फोर हो जाएगा।
ठीक है, यहाँ तक got it. Three plus four seven, seven plus twelve हो जाएगा नाइन। हाँ एक चीज छूट गई, एक चीज पे आपने गौर नहीं किया, वन छूट गया, वन को भी तो लेना पड़ेगा। यहाँ पर देखो क्या मिल जाएगा अपने को, सिंपल सी चीज है, twelve one thirteen, thirteen plus three हो जाएगा, सिक्सटीन प्लस फोर हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी अपॉन क्या हो जाएगा सिक्सटीन। तो और ब्रेक करूंगा तो हो जाएगा टू इंटू, सॉरी यहाँ पर मैं तोड़ता हूँ इसको फोर इंटू तोड़ता हूँ, तो फोर इंटू फाइव अपॉन में सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर रूट होगा टू, तो टू बाहर, two upon two into root five upon में सिक्सटीन, और फाइनली हमें मिलेगा क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगी अपने को आर की वैल्यू मिल जाएगी रूट फाइव अपॉन में एट मिल जाएगी। ठीक है, इस तरीके से अपन ने क्या कर लिया, आर की वैल्यू निकाल ली, आर मिल गया। अब निकालना है थीटा। अब थीटा निकाला जाए तो थीटा थोड़ा सा मुश्किल तरीके से दिखने वाला है, क्योंकि tan inverse of y by x होता है। अब y की वैल्यू पॉजिटिव है नेगेटिव है क्या है हम लोग को समझ में नहीं आ रहा, तो अपन उसी तरीके से पुट करेंगे जैसी है। क्या है हमारे पास y की value, root three plus two upon four या फिर two plus root three upon four, जो भी आप लिखने चाहें, two plus root three upon में फोर। एक्स की वैल्यू कितनी है, two root three minus one upon four, देखो two root three minus one upon में फोर, फोर फोर कैंसिल, और आप लोग जैसे चाहे वैसे लिख सकते हैं। आप लोग चाहते हो रूट थ्री को आगे लिख लें, root three plus two upon में two root three minus one, ये हो गया आपका थीटा का वैल्यू। हमें किसमें लिखना है इसको, पोलार फॉर्म में लिखना है। तो पोलार फॉर्म क्या होता है, सिंपल है, z is equals to what, r cos theta plus i sin theta जो होता है उसी को अपन बोलते हैं पोलार फॉर्म। अब देखो आप लोग सोचेंगे सर इतनी बड़ी थीटा की वैल्यू इसमें कैसे डालेंगे, इसकी वैल्यू तो अपने को पता ही नहीं है। कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, क्या लिखो पोलार फॉर्म, z वैसे ही रखो, r की वैल्यू अपने को पता है, r लिख लो पहले तो। R हमारे पास कितना है दोस्तों, रूट फाइव अपॉन में एट, तो यहाँ पे लिखो root five by eight. Cos theta की वैल्यू कितनी है, कॉस थीटा, थीटा हमारे पास कितना है, थीटा हमारे पास है, बहुत बड़ी वैल्यू मत लिखो, बस यहाँ पर मेंशन कर दो, where theta equal to tan inverse of root three plus two upon में two root three minus one. Simple था कि नहीं, बस इतना ही करना था। और इस तरीके से आप लोग को ये क्वेश्चन का सोल्यूशन भी मिलता है। बस आप लोग को वैल्यू पुट करने की जरूरत नहीं होती इसे, इस, इसको इस टाइप के क्वेश्चन में, क्योंकि इतनी बड़ी वैल्यू लिखेंगे तो अपना पूरा का पूरा कैसा हो जाएगा, पूरा गंदा दिखने लग जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग सिंपली इसे लिखें और आप लोग को इसका सोल्यूशन भी मिल जाता है। तो कोई दिक्कत नहीं है ऐसे क्वेश्चन को करना, और आप लोग को आराम से इसका सोल्यूशन मिल जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। For z is equal to two plus three i, verify the following. Z equal to two plus three i के लिए हम लोग को ये सारी चीजें वेरीफाई करनी है। वेरीफाई करना मतलब क्या कि हम लोग को एल एच एस और आर एच एस को इक्वल बताना है, और वो बहुत ही आसान होता है। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले लिखूंगा z, z क्या दिया वो लिख लेता हूँ, टू प्लस थ्री आई। हमें क्या क्या चीजें चाहिए क्वेश्चन में देख लो पहले ही। हमें चाहिए z बार, बहुत सारी जगह पे z बार दिया हुआ है, तो z बार निकाल लेते हैं, और बहुत सिंपल होता है z बार को निकालना। Z बार कितना हो जाएगा दोस्तों, इसका बस कॉन्जुगेट लिख देना, टू माइनस थ्री आई कर देंगे और आंसर मिलेगा।
पहला क्वेश्चन देखेंगे तो पहले क्वेश्चन में क्या पूछा वो देख लेते हैं। पहले क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि हम लोग को ये वेरीफाई करना है जेड बार का बार इक्वल टू जेड। तो एल एच एस लेते हैं, क्या है वो, जेड बार का बार, ठीक है। तो पहले जेड बार हमारे पास है, जेड बार का बार निकालना मतलब क्या करना है हम लोग कॉन्जुगेट का कॉन्जुगेट, तो हो जाएगा टू प्लस थ्री आई। और आर एच एस में क्या है जेड, वो क्या हमारे पास टू प्लस थ्री आई पहले से ही है, तो हम लोगों ने वेरीफाई तो कर ही लिया, therefore L H S equal to R H S और वेरीफाइड। ये पहली चीज वेरीफाई की है दोस्तों। तो मेरे हिसाब से बाकी चीजें बड़ी सिंपल है, तो मैं इसमें से एक और करके दिखा देता हूँ। मान लेते हैं कि मैं थर्ड वन करके दिखाता हूँ। थर्ड वन क्या बोला हुआ है, हमें बताना है कि z प्लस z बार की वैल्यू जो होती है वो रियल होती है। तो z प्लस z बार निकालेंगे हम लोग, z की value two plus three I and z bar कितना हमारे पास टू माइनस थ्री आई। अगर मैं इसे ओपन करूंगा तो two plus three I plus two minus three I हो जाएगा, कैंसिल टू प्लस टू हो जाएगा four, and that is the value, that is the solution of this question. अब बचे हुए दो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है और ये क्वेश्चन भी आप लोग ट्राई कर सकते हैं। ये दोनों आप लोग को ट्राई करना, जो मैं नहीं कर रहा हूँ आप लोग ट्राई करना, ये क्वेश्चन के भी सोल्यूशन आप लोग को मिल जाएंगे। बात करता हूँ लास्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर नाइन की, ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। हमें क्या करना है, ये सारी चीजों को वेरीफाई करना है as mention in the previous question, लेकिन थोड़ा थोड़ा ध्यान से करना है ताकि मिस्टेक ना हो जाए और बड़ा ही आसान होने वाला है, ध्यान देना कैसे होगा। सबसे पहला क्वेश्चन देखो, हमें फाइंड करना है Z one plus Z two का बार और हमें बताना है कि वो इक्वल है Z one plus bar plus Z two bar. तो सबसे पहले मैं जेड वन बार और जेड टू बार अलग से निकाल लेता हूँ। जेड वन बार होगा one minus I, Z two bar होगा टू प्लस थ्री आई हो जाएगा। अब बात करते हैं पहले क्वेश्चन की, तो पहले क्वेश्चन में क्या बोला वो देख लेते हैं। पहले क्वेश्चन में बोला हुआ है हमें वेरीफाई करना है Z one plus Z two का bar equal to Z one bar plus Z two का बार। तो ये दो बहुत सिंपल चीज है, Z one plus Z two whole bar is equal to Z one bar plus conjugate of Z two. L H S लेते हैं, एल एच एस में क्या चाहिए, Z one plus Z two का बार चाहिए। तो हमें पहले Z one plus Z two भी निकालना पड़ेगा, तो उसे भी सेपरेटली निकाल लेता हूँ। Z one plus Z two क्या हो जाएगा, Z one plus Z two, one plus two हो जाएगा थ्री, और वन माइनस टू आई कितना हो जाएगा, वन माइनस थ्री आई कितना हो जाएगा, माइनस टू आई। अब इसका कॉन्जुगेट लूंगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री प्लस टू आई हो जाएगा। आर एच एस में देखते हैं, Z one plus Z one bar plus Z two bar निकालना है, यानी conjugate of Z one plus conjugate of Z two निकालना है। यहाँ मुझे मिलेगा वन माइनस आई और यहाँ मुझे मिलेगा plus two plus three I. Simple है, वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, और माइनस वन इधर लिखता हूँ three, minus one plus three कितना मिल जाएगा, माइनस वन प्लस थ्री मिल जाएगा टू आई। अब आप लोग गौर करो, पहला और दूसरा L H S R H S का दोनों भी इक्वल है, यस बिल्कुल इक्वल है। तो यहाँ लिखूंगा L H S equal to R H S, simple L H S और आर एच एस मैंने इक्वल बता दिया और इस तरीके से मुझे इसका भी सोल्यूशन मिल गया। पहला क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल था। अब उसी तरीके से आप लोग सारे क्वेश्चन ट्राई करना है, जैसे कि ये वाला क्वेश्चन भी आप लोग को आ जाएगा, इसमें भी सेम करना, बस यहाँ पर माइनस है और माइनस का फर्क है और कुछ नहीं है। Z one plus Z two का whole, Z one minus Z two का whole bar equal to Z one bar minus Z two bar, ये कर लेंगे आप लोग। ये भी मुझे लगता है आ जाएगा, मैं ये वाला करके दिखा, ये थोड़ा सा लेंथी जरूर हो सकता है लेकिन आसान जरूर होने वाला है। तो पहले क्या करना है हम लोग को, फोर्थ क्वेश्चन में ध्यान दो, Z one upon Z two का whole bar equal to Z one bar upon में जेड टू बार। थोड़ा लेंदी जरूर होगा लेकिन सिंपल होने वाला है। चलो इसे करते हैं फटाफट से। एलएचएस ले लेता हूँ। क्या चाहिए हम लोग को? Z one upon Z two का बार। तो सबसे पहले Z one upon Z two का बार निकालने पहले सबसे पहले Z one upon Z two तो निकाल लो। लिखता हूँ Z one upon Z two पहले निकाल। अब जेड वन कितना मेरे पास? वन माइनस थ्री है, जेड टू कितना? टू प्लस थ्री है। तो लिखता है वन माइनस आई अपॉन में वो क्या है हमारे पास? वन प्लस आई और टू माइनस थ्री आई है। सबसे पहले चीज की कभी भी Complex Number डिनोमिनेटर में होता है तो उसे कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि उसको रैशनलाइज कर दो। कर दिया, नीचे हो जाएगा a minus b whole square यानी टू का स्क्वायर माइनस थ्री आई का स्क्वायर। ऊपर अगर इधर मल्टीप्लीकेशन होगा, वन मल्टीप्लाई करेंगे टू के साथ, वन मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ, तो मिलेगा one plus three i. I multiply करेंगे टू के साथ तो टू आई, आई मल्टीप्लाई करूंगा इसके साथ तो इधर हो जाएगा थ्री आई का स्क्वायर। थ्री इंटू आई का स्क्वायर होगा minus three, minus three plus one हो जाएगा माइनस टू, तो यहाँ मिलेगा minus two five i upon में टू का स्क्वायर होगा four, minus minus plus three का स्क्वायर हो जाएगा नाइन। ये प्लस कैसे हुआ? आई का square minus one minus minus plus, ये जाएगा थर्टीन, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा two minus two by thirteen, यहाँ लिखूंगा फाइव आई बाई थर्टीन। ये हो गया Z one upon Z two की वैल्यू। अब Z one upon Z two निकालना बहुत ईजी होता है। अब इसका बार निकालना, तो Z one upon Z two का जो बार होगा वही मेरा एल एच एस होगा, ठीक है। ये क्या होगा? मेरा एल एच एस होगा। मैंने यानी क्या two upon thirteen minus five by thirteen, five i by thirteen, ये मिल गया मुझे एल एच एस। तो एल एच एस को निकालना कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बात करेंगे आर एच एस की। अब आर एच एस भी सेम इतना ही लेंदी होगा, तो आर एच एस में देखो क्या दिया हुआ है। आर एच एस में दिया हुआ जेड वन बार अपॉन में जेड टू बार, ठीक है, जेड वन बार अपॉन में जेड टू बार। तो सिंपल है, जेड वन बार हम लोगों ने निकाला हुआ है वन माइनस आई और जेड टू बार है हमारे पास टू प्लस थ्री आई, तो one minus i two plus three i, इसे मल्टीप्लाई करेंगे इसे कॉन्जुगेट के साथ। क्यों कर रहे हैं ऐसा? क्योंकि डिनोमिनेटर में हमारे पास क्या दिख रहा है यहाँ पर Complex Number, नीचे होगा a square minus b square, यानी क्या हो जाएगा टू का स्क्वायर माइनस थ्री आई का whole square, one into two two, one into three minus three i, i into two two i, i into i i square minus three i का स्क्वायर। अब आई स्क्वायर की वैल्यू होती है कितनी? माइनस वन, तो यहाँ पे बाकी सारी चीजें सॉर्टेड होने वाली है, टू ऐसी होगा। ओके, यहाँ पर एक बार देख लेता हूँ, यहाँ पर मैंने कुछ गड़बड़ तो नहीं किया। अच्छा हाँ, यहाँ पर एक चीज मिस कर दी, जैसे वन इंटू टू टू होता है तो यहाँ पर मैंने शायद वन लिख दिया हुआ है, इसे यहाँ से मुझे मिसप्लेस करना पड़ेगा, ये सारी वैल्यूज यहाँ पर चेंज होने वाले हैं। तो क्या चेंज होगा देखो, बहुत ही सिंपल तरीके से आप लोगों को समझ में आएगा। वन इंटू यहाँ पर टू होगा तो टू हो जाएगा, और one into three three, i into two two i और आई इंटू आई करेंगे आई स्क्वायर, तो वही वैल्यू यहाँ पर भी चेंज करेंगे। जैसे यहाँ पर हो जाएगा i three i square, three i square कितना हो जाएगा माइनस थ्री, माइनस थ्री यहाँ पर हो जाएगा two minus three minus one, और यहाँ पर भी वन, और फाइनली यहाँ पर भी मुझे कितना मिलने वाला है वन मिलने वाला है। इससे भी मैं रिप्लेस कर दूंगा वन के साथ, और जो चीज़ मैंने यहाँ पर करी वही चीज़ मैं यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन जैसा करने वाला हूँ। क्यों मुझे समझ में आया? क्योंकि मल्टीप्लीकेशन दोनों में सेमी पैटर्न बैठता है, तो वैल्यूज भी यहाँ पर लगभग सेम ही मिलेगी। यहाँ पर मिलेगा माइनस फाइव आई, यहाँ पे थ्री आई का स्क्वायर होने वाला है, तो यहाँ पर कितना प्लस थ्री हो जाएगा।
ठीक है, ओके। चलो आप ध्यान दो यहाँ पर, यहाँ पर और क्या मिलने वाला है। तो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन में थोड़ा सा अलग चीज मिल रही है, देखो ध्यान देना क्या हुआ यहाँ पर। जैसे यहाँ पर गौर करेंगे तो यहाँ पर क्या मिलेगा, थ्री आई का स्क्वायर। ओके, यहाँ पर आ जाते हैं एक बार, आगे चलते हैं। यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या मिला अपने को, ये वैल्यूज मिले। एक बार फिर से चेक कर लो, वन को टू से मल्टीप्लाई किया टू, आई को वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया थ्री, आई को मल्टीप्लाई करेंगे टू आई और इसको मल्टीप्लाई करेंगे थ्री आई का स्क्वायर। अब इधर पे देखा जाए तो थ्री प्लस टू हो गया फाइव आई और यहाँ पे three, three, two minus three हो जाएगा माइनस आई, माइनस वन, ठीक है। बेस को सेपरेट करेंगे थर्टीन, थर्टीन एकदम सॉर्टेड है। आगे यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर भी सेम, यहाँ पर हमारे पास क्या है, कॉन्जुगेट क्या है, वन माइनस आई और यहाँ पर क्या है two plus, two plus three I है। तो यहाँ पे लिखा मैंने वन माइनस आई और यहाँ पे लिखा two plus three I, conjugate के साथ मल्टीप्लाई किया two minus three I upon two minus three I और यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिंपल सी चीज़ है, टू पहले वन टू के साथ टू के साथ माइनस आई और उसके बाद सिंपल सी चीज़ है वन इसके साथ मल्टीप्लाई किया minus three I minus two I और इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। ओके, देखा एक साइन के चक्कर में हमारी वैल्यू रॉन्ग हो सकती थी, अभी बच गए। अब देखो यहाँ पर क्या मिलेगा मुझे, two minus five I, I square की वैल्यू कितनी मिलेगी, माइनस वन हो जाएगा माइनस थ्री, टू का square four minus three, I square की वैल्यू मिलेगी मुझे माइनस वन। अब ये टू माइनस थ्री कितना हो जाएगा माइनस वन और ये हो जाएगा मेरे पास माइनस फाइव आई, ये हो जाएगा फोर प्लस थ्री सिंपल। आगे फोर, ओके एक सेकंड, थ्री का स्क्वायर दोस्तों नाइन होता है, यहाँ पे नाइन लिखो और नाइन प्लस फोर कितना हो जाएगा थर्टीन, बेस में मिला मुझे thirteen, minus one minus five I, base को सेपरेट करूंगा तो minus one upon thirteen minus five I by thirteen. एक बार देख लो पीछे का आंसर और यहाँ का आंसर, ये मेरा आर एच एस है और वो मेरा एल एच एस था। तो आपने गौर किया L H S R H S दोनों भी इक्वल आ रहे हैं, तो यहाँ पे लिखूंगा therefore L H S equal to R H S and finally हमें क्या मिलेगा, देयरफॉर वेरीफाइड। इस तरीके से हम लोगों ने इस क्वेश्चन को भी क्या कर लिया, वेरीफाई कर लिया। अब जैसे देखो देखो ये दो क्वेश्चन तो बड़े ही सिंपल थे, ये क्वेश्चन सिंपल था और एक थोड़ा सा टफ था जो मैंने ले लिया। बच्चे के बीच के क्वेश्चन बड़े ही सिंपल है, आप लोग आसानी से कर लेंगे। तो इसे ट्राई करना, कहीं पर भी अटकेंगे तो मुझे बता देना और मैं वो वाले स्टेप्स को भी क्लियर करवा दूंगा। तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया, ठीक है, बड़ा ही सिंपल एक्सरसाइज था। चलो इसको फटाफट से एक बार आप लोग अच्छे तरीके से सॉल्व करना, कहीं पर भी डाउट तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। अब बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट एक्सरसाइज के बेसिक चीजों के बाद, उसके बाद अपन एक्सरसाइज पे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलो बात करते हैं अभी सेकंड वाले लास्ट वाले एक्सरसाइज की, जो बहुत ही इजी होने वाला है, आप लोग को बहुत ही मजा आने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग सीखने वाले complex cube root cube root of unity और डी मोवियस थ्योरम को। बड़ा ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है डी मोवियस थ्योरम, और कैसे अप्लाई करना है, क्या करना है, फटाफट से समझा देता हूँ। यहाँ पर आ जाते हैं, फटाफट से एक्सरसाइज पर आ जाते हैं। यहाँ पर क्या दिया वो देख लेते हैं। और डी मोवियस थ्योरम क्या, मान लो कि दो Complex नंबर दिए z, और इसको लिखना सबसे पहले हम लोग को एक्सपोनेंशियल फॉर्म में। मान लो कि z is equals to z one ले लिया, e raise to i theta one, z two e raise to i theta two ले लिया।
अब डी मोइवर्स थ्योरम क्या बोलता है भाई, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, दोनों को डिवाइड कर दो। पहले मल्टीप्लाई कर लेंगे तो मल्टीप्लाई करते वक्त आर वन आर वन साथ में हो जाएगा, और देखो ई और ई का दोनों का बेस सेम है, जब बेस सेम होता है तो पावर क्या होता है, एड अप होता है। तो याद रखना आई में कॉमन निकालूंगा theta one plus theta two हो जाएगा। सिमिलरली जब दोनों को मैं डिवाइड करूंगा तो R one upon R two साथ में हो जाएगा और ई रेस टू थीटा जो है ना, देखो बेस सेम है, आई कॉमन निकाल के theta one minus theta two कर दूंगा। तो यही डी मोइवर्स थ्योरम का फंडा है। वो क्या करता है मालूम है, जितने भी पावर्स होते हैं उसको एक साथ, अब ये डी मोइवर्स थ्योरम का फंडा नहीं, ये बेसिक चीज है जो डी मोइवर्स थ्योरम ने उसने सोचा था, लेकिन इसी फंडे का इस्तेमाल करके उसने डी मोइवर्स थ्योरम को अप्लाई, अपने खुद के थ्योरम को अप्लाई किया हुआ है। तो मान लो कि जब भी दो Complex नंबर दोनों को मल्टीप्लाई करता हूं तो दोनों का मॉडुला क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, और आर्ग्यूमेंट क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। उसी तरीके से उसी तरीके से मान लो दो अपने पास Complex नंबर है, उन लोगों को मैं डिवाइड करता हूं तो दोनों के मॉडुलाई जो है ना वो क्या हो जाएगा, डिवाइड में आ जाएंगे और उन लोग के आर्ग्यूमेंट जो सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। सिंपल सी चीज है ये। अब इसने डी मोइवर्स थ्योरम ने क्या किया, डी मोइवर ने क्या किया कि मान लो कि अपने अपने पास z is equal to r into cos theta plus i sin theta हुआ है, तो z रेस टू n क्या होगा, ये कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा। N जाएगा पहले इसके पास, दूसरी बार जाएगा इसके पास, इसके बाद क्या होता है, इसको मैं यहाँ पर डायरेक्टली खुद से करके देखा ताकि आप लोग को समझ में आ जाए, ठीक है। आ, एक मिनट दोस्तों, ओके ओके, यहाँ पर क्या किया उसने मालूम है, देखो n को पहले तो बांट देंगे, बेसिक चीज अपने को पता है। उसके बाद क्या होगा, r एस टू एन मेरा वैसे ही रहेगा। यहाँ पर क्या होगा, ये n जो है ना सबसे पहले जाएगा n cos थीटा हो जाएगा, मतलब cos n थीटा हो जाएगा, और उसी के साथ साथ n जाएगा मेरे साइन के पास, तो sin n थीटा हो जाएगा। इस तरीके से उसने अपने थ्योरम को अप्लाई किया। अगर बेसिक एग्जांपल के साथ समझा तो यहाँ पर ध्यान दो, यहाँ पर जो है cos five theta plus i sin five theta, यहाँ पर आ जाएंगे तो यहाँ पे टू अपॉन थ्री कितना हो जाएगा, cos two by three theta plus i sine two by three two theta by three, ऐसे भी लिख सकते हैं आप, तो जैसा चाहे वैसे लिखो, लेकिन बस अंदर ले लेना उसको थीटा के बगल में। तो इस तरीके से आप लोग डी मोइवर्स थ्योरम को अप्लाई करके अपने बेसिक फंडों को क्लियर कर सकते हैं। अब बात करी जाए क्यूब रूट ऑफ यूनिटी की, तो one of the most important topic है इस चैप्टर का जो आप लोग को याद रखना है। क्यूब रूट ऑफ यूनिटी मतलब वन का क्यूब रूट, यूनिटी मतलब होता है वन और क्यूब मतलब होता है दोस्तों, क्यूब रूट मतलब आप लोग को तो पता ही है। अब जैसे कि बचपन में हमने पढ़ा था कि क्यूब रूट ऑफ वन जो, जो दोस्तों होता है वन ही होता है, लेकिन दोस्तों अगर सीधी बात करूं, जैसे कि स्क्वायर रूट जब किसी नंबर का निकालते, मान लो x square equal to one दिया हुआ है, तो स्क्वायर रूट निकालेंगे तो एक्स की वैल्यू दो मिलती है, एक माइनस वन और एक प्लस वन। उसी तरीके से यहाँ पर क्यूब रूट है तो क्यूब का जब रूट निकालेंगे तो कितना मिलेगा, क्यूब रूट के अंदर वन, तो आपको तीन वैल्यूज मिलनी चाहिए। स्क्वायर रूट में दो मिलता है तो क्यूब रूट में तीन मिलना चाहिए। हम लोग वन ही क्यों लेते हैं, तो यदि बात करूँ तो यहाँ पर तीन वैल्यूज मिलती है, जिसमें एक अपने को रियल मिलता है और दो अपने को मिलते हैं कॉम्प्लेक्स। उन लोग को देखते हैं यहाँ पर कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे निकालेंगे। तो मैंने ले लिया है, हमारे पास एक नंबर वन है, उसको यूनिटी बोलते हैं, x is the cube root of unity. तो इस तरीके से मैं इसको लिख सकता हूँ। मैं करूंगा एक्स क्यूब को वैसे रखूंगा, वन को यहाँ पे लूंगा, वन हो जाएगा इक्वल टू जीरो। तो वन को मैं वन का क्यूब भी लिख सकता हूँ, और यहाँ पे बेसिक फॉर्मूला मैं अप्लाई करूंगा जिसे हम लोग बोलते हैं a cube minus b cube, which is what, a minus b ए स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर प्लस ए बी यानी कि वन इंटू एक्स यानी कि एक्स हो जाएगा और वन का स्क्वायर यानी कि वन। इसको इक्वेट करूंगा जीरो के साथ तो x minus one equal to zero हो जाएगा और x square plus x plus one equal to भी क्या हो जाएगा जीरो। अब इसे आप लोग है ना इससे सॉल्व करने जाएंगे ना, फैक्टराइजेशन तो सॉल्व ही नहीं होगा। ये यहाँ पे रूट्स मिलने वाले अपने कॉम्प्लेक्स, तो ये क्या हो जाएगा x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c के टर्म में मिलने वाला है, ठीक है। फोर ए सी इधर प्लस माइनस होगा अपॉन में टू इंटू ए मिलने वाला, ठीक है। अब यहाँ पर ए और सी की वैल्यू अपन पुट करेंगे, सारी चीजें अपन यहाँ पर डालने वाले, तो ध्यान देना कैसे होने वाला है यहाँ पर। अब बहुत सिंपल होने वाला है, देखना। सबसे पहले एक्स एक बी की वैल्यू कितनी है वन, ए की वैल्यू भी वन है, सब जगह वन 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 डाल देता हूँ। अब ये वन वैसे रहने वाला minus one plus minus under root one का स्क्वायर होगा one, four into one into one होगा फोर, माइनस फोर अपॉन में टू वन ज़ा टू। अब इसे और अच्छे तरीके से सॉल्व किया जाए तो एक्स की वैल्यू मुझे क्या मिल जाएगी minus one plus minus under root minus three, क्या मिल जाएगा अपने को माइनस थ्री, अपॉन में क्या मिल जाएगा टू। अब रूट में नेगेटिव नंबर मतलब क्या बन गया वो कॉम्प्लेक्स नंबर, रूट में नेगेटिव यानी इसको बाहर लेंगे तो ये हो जाएगा minus one plus minus root three और नेगेटिव को बाहर लेंगे तो आई हो जाएगा इस तरीके से। तो एक्स की दो वैल्यू मिल गई यहाँ पर minus one plus root three i by two और एक्स की वैल्यू क्या मिल गई minus one minus root three i by two और यहाँ पर हम लोग को एक्स की एक और वैल्यू मिली थी वन। तो इस तरीके से एक्स की तीन वैल्यूज मिलती है, इसमें एक वैल्यू मिलता है रियल और दो मिलते हैं अपने को not real यानी कि कॉम्प्लेक्स नंबर मिलता है। इतना क्लियर हो गया। अब complex cube root of unity को पढ़ना है तो आप लोग को इसको कंसिडर करना पड़ेगा। लेट मान लेते हैं अपन एक वैल्यू को ओमेगा, इसको मैं पकड़ता हूं ओमेगा, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर मैं आप लोग को एक चीज समझाना चाहूंगा जो नेक्स्ट स्लाइड पर। तो अपन लेंगे तीन वैल्यू, तो एक्स, एक एक्स की वैल्यू लूंगा ओमेगा, उसको ओमेगा पकड़ लूंगा। अब मैं ओमेगा क्यों पकड़ रहा ताकि मैं एक, एक चीज रिलेशन बना सकूं, वो रिलेशन मैं आप लोग को समझाने वाला। ओमेगा देखो क्या होने वाला है, यहाँ पर ध्यान देना, ओमेगा होगा हम लोग को minus one plus root three i, एक वैल्यू को ओमेगा ले लेंगे दोनों में से किसी भी एक को, पहले वैल्यू को मैंने ओमेगा ले लिया, ठीक है। अब देखो क्या मिलेगा, अब मैं इसका ओमेगा का स्क्वायर लेता हूँ, जब स्क्वायर लूंगा तो क्या हो जाएगा minus one plus root three i का भी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। स्क्वायर होगा, इधर हो जाएगा फोर, यहाँ पर a, a plus b whole square का formula, a square plus two into a into b plus b का स्क्वायर। एक ये लिखो वन, सॉरी क्या है minus one minus one root three i और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा रूट थ्री आई, लिख दिया यहाँ तक। ओके आगे बढ़ते हैं, माइनस वन का स्क्वायर होगा वन, यहाँ पर हो जाएगा minus two root three i, तो देखो ये हो जाएगा one minus two root three i, यहाँ पर रूट थ्री का स्क्वायर थ्री आई का स्क्वायर माइनस वन, तो ये हो जाएगा plus three into minus one upon में four, three into minus one minus three, one minus three कितना हो जाएगा माइनस टू, तो यहाँ पे लिखता हूँ minus two minus two root three i upon में फोर। कॉमन निकालूंगा टू, यहाँ बचेगा माइनस वन, यहाँ बचेगा minus root three upon i में फोर, टू वन ज़ा टू टू ज़ा, यहाँ पर मुझे कितना मिल गया minus one minus root three i upon में टू, ये मिल गया मुझे ओमेगा स्क्वायर। तो आपने नोटिस किया अगर पहली वैल्यू को अगर मैं ओमेगा पकड़ता हूँ तो सेकंड वैल्यू क्या बन जाती है अपने आप ही ओमेगा स्क्वायर। उसी तरीके से अगर मैं ओमेगा दूसरी वाली वैल्यू को पकड़ता तो पहली वाली वैल्यू हो जाती है ओमेगा स्क्वायर। तो आपने कुछ नोटिस किया ये क्या है कि अपनी सेकंड वाली वैल्यू देखा आपने, और ये वाली वैल्यू को आपने ओमेगा पकड़ा था वो अपनी फर्स्ट वाली वैल्यू। तो आप लोग हमेशा नोटिस करना आप लोग को ऐसा ही पैटर्न मिलेगा, अगर पहली वाली वैल्यू का स्क्वायर लोगे तो आपको दूसरी मिलेगी। ये किसमें मिलता है क्यूब रूट ऑफ यूनिटी में। अब सिंपल तरीके से अगर मैं समझूं तो अगर मैं omega cube equal to one लेता हूं, मतलब कॉम्प्लेक्स क्यूब रूट के अंदर जो एक्स लिया है ना उसे ओमेगा कंसीडर करता हूं तो क्या मिलेगा। तो मैंने उसे क्या किया, इसको क्या कंसीडर किया, ओमेगा कंसीडर किया, किसको, ये इस चीज को। तो देखो यहाँ पर मैंने क्या किया, omega is the complex cube root of one यानी कि यूनिटी, तो ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन हो जाएगी। ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, सुपर इंपॉर्टेंट चीज। ओमेगा क्यूब कितना होता है वन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज। तो अब मैंने इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो क्या मिलेगा, ओमेगा माइनस वन और इस तरीके से रिलेशन बन जाएगा। लेकिन ओमेगा की वैल्यू वन नहीं हो सकती क्योंकि ओमेगा जो है कॉम्प्लेक्स क्यूब रूट है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ ओमेगा को मैंने क्या पकड़ा हुआ है, कॉम्प्लेक्स क्यूब रूट। तो ओमेगा एक तो क्या हो सकता है, इसमें से दो जो वैल्यू मिलेगी, एक तो वो ओमेगा होगा, दोनों में से किसी एक को ओमेगा लेंगे, दूसरा अपने आप ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा। तो कॉम्प्लेक्स क्यूब रूट बनेगा। तो यहाँ पर अपने को एक और रिलेशन मिल गया, one plus a omega square plus omega plus one equal to zero. और इसे सीधा करके लिखना चाहूं तो one plus omega plus omega square equal to zero. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है, ये रिलेशन और एक ये रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट। उसी तरीके से omega square equal to one upon omega, ये कैसे होगा, देखो सिंपल सी बात है, ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन है तो ओमेगा क्यूब को omega square multiply by omega भी लिख सकता हूँ, यानी ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन अपॉन ओमेगा हो जाएगी। तो मैंने क्या किया, ओमेगा को सिर्फ नीचे लिया। उसी तरीके से अगर ओमेगा को यहाँ पर रखते हैं तो ओमेगा क्या हो जाएगा, वन अपॉन ओमेगा स्क्वायर। तो ये इस तरीके से मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। अब ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन है तो ओमेगा के रेस्ट टू में थ्री एन लिखता है, इसका मतलब क्या, मान लो ओमेगा रेस टू नाइन लिखता हूँ, इसे मैं क्या लिखता हूँ, omega raise to three raise to three लिख सकता हूँ, और ओमेगा रेस टू थ्री की वैल्यू वन, वन का क्यूब कितना होता है वन। इस तरीके से आप लोग सारे रिलेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब ओमेगा रेस टू फोर इसे कैसे तोड़ूंगा, तो omega raise to three multiply by omega, ये होता है one, one multiply by omega, omega ही होने वाला। तो बाकी सारी चीजें एकदम सॉर्टेड फॉर्म में दी हुई, आप लोग आराम से इसको समझ सकते हो। जैसे ये एक रिलेशन मिल गया, मान लो कि ओमेगा रेस टू टेन दिया हुआ, इसे मैं कैसे लिखूंगा, इसे लिखूंगा omega raise to three multiply by three plus one, उसके हिसाब से स्प्लिट करूंगा और मुझे ये मिल जाएगा। तो बा, बाकी पैटर्न आपके सामने, आप लोग आराम से समझ सकते हो, कोई घाई नहीं, आराम से देख के समझ लेना। बाकी आपके सामने है, देख लो अच्छे तरीके से, कोई किसी में भी डाउट हो तो पूछ लेना। ये ओमेगा बार है, ओमेगा बार की वैल्यू याद रखना ओमेगा स्क्वायर होती है और ओमेगा बार का स्क्वायर की वैल्यू ओमेगा होती है। इसका मतलब क्या है, देखो ओमेगा की वैल्यू समझ लो हम लोग लेते हैं ओमेगा, ओमेगा बार को पहले समझ समझाता हूँ। ओमेगा क्या लिया अपन ने, minus one plus root three i upon में टू ली।
तो ओमेगा बार क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा minus one minus root three i upon में टू। और ओमेगा स्क्वायर अपन ने जो सॉल्व करके निकाला वो भी क्या था, minus one minus root three i upon में टू। तो सिंपल सी बात है, ओमेगा बार और ओमेगा स्क्वायर दोनों की वैल्यू क्या होती है, इक्वल। उसी तरीके से ओमेगा स्क्वायर का बार इक्वल टू क्या हो जाएगा, ओमेगा। जैसा आप लोग चाहे वैसे लिख सकते हैं। ये सारी चीजें यहाँ पर आप लोग को दी हुई है, ये समझ में आ गया। तो बस यही सारे पैटर्न आप लोग को समझना है। अगर कहीं पर भी डाउट रहेगा तो आप लोग क्या कर सकते हैं, मेरे साथ जुड़कर सारे डाउट इंस्टाग्राम पे क्लियर कर सकते हैं और जो भी होगा आप लोग आराम से सॉल्व कर सकते हैं। चलो फटाफट से भी क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और इन्हें सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। पहला क्वेश्चन है ओमेगा रेस टू 18। अब omega raise to 18, 18 is what multiple of 3, तो इसे मैं लिखूंगा ओमेगा रेस टू 18, इसे लिखूंगा omega raise to 3, raise to कितना हो जाएगा 6, 6 3 18, ये होता है 1, 1 raise to 6 is nothing but 1। इधर आते हैं तो इसे क्या लिखूंगा, omega raise to minus thirty को सबसे पहले मैं 1 upon omega raise to 30 लिखूंगा। अब ये भी क्या है, 3 का मल्टीपल है तो omega cube raise to 10 लिखूंगा और ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है 1, 1 रेस टू 10 कितना हो जाएगा 1, 1 अपॉन 1 कितना होता है 1। Omega raise to 21 same है दोस्तों, देखो यहाँ पर क्या लिखूंगा, ओमेगा रेस टू 21 को लिखूंगा omega raise to 3 raise to 7, ये हो जाएगा 1 रेस टू 7 यानी कि 1। बात करते हैं इसकी, तो ये भी सेम वैसे होने वाला 1 upon omega raise to 105। और 105 को अगर मैं तोड़ना चाहूँ तो ओमेगा क्यूब रेस टू कितना हो जाएगा 35। देख लो एक बार सही है क्या, ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है 1 1, तो 1 upon 1 raise to 35 and that is equals to 1 upon 1 और वही हमें 1 मिला। देखो सारी वैल्यू एकदम सॉर्टेड है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग को डेफिनेटली आने वाला है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की, तो if omega is complex cube root of unity show that j equal to 7। अब इसे करने के मल्टीपल वेरियस मेथड्स हैं। पहला स्टेप क्या होगा, आप लोग पहले तो सबसे पहले इसको सिंप्लीफाई, देखो इसको ये शो करना है। अब सबसे पहले बात, जहां पे ज्यादा टाइम है हम लोग वहीं से स्टार्ट करेंगे, यानी कि एलएचएस में ज्यादा टाइम है तो एलएचएस लिखता हूँ यहाँ पर। एलएचएस में क्या दिया हुआ है, 2 माइनस ओमेगा और 2 माइनस ओमेगा का स्क्वायर दिखा हुआ है। सही है यहाँ तक, कोई डाउट है यहाँ तक? नहीं ना, चलो ठीक है। सबसे पहला स्टेप 2 को 2 से मल्टी, देखो 2 multiply by 2 minus omega और यहाँ पर minus omega multiply by 2 minus omega का बेसिक चीज यही कर सकते हैं आप लोग। 2 से मल्टीप्लाई करोगे 4, 2 से मल्टीप्लाई करोगे ओमेगा, ओमेगा से मल्टीप्लाई करोगे 2 ओमेगा, माइनस माइनस ओमेगा का क्यूब। तो यहाँ तक ओमेगा क्यूब की वैल्यू 1 होती है, सबको पता है, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, देखो यहाँ पर 4 मेरा वैसे ही रहने वाला है, माइनस माइनस फोर ओमेगा हो जाएगा। ओके, कहीं कुछ छूट रहा है एक बार चेक कर लेते हैं फटाफट से। टू इंटू टू करेंगे तो कितना, टू टू ज़ा फोर, यहाँ पर हो जाएगा two omega, omega multiply by two, okay सही है यहाँ तक, ओके ये भी सही है। और यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर, सही है, सॉर्टेड है। हाँ यहाँ पर देखो अपन ने एक चीज मिस कर दी, क्या मिस की देखो यहाँ पर सिंपल सी चीज है, जैसे यहाँ पर देखो टू जाएगा इसके साथ, तो यहाँ पर ओमेगा स्क्वायर होने वाला है, तो ये चीज अपन ने मिस कर दी। देखा बेसिक चीज थी जो अपन ने मिस कर दी, सिंपल सी बात थी और आप लोग को मेरे हिसाब से क्लियर हो गया रहेगा। तो यहाँ पर क्या होने वाला है, यहाँ पर मिला अपने को, आ, देखो यहाँ पर क्या मिल गया।
सारी चीजें मिल गई। अब देखो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, फोर वैसे ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन होती है, तो मैं लिखता हूँ फोर, इन दोनों में टू कॉमन में टू को कॉमन निकालता हूँ। अगर टू को माइनस टू को मैं कॉमन निकालूं, माइनस टू को अगर कॉमन निकालूं, यहाँ बचेगा ओमेगा स्क्वायर, यहाँ बचेगा प्लस ओमेगा, और यहाँ पर मेरे पास कितना बच जाएगा, यहाँ पे मेरे पास बच जाएगा वन। ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन होती है। ये फोर और वन कितना हो जाएगा, five minus two into omega square plus omega. अब इसकी वैल्यू क्या लिखें, हम लोग को पता है, क्या पता है, one plus omega plus omega square की वैल्यू वन होती है। मैंने बोला था जीरो होती है, याद रखने बोला था मैंने आपको, होती कि नहीं होती है। हमारे पास यहाँ पर क्या ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर है, तो वन को मैं यहाँ पे भेज दूंगा तो ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन। डाल दो यहाँ पर तो five into minus two multiply by minus one, ये हो जाएगा five plus two that is equal to seven, which is equal to R H S, therefore verified या फिर देयरफॉर प्रूव्ड। आ गया, इस पे आ जाओ। इसे कैसे करेंगे, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को एक रिलेशन याद रखना जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। बेसिक रिलेशन ये है कि one plus omega plus omega square कितना होता है, जीरो होता है। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वन प्लस ओमेगा है, तो अगर वन प्लस ओमेगा को मैं यहाँ पर रखता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास क्या हो जाएगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर। इतना क्लियर हो गया। उसी तरीके से अगर मैं वन और ओमेगा स्क्वायर को यहाँ पर रखता हूँ तो क्या आ जाएगा, माइनस ओमेगा। बस यही दोनों वैल्यू को आपको एलएचएस में पुट करना है। तो एलएचएस में उठा लेता हूँ। एलएचएस मेरे पास क्या है, वन प्लस ओमेगा का क्यूब है, minus one plus omega square का क्यूब है। तो यहाँ तक कुछ तो भी देखते हैं, कुछ तो भी मैंने, मुझे लग रहा है कि गड़बड़ करा हुआ है। क्वेश्चन एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ रहेगा तो मैं इसको फटाफट से करेक्ट कर देता हूँ। क्वेश्चन कहाँ गया, वन पॉइंट फोर, कौन सा क्वेश्चन दोस्तों, question number third one. Third one में क्या है, यस सही है, कुछ भी गड़बड़ नहीं है, एकदम सॉर्टेड है। देखते हैं कुछ गड़बड़ होगा तो अपन करेक्ट कर लेंगे। जैसे यहाँ पर देखो वन प्लस ओमेगा की वैल्यू कितनी है, one plus omega, one plus omega, one plus omega ढूंढो फटाफट से कितना है, माइनस ओमेगा स्क्वायर, कोई गड़बड़ नहीं, यहाँ पर लिख लिया अपन ने। Minus one plus omega square की वैल्यू कितनी, वन प्लस ओमेगा स्क्वायर मेरे पास कितना है, माइनस ओमेगा का क्यूब हो जाएगा, ठीक है यहाँ तक। और ये क्यूब को भी ध्यान में रखो, वन प्लस ओमेगा कितना है, ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, सही यहाँ तक, ओके। अब अब यहाँ पर देखो ये माइनस नेगेटिव नंबर का, देखो यहाँ पर देखते हो टू, यहाँ पर क्या होने वाला है, बात को समझना। सबसे पहले नेगेटिव नंबर, नेगेटिव नंबर का क्यूब हमेशा नेगेटिव ही होता है, ओके। और यहाँ पे कितना मिल जाएगा, ओमेगा रेस टू सिक्स मिल जाएगा, ये समझ में आया। अब यहाँ पे नेगेटिव नंबर का क्यूब नेगेटिव, तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ पे ओमेगा क्यूब हो जाएगा। अब ध्यान देना, अगर मैं कोशिश करूं तो मैं इसे ऐसे लिखता हूँ, omega raise to three raise to two लिख सकता हूँ, और ये ओमेगा क्यूब को वैसे लिखता हूँ। अब ओमेगा क्यूब की वैल्यू कितनी होती है, वन, यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन का स्क्वायर और यहाँ पर आ जाएगा one, minus one into square करेंगे तो माइनस वन ही बचने वाला है, यहाँ पर हो जाएगा zero. And that is what we need to prove, यही था हमारा आर एच एस।
सिंपल था, तो बहुत सिंपल है क्वेश्चन, ये करना कोई दिक्कत नहीं है। इसको देख लो एक बार, three plus, three omega plus five omega square raise to six minus two plus six omega plus two omega square raise to three. इसे अपन अलग अलग तरीके से कर सकते हैं, लेकिन आप लोग जैसा चाहे वैसे करें। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है थ्री प्लस थ्री ओमेगा, तो मैं क्या करूँगा सबसे पहले यहाँ पर दोनों में कॉमन क्या है वो देखूँगा। उसी तरीके से two plus two omega square, इन दोनों में भी कुछ कॉमन आ रहा है, तो सेम रिलेशन पहले लिख लो, one plus omega plus omega square क्या होता है, जीरो होता है। इससे हमें दो रिलेशन मिलते हैं, तीन मिलते हैं एक्चुअली, लेकिन अपन दो ही लिखेंगे। पहला लिखूंगा वन प्लस ओमेगा, वो कितना हो जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर, और दूसरा लिखूंगा वन प्लस ओमेगा स्क्वायर, जिसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस ओमेगा। इतना समझ में आया? बस यहाँ पर वही करते हैं। सबसे पहले एल एच एस लेता हूँ, क्या लिखा हुआ है three plus three omega plus five omega square raise to six minus two into plus six omega plus two omega square raise to six raise to three. अगर आप एक्सपांशन में जाएंगे तो सब गड़बड़ कर देंगे, एक्सपांशन में मत घुसो, पहले अंदर अंदर सॉल्व करते हैं। इन दोनों में कॉमन क्या है थ्री, कॉमन निकालूंगा तो वन प्लस ओमेगा बच जाएगा, ठीक है। अब आप लोग ही गेस करो, वैसे ही जैसे इसमें अपन ने थ्री कॉमन निकाला उसमें से क्या कॉमन है, इसमें और इसमें टू कॉमन है, तो मैं दोनों में टू कॉमन निकालता हूँ। टू कॉमन निकालूंगा, यहाँ बचेगा वन, यहाँ बचेगा ओमेगा स्क्वायर, यहाँ सिक्स ओमेगा को मैंने साइड में कर दिया, ठीक है, रेज टू थ्री। अब आगे बढ़ते हैं, वन प्लस ओमेगा की वैल्यू कितनी, माइनस ओमेगा स्क्वायर, तो यहाँ लिखूंगा थ्री इंटू माइनस ओमेगा का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक सारी चीज़ें एकदम sorted. One plus omega square की वैल्यू कितनी है, माइनस ओमेगा, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा minus omega plus six omega का क्यूब लिख दूंगा। यहाँ पर क्या लिख दूंगा, क्यूब। सिंपल एकदम। अब टू से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा three omega square plus five omega square raise to six minus two into, यहाँ पर क्या हो जाएगा minus two omega plus six omega का क्यूब। सिंपल, सिंप्लीफाई करो, आंसर देखो क्या मिलता है। माइनस थ्री प्लस फाइव कितना हो जाएगा टू, टू ओमेगा का square raise to six minus minus two plus six कितना हो जाएगा फोर, तो फोर ओमेगा का रेस टू सिक्स। अब यहाँ पर देखो raise to three, sorry raise to क्या हो जाएगा यहाँ पर थ्री। अब यहाँ पर देखो टू, टू है, टू रेस टू सिक्स हो जाएगा, यहाँ पर क्या omega square raise to six हो जाएगा, फोर रेस टू थ्री हो जाएगा, और ओमेगा क्या हो जाएगा ओमेगा का क्यूब हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या करूंगा, देखो यहाँ पर, यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ इसको टू रेस टू सिक्स है, टू रेस टू सिक्स क्या हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा sixty, six two thirty two, thirty two sixty four, यहाँ पर सिक्सटी फोर हो जाएगा, ओमेगा रेस टू ट्वेल्व हो जाएगा, माइनस फोर रेस टू थ्री कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, ये ओमेगा क्यूब फिलहाल वैसे रखता हूँ। दोनों में क्या कॉमन है सिक्सटी फोर कॉमन है, निकालता हूँ सिक्सटी फोर कॉमन निकालता हूँ। यहाँ पर क्या हो जाएगा ओमेगा रेस टू ट्वेल्व है, आप लोग को पता है raise to twelve multiple of three है, इसे लिखूंगा omega cube raise to four यहाँ पर क्या बचेगा माइनस, यहाँ पर ओमेगा क्यूब बच जाएगा। आप सभी को पता है ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है वन, तो वन लिखते हैं यहाँ पर दोनों जगह पे। सिक्सटी फोर में वैसे रखता हूँ, यहाँ लिखता हूँ one raise to four minus one, तो यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज किया। Sixty four minus one raise to four is one, one minus one कितना हो जाएगा zero, and that is zero, that is equals to R H S. तो पहला मेन स्टेप जो था ना, आप लोग को इसमें इसमें थ्री निकालना था और इसमें और इसमें क्या निकालना था आप लोग को टू कॉमन निकालना था, बस वही से आप लोग का आंसर की शुरुआत हो जाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो a प्लस बी और यहाँ पर a omega plus b omega square और a omega square plus b omega दिया। देखो सबसे पहले अपने दिमाग में क्या आता है कि सर a इसके पास से, आ, सबसे पहले देखो इसके पास क्या है, ओमेगा ओमेगा वाले साथ में ले लेते हैं और क्या ओमेगा स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर वाले साथ में। चलो ट्राई करके देखते हैं, गड़बड़ हो तो फिर से स्टार्ट करेंगे। एल एच एस लेते हैं पहले तो। ए प्लस बी दिया हुआ है, a omega plus b omega square दिया हुआ है और a omega square plus b omega दिया हुआ है, ठीक है, ये एल एच एस में दिया हुआ है। आप सबसे पहले देखेंगे तो आप लोग के दिमाग में यही क्लिक होगा, सर इसके पास ओमेगा स्क्वायर है, इसके पास ओमेगा। ए प्लस बी को मैं सबसे पहले वैसे ही रखता हूँ, प्लस इसको और इसमें देखेंगे तो दोनों में क्या है, ए ओमेगा और बी ओमेगा को मैं साथ में ले लेता हूँ। इसी तरीके से इसमें और इसमें कॉमन देखूंगा तो क्या ओमेगा स्क्वायर कॉमन है, तो ए ओमेगा स्क्वायर और बी ओमेगा स्क्वायर को मैं साथ में ले लेता हूँ। अब देखो यहाँ पर ये कुछ तो भी मिल रहा है लेकिन कुछ समझ भी नहीं रहा करे क्या इसके बाद, तो ये सबसे कंफ्यूजिंग स्टेप हो जाता है, इसके बाद बच्चे रुक जाते हैं, इसके बाद सॉल्व नहीं कर पाते। लेकिन बेसिक स्टेप्स में बताऊं, देखो यहाँ पर ए, ए ओमेगा और साथ में ए ओमेगा स्क्वायर, इनको साथ में ले लो, साथ में लिया। उसी तरीके से बी, बी ओमेगा, इसको लिया अपन ने बी ओमेगा और लास्ट में बी ओमेगा स्क्वायर को अपन साथ में ले, ले लिया। इसमें कॉमन क्या है, ए ए बाहर आएगा, यहाँ बचेगा one plus omega plus omega square. इसमें कॉमन आएगा b one plus omega plus omega square, and we already know कि one plus omega plus omega square होता है जीरो, यहाँ पर आएगा जीरो, यहाँ पर भी आएगा जीरो, और anything multiply by zero is what zero, zero plus zero is what zero, that is equal to R H S. तो इस तरीके से ये भी एक सिंपल क्वेश्चन था जो सॉल्व हो जाता है। एक और क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, ये भी सेम टाइप का क्वेश्चन होने वाला है। यहाँ पर देखेंगे तो ये भी सेम ही टाइप का क्वेश्चन बनता है। अब सबसे पहला आप लोग क्या सोचेंगे, सर इसको एक्सपांड कर लेते हैं, चलो एक्सपांशन ही ले लेते हैं, लेकिन पहले एल एच एस तो देख लो। यहाँ पर क्या है, A plus B whole square, क्या लिखा हुआ है, A plus B whole square. यहाँ पर क्या है, A omega plus B omega square का whole square plus A omega square plus B omega इसका होल स्क्वायर। देखो सेम क्वेश्चन है, बस स्क्वायर देते हुए आंसर हमें कितना चाहिए, सिक्स ए बी चाहिए, आसानी से मिलेगा, देखते कैसे होगा। यहाँ देखेंगे तो A square plus two A B plus B square मिलेगा। यहाँ देखेंगे तो A square omega plus two into omega, sorry two into A into B, तो ए इंटू बी मतलब A omega into B omega square है यहाँ पर, और लास्ट में मिलेगा बी ओमेगा का होल स्क्वायर।
बी ओमेगा स्क्वायर का होल स्क्वायर, गड़बड़ मत करना दोस्तों, बी ओमेगा का स्क्वायर है। लास्ट टर्म ये वाले टर्म का स्क्वायर, तो यहाँ मिलेगा ए का स्क्वायर यानी ए ओमेगा स्क्वायर का स्क्वायर। उसके बाद क्या मिलेगा, उसी के साथ मिलेगा two into A into B यानी A omega square B omega, और लास्ट में मिलेगा बी ओमेगा का स्क्वायर। मिल गया, सारे टर्म आपके सामने हैं। अब चलो कोशिश करते हैं कैसे सॉल्व किया जाए। पहले टर्म को वैसे रखता हूँ A square, two A B, B square वैसे रखता हूँ। अब देखो ए स्क्वायर को सबसे पहले सारी चीज़ों को मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, तो ये ए स्क्वायर ओमेगा हो जाएगा, two into A into B हो जाएगा, और ओमेगा इंटू ओमेगा स्क्वायर क्या हो जाएगा, ओमेगा का क्यूब हो जाएगा। ये हो गया। इसके बाद नीचे आते ही यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ बी स्क्वायर, ये हो जाएगा omega raise to four. Simple है यहाँ तक। देखो मैंने क्या किया, बस स्क्वायर का स्क्वायर कर दिया। यहाँ देखूंगा तो यहाँ हो जाएगा A into omega raise to four हो जाएगा। यहाँ देखूंगा तो देखो two into A into B है, again two into A into B, यहाँ पर क्या हो जाएगा ओमेगा का क्यूब हो जाएगा। और फाइनली यहाँ पर मुझे मिलेगा, देखो यहाँ पर बी का स्क्वायर एंड ओमेगा का स्क्वायर मिल जाएगा। अभी जैसे पहले क्वेश्चन में किया वैसे ही करो। ये देखो यहाँ पर कहाँ कहाँ पर अपन ने एक कुछ तो मिस्टेक करी उसको देख लेते हैं। ये ए स्क्वायर होने वाला है, इसको गड़बड़ मत करिए। देखो ए स्क्वायर होने वाला, और कुछ छूट गया क्या एक बार देख लेते हैं, नहीं बी स्क्वायर बराबर है, सब कुछ सही है। ओके, अब देखो क्या क्या कॉमन निकाल सकते हैं। ये देखा जाए तो इसमें, इसमें और एक और टर्म इसमें मैं ए स्क्वायर को कॉमन निकाल सकता हूँ। ए स्क्वायर को अगर मैं कॉमन निकालूं, यहाँ बचेगा वन, यहाँ बचेगा ओमेगा, और यहाँ बचेगा मेरे पास ओमेगा रेस टू फोर। तो ये ओमेगा रेस टू फोर ही बचेगा पक्का, एक बार चेक कर लो। स्क्वायर का स्क्वायर परफेक्ट, यही बचने वाला। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखो, ये देखो यहाँ पर देखेंगे तो ये टू ए बी मेरा वैसे ही रहेगा, और इसमें भी क्या टू ए बी कॉमन है, टू ए बी को मैं कॉमन निकालता हूँ, तो टू ए बी को कॉमन निकाला, यहाँ बचा वन, यहाँ बचा ओमेगा का क्यूब, और इसमें से भी टू ए बी को मैंने देखो इसमें, इसमें और इसमें तीनों में टू ए बी को मैंने कॉमन निकाला, तो यहाँ पर भी क्या मिल जाएगा मुझे, ओमेगा का क्यूब मिल जाएगा। अब क्या बच गया, देखो बी स्क्वायर टर्म बचे, तो ये एक टर्म है, ये एक टर्म है, और यहाँ पे ये एक टर्म है। इसमें क्या कॉमन है, बी स्क्वायर कॉमन, तो बी स्क्वायर को मैं कॉमन निकालता हूँ, तो बी स्क्वायर कॉमन निकलेगा, यहाँ पर क्या बचेगा देखते हैं, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। यहाँ पर मेरे पास क्या कॉमन निकल गया, बी स्क्वायर। अगर बी स्क्वायर को अगर मैं कॉमन निकालता हूँ तो यहाँ पर बचेगा मेरे पास वन, यहाँ जाता हूँ यहाँ पर बचेगा बी स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर, मतलब ओमेगा रेस टू फोर बचेगा, और यहाँ पर ओमेगा स्क्वायर, तो पहले ओमेगा स्क्वायर फिर यहाँ पर ओमेगा रेस टू फोर लिखता हूँ। ठीक है, यहाँ तक हो गया, सिंपल सॉर्टेड फॉर्म में आगे सारी चीजें। अब देखो क्या बचा हुआ है, अब बस आपका आंसर आपके सामने है। जैसे कि यहाँ पर देख लो, ए स्क्वायर मेरा वैसे ही रहेगा, वन में ऐसे रखता हूँ। यहाँ पर एक चीज शायद आपने मिस करी, उसको चेक करते हैं। देखो यहाँ पर कोई चीज मिस करी जैसे मुझे लग रहा है, चलो देखते हैं कौन सी चीज, इस टर्म पे देखते हैं, इस टर्म पे देखते हैं। ये टर्म यहाँ पर है, हाँ यहाँ पर आपने एक चीज मिस कर दी। देखो क्या मिस किया, A plus B whole square था, तो यहाँ पर जब A plus B whole square लेंगे तो ए स्क्वायर भी होगा और ओमेगा स्क्वायर भी होगा। अगर नहीं समझ में आया तो देखो मैं यहाँ पर के बताता हूँ, यहाँ पर ध्यान दो, क्योंकि छोटी छोटी चीजों से अपना गड़बड़ है ना, सही किया जा सकता है। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो ए ओमेगा का होल स्क्वायर होने वाला होने वाला है, तो ए का भी स्क्वायर होगा और ओमेगा का भी स्क्वायर होगा। जब इसमें से ए स्क्वायर निकालूंगा तो यहाँ पर क्या बचेगा मेरे पास, ओमेगा स्क्वायर। चलो बाकी सब चीजें सॉर्टेड है। ओके, अब देखो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर वन वैसे ही ओमेगा स्क्वायर वैसे ही ओमेगा रेस टू फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ? तो ओमेगा रेस टू फोर को मैं लिख सकता हूँ omega cube multiply by omega. Omega cube कितना होता है? वन इंटू ओमेगा, यानी कि ओमेगा रेस टू फोर कितना होगा? ओमेगा। तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं ओमेगा लिख देता हूँ, two into A into B वैसे रखता हूँ, वन में वैसे रखता हूँ। ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है वन, यहाँ पर भी वन। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जाते हैं, बी स्क्वायर, यहाँ पर क्या बचेगा? One plus omega square plus omega बच जाएगा। अब you know कि one plus omega plus omega square की वैल्यू होती है जीरो, तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो, तो ये दोनों टर्म गायब, और one plus one plus one कितना हो जाएगा? Three. A square into zero, two into A into B into three, और यहाँ पे बी स्क्वायर इंटू जीरो मिल जाएगा। ठीक है, अब कुछ चीजें आप लोग को मेंशन करनी पड़ेगी, जैसे आप जब ओमेगा क्यूब मेंशन करते हो तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है वन। जब आप लोग मेंशन करते हैं one plus omega plus omega square तो यहाँ पर रीजन लिखना पड़ेगा one plus omega plus omega square की वैल्यू कितनी होती है? जीरो। और जब आप मेंशन करते हो omega raise to four one होता है, ओमेगा होता है, तो ये सारी चीजें आप लोग को यहाँ पर रीजन में डॉट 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 मार के मेंशन करनी पड़ती है। कर दिया अपन ने सारी चीजें मेंशन, अब करो आंसर को निकाल लेते हैं। ये हो जाएगा zero plus two three six A B और प्लस जीरो, यानी कि आंसर आ गया सिक्स ए बी, वही हमारा क्या है आर एच एस एंड इस तरीके से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया और होप इसमें आप लोग कोई डाउट कोई दिक्कत नहीं होगी और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए ये क्वेश्चन की भी बात करें, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्या बोला, if omega is the complex cube root of unity, find the value of this. इसकी वैल्यू क्या होगी? बहुत सिंपल है। सबसे पहले वन अपॉन ओमेगा, इसकी वैल्यू क्या होती है वो चेक करता है। तो अपने को पता है कि ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है वन, ये सबको पता है। इसका मतलब क्या हो गया, ओमेगा इंटू ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा वन, ये भी बात चलेगा, यानी कि ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू होती है वन अपॉन ओमेगा, ये सबको पता है। तो देयरफॉर मैं लिख सकता हूं omega plus one upon omega is nothing but omega plus omega square. तो ये रीजन आप लोग साइड में लिख सकते हो, जो मैंने यहाँ पर बताया हुआ है ना, ये रीजन आप लोग ना साइड में डॉट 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 मार के लिख सकते हो। चलो एकदम ओके। अब ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर क्या होता है, तो पता है अपने को one plus omega plus omega square ये होता है जीरो, तो ये क्या हो जाएगा, ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी माइनस वन। तो ये आप लोग यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, that is equals to minus one. एक तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि ओमेगा को ओमेगा से मल्टीप्लाई कर दो, तो ओमेगा से को ये एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका ये देखो, मल्टीप्लाई करूंगा तो omega square plus one upon omega हो जाएगा। सिंपल है। अब आप लोगों को पता है ओमेगा स्क्वायर प्लस वन क्या होगा, माइनस ओमेगा। ऊपर लिखता हूँ माइनस ओमेगा, नीचे लिखता हूँ ओमेगा, ये कैंसिल, कितना मिल जाएगा मुझे माइनस वन। देखो सेम आंसर मिला। तो दो तरीके से कर सकते हैं, ये हो गया मेथड टू और ये पहला ऊपर वाला था मेथड वन। तो दो तरीके से एक क्वेश्चन को किया जा सकता है दोस्तों, टेंशन लेने का नहीं, आराम से कर डालने का। इसकी बात की जाए तो इसको भी सेम, हमें पता है one plus omega plus omega square की वैल्यू होती है जीरो, यानी कि वन प्लस ओमेगा स्क्वायर क्या हो जाएगा, माइनस ओमेगा। यहाँ पर आते हैं तो वन प्लस ओमेगा स्क्वायर का क्यूब क्या हो जाएगा, माइनस ओमेगा क्यूब। अब नेगेटिव नंबर है क्यूब तो नेगेटिव ही होता है, यहाँ पर लिखते हैं माइनस ओमेगा क्यूब, और ओमेगा क्यूब की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, तो आंसर कितना आ जाएगा, माइनस वन। ये हो जाएगा वन प्लस ओमेगा स्क्वायर का क्यूब की वैल्यू।
इजी था तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था, बहुत इजीली सोल्यूशन मिल गया। अब इस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है। सारी वैल्यूज को क्या करके पुट करो, लेकिन रुको जरा, पहले मान लो क्वेश्चन लिख लिया तो वन प्लस ओमेगा वैसे ही रखो, चेंज मत करो। वन प्लस ओमेगा स्क्वायर भी वैसे ही रखो। One plus omega raise to four आप लोगों को पता है ओमेगा होता है, और one plus omega raise to eight कितना होता है, ओमेगा स्क्वायर। कैसे, चलो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ। जैसे कि ओमेगा रेस टू फोर को मैं लिख सकता हूँ omega cube multiply by omega that is equals to omega, omega cube की वैल्यू वन होती है। ये पहला हो गया। उसी तरीके से ओमेगा रेस टू एट, इसे कैसे लिख सकते हो, देखो यहाँ पर ओमेगा क्यूब, ठीक है, देखो इसको ऐसे नहीं लिख, हाँ चलो ऐसे लिखता हूँ, multiply by omega cube multiply by omega square, ये दो हो जाएगा one multiply by one multiply by omega square that is equals to omega square. तो ये रीजन आप लोग यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, डॉट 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 मार के बस पुट कर दो, तो ये क्या हो जाएगा one plus omega, one plus omega square. अब देखो जब सेम को सेम से मल्टीप्लाई करते तो होल स्क्वायर हो जाता है, और यहाँ पर भी सेम को सेम से मल्टीप्लाई करेंगे तो होल स्क्वायर, ये दोनों मल्टीप्लाई का होल स्क्वायर, ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे होल स्क्वायर। अब सभी को पता है वन प्लस ओमेगा की वैल्यू होती है omega square with negative sign, ये हो जाएगा माइनस ओमेगा का स्क्वायर का स्क्वायर। यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पर क्या वन प्लस ओमेगा क्या होता है माइनस ओमेगा और इसका स्क्वायर हो जाएगा, नेगेटिव नंबर का स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा ओमेगा रेस टू फोर, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा सारे रीजन को, जैसे यहाँ पर मेंशन करेगा हम लोग क्या मेंशन करेंगे, one plus omega plus omega square की वैल्यू जीरो होती है, ये मेंशन कर देना, ये मेंशन करेंगे इसकी वजह से ये आ गया। अब क्या होगा, अब देखो यहाँ पर ये हो जाएगा ओमेगा रेस टू सिक्स लिख सकते हैं, या फिर आप लोग है ना ओमेगा रेस टू फोर को तोड़िए, omega cube multiply by omega into omega square, यानी क्या हो जाएगा omega cube multiply by omega cube. अब सभी को पता है ओमेगा क्यूब कितना होता है, one multiply by one and that is your answer. तो इसका आंसर कितना हो जाएगा वन। तो इसमें कि कोई भी क्वेश्चन आए तो आप लोग आराम से डील कर सकते हैं, पक्का डील कर सकते हैं। तो ये था आप लोगों को क्वेश्चन नंबर थ्री। अब आगे के क्वेश्चन मैंने नेक्स्ट स्लाइड में रखी है, अलग से प्रिपेयर करके रखी, तो उसको मैं अभी प्ले, प्ले करवा देता हूँ, मतलब उसे अभी चला देता हूँ, उसमें अपन फटाफट से इसको समझ लेंगे। तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया, इसमें कोई डाउट है नहीं तो फटाफट से इन क्वेश्चन को नोट करो, और जहां पर भी डाउट होगा फटाफट से कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, या इंस्टाग्राम पे स्क्रीनशॉट अपलोड करते, मतलब मेरे साथ मेरे को शेयर कर देना, मैं आपके डाउट को वहाँ पर क्लियर कर दूंगा। तो भी सारे क्वेश्चन आप लोग क्लियर हो गए रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे वाले क्वेश्चन। चलो फटाफट से क्वेश्चन नंबर थ्री को कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट करने के बाद क्वेश्चन नंबर फोर पर बढ़ते हैं। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, alpha and beta are the complex cube root of unity, show that, हमें ये शो करना है कि alpha square plus beta square plus alpha dot beta की वैल्यू जीरो होती है। सबसे पहले बात तो ये आप लोगों को ये पता होना चाहिए क्यूब रूट ऑफ यूनिटी क्या क्या आता है। तो आपने cube root of unity find out करना देखा, तीन वैल्यूज मिल रही थी, पहला मिल रहा था वन, दूसरा मिल रहा था minus one plus root three i upon में टू, और दूसरा मिल रहा था minus one minus root three i upon में टू। इस तरीके तीन रूट्स मिल रहे थे। लेकिन जहां पर हमें किसकी बात करनी है, कॉम्प्लेक्स क्यूब रूट, तो अल्फा जो होगा, जो अल्फा जो होगा वो क्या होगा हमारा कॉम्प्लेक्स वाला वैल्यू, मतलब minus one plus root three i या फिर आई रूट थ्री अपॉन में टू, और बीटा हो जाएगा minus one minus i root three upon में टू। कॉम्प्लेक्स वाले रूट्स लेने हैं, रियल वाले रूट्स नहीं लेने, ये समझ में आया। अब बात करते हैं आगे, हमें फाइंड क्या करना है, alpha square plus beta square और अल्फा डॉट बीटा, इसकी वैल्यूज हम लोग को निकालनी है। तो बहुत सिंपल होता है, लेकिन सबसे पहले आप लोग को एक और चीज मैं बता दूं, जब भी ऐसा दे रहेगा तो सबसे पहले alpha plus beta and alpha dot beta निकालें। तो अल्फा प्लस बीटा कुछ इस तरीके से आएगा, दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ मिलेगा minus one i plus sorry minus one plus i root three और यहाँ पर अपॉन में टू मिलेगा। इसको ऐड करना है minus one minus i root three upon में टू के साथ। जब ऐड करेंगे तो बेस सेम होगा, बेस को लिखूंगा मैं एक बार, तो बेस को लिखा मैंने एक बार minus one plus i root three और यहाँ पर क्या minus one minus i root three कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। ये कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस टू, और माइनस टू अपॉन टू कुछ इस तरीके से हमें मिल जाएगा। माइनस टू अपॉन टू कितना हो जाएगा, टू टू कैंसिल, बचेगा हमारे पास सिर्फ और सिर्फ माइनस वन। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू यहाँ पर हमें मिलती है माइनस वन। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा alpha plus beta equal to what minus one. तो ये था आप लोग का अल्फा प्लस बीटा। जैसे आपने अल्फा प्लस बीटा निकाला, सिमिलरली आप लोग को अल्फा डॉट बीटा भी निकालना लेना चाहिए, क्योंकि ये सारे वैल्यूज आप लोग काम आने वाली है। अल्फा प्लस डॉट बीटा कैसे निकालेंगे, बहुत सिंपल है, minus one plus root three i upon में two multiply by minus one plus minus i root three upon में टू। बेस सेम है, अब देखो दोस्तों एडिशन नहीं है तो आप लोग पता चला बेस सेम है तो एक बार लिख दिया, मल्टीप्लीकेशन में बेस भी मल्टीप्लाई होता है और ऊपर भी मल्टीप्लाई होता है, तो एक बार लिखने की गलती मत करना, बेस में लिखो आप लोग फोर, टू टू जा फोर, यहाँ पे आएगा minus one plus i root three और यहाँ पर minus one minus i root three. अगर मैं माइनस वन को ए पकड़ता हूँ और आई रूट थ्री को बी पकड़ता हूँ तो यहाँ पर ए प्लस बी और ए माइनस बी बन रहा है, that is nothing but a square minus b square. ये याद रखना आप लोग को, ए स्क्वायर यानी माइनस वन का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी किसका स्क्वायर, आई रूट थ्री का स्क्वायर। माइनस वन का स्क्वायर होता है वन और आई का स्क्वायर होगा आई स्क्वायर और नीचे कितना फोर, सारी चीजें सिंपल वही one minus i square root three का हो जाएगा थ्री अपॉन में फोर। अब सभी को पता है आई स्क्वायर की वैल्यू जो होती है वो माइनस वन होती है, सिंपली यहाँ डालेंगे माइनस वन माइनस वन बच्चों क्या हो जाएगा प्लस वन, राइट। तो यहाँ पर मुझे मिलेगा माइनस प्लस थ्री अपॉन में कितना मिल जाएगा मुझे फोर मिल जाएगा, ठीक है। इस तरीके से मुझे यहाँ पर क्या मिल जाएगा वन प्लस थ्री अपॉन में four, nothing but four upon four that is equals to one. तो इस तरीके से मुझे अल्फा डॉट बीटा की वैल्यू मिल जाती है। तो मेरे हिसाब से अल्फा डॉट बीटा आप लोग को निकालने बहुत ईजीली आ जाएगा। बात करते हैं अब हम लोग क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है। तो क्वेश्चन में हमें निकालना है alpha square plus beta square plus alpha dot beta, ये वैल्यू निकालनी है और इसकी वैल्यू हम लोग को बतानी वो क्या होगी जीरो। तो अपन एलएचएस के साथ स्टार्ट करते हैं। एलएचएस में दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, alpha square प्लस बीटा का square plus alpha dot beta दिया हुआ है। इस पे, इसके ऊपर गौर करना। अब मैं आप लोग कुछ बताना चाहता हूँ, उसके ऊपर भी गौर करना, बहुत ही अच्छी चीज बताऊंगा जो आप लोग को हमेशा ध्यान में रखिए, और आपने शायद इसको पहले भी किया हुआ लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ। क्या करना है हमें, इसको सिंप्लीफाई करना है। मेरे पास alpha plus beta, alpha square plus beta square का कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन उसे हम लोग बनाएंगे। देखो यहाँ पर सिंपल सी बात है, अगर a plus b whole square होता है तो उसे मैं क्या लिख सकता हूँ, a square plus two, two a b plus b square. अब क्या करो मालूम है, टू ए बी को यहाँ पे भेज दो, a plus b whole square plus two a b यहाँ पे आएगा तो माइनस टू बी हो जाएगा, और यहाँ पे बच जाएगा a square plus b square बच जाएगा। ये आप लोगों को समझ में आया यहाँ तक? ये क्लियर है तो बस ये भी एकदम क्लियर है। अब देखो ए स्क्वायर की जगह पुट करो अल्फा, अल्फा बी की जगह पुट करो बीटा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. तो बस यही आप लोग को यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देना। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ बन जाएगा ए प्लस बी मतलब अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. ये आपने यहाँ पर पुट किया, इसकी वैल्यू है, और ये अल्फा डॉट बीटा आपने वैसे रखा। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप आप सभी को पता है, आपके पास सारी वैल्यू से पुट करना है, लेकिन रुक जाओ जरा, थोड़ा सा एक स्टेप और ले लो। अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर वैसे रखो, minus two alpha beta plus alpha beta कितना होगा, माइनस अल्फा बीटा, यहाँ पर इस तरीके से लिख देना। पहले इसको डालेंगे, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हमारे पास कितनी है, minus one, and alpha dot beta की वैल्यू कितनी है हमारे पास वन, तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, इस तरीके से माइनस वन का स्क्वायर होगा वन माइनस वन कितना हो जाएगा जीरो। इस तरीके से हम लोग को एल एच एस मिल गया and that is equals to R H S, और हम लोगों ने क्या प्रूफ कर दिया, ये प्रूफ कर दिया, यानी अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा का square plus two alpha beta की वैल्यू अपन ने जीरो प्रूफ कर दी। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारे वैल्यूज को निकाल सकते हैं, और बहुत सिंपल होता है इस क्वेश्चन के साथ डील करना। बात करता हूँ सेकंड क्वेश्चन की, तो उसके ऊपर भी अगर आप लोग ध्यान देंगे तो वो भी सिमिलर काइंड का क्वेश्चन है, लेकिन इसमें ही बच्चे थोड़े से कंफ्यूजन हो जाता है। स्टेप नंबर वन, आप लोग को हमेशा alpha plus beta and alpha dot beta निकाल के रखना है जब भी आप लोग को complex cube root of unity की बात चलेगी। अल्फा जो होगा वो होगा minus one plus i root three upon में टू, और बीटा जो होगा minus one minus i root three upon में टू होगा। इसके ऊपर ध्यान देते हैं फटाफट से एल एच एस को मैं लिखता हूँ। एल एच एस क्या है मेरे पास, alpha raise to four plus beta raise to four alpha raise to minus one beta raise to minus. अब रेज टू माइनस वन का मतलब होता है वन अपॉन, तो इसको मैं लिख दूंगा वन अपॉन, और यहाँ पर लिखता हूँ alpha raise to four plus beta raise to four, और ये हो जाएगा one upon alpha dot beta हो जाएगा। अब इसे कैसे करेंगे, तो इसको भी मैं यहाँ पर आप लोग को समझाता हूँ, ध्यान देना, बहुत समझ, बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को क्लियर होने वाला। Alpha raise to four plus beta raise to four को मैं कैसे सॉल्व करूँ, थोड़ा लेंथी जरूर होगा लेकिन स्टेप्स बहुत ईजी होंगे। देखो यहाँ पर समझाता हूँ, समझ लो मेरे पास है a plus b whole square है, तो उसे मैं क्या लिख सकता हूँ, ध्यान देना, उसे मैं लिख सकता हूँ a square plus two a b plus b square लिख सकता हूँ।
इतना क्लियर हो गया। उसी तरीके से मान लो कि मेरे पास है A square plus B square का स्क्वायर है, तो इसे क्या लिखूंगा, ए स्क्वायर का square plus two into A square B square plus B square का स्क्वायर। समझ में आ गया? बस फॉर्मूले को एक नए नेक्स्ट लेवल पर लेकर गया हूं। तो ये हो जाएगा ए रेस टू फोर और ये हो जाएगा, ये हो जाएगा बी रेस टू फोर और ये plus two A square B square को वैसे ही रख सकते हैं अपन, ए स्क्वायर बी स्क्वायर। अब यहाँ पर देखना, अब ये सारी चीजें बहुत ही सिंपल बैठती है, इस सारी चीजों को आप लोग को सॉल्व करने आने वाला। अगर मैं इसको यहाँ पर खींच लूं तो क्या बन जाएगा, A square plus B square का स्क्वायर, ये हो जाएगा minus two alpha A square उसके बाद बी स्क्वायर और यहाँ पर A raise to four plus B raise to four की जगह पे अपन ये लिख सकते हैं। अब लेकिन एक और चीज मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, जैसे यहाँ पर ध्यान दो, बहुत ही सिंपल सी चीज है। अगर ए स्क्वायर बी स्क्वायर है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, two into A into B भी लिख सकता हूँ, लेकिन उसका स्क्वायर लिखना इंपॉर्टेंट बन जाएगा। तो बस आप लोग को यही चीज को यहाँ पर रिप्लेस करने दो, कैसे बनेगा, one upon alpha dot beta को थोड़ा दूर लिख दो और बाकी सारी वैल्यू को यहाँ पर लिखेंगे। क्या क्या आएगा यहाँ पर, A square plus B square का स्क्वायर बन जाएगा और इसी के साथ साथ यहाँ पे क्या बचेगा, माइनस टू ए अल्फा, मतलब अब यहाँ पर ए बी तो है नहीं, तो अपने को ए और बी को रिप्लेस करना पड़ेगा किसके साथ, अल्फा एंड बीटा के साथ। तो बस यहाँ पर अल्फा एंड बीटा डाल दो, यहाँ डालो अल्फा, यहाँ डाल दो बीटा, और यहाँ पर क्या आ जाएगा टू अल्फा डॉट बीटा, और यहाँ पर क्या है स्क्वायर है तो उसका स्क्वायर डाल दो। इतना सिंपल था। और लास्ट में क्या है प्लस अल्फा बीटा वैसे। अब हमारे पास ये अल्फा डॉट बीटा की वैल्यू, ये अल्फा डॉट बीटा की वैल्यू है, लेकिन हमारे पास अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर नहीं, तो ब्रैकेट के अंदर जो स्क्वायर है उसको भी देख लेते हैं। तो पहला चीज अपन ने ये पुट कर लिया। अब सेकंड चीज यहाँ पर ध्यान दो, अपन क्या पुट करने वाला है। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दो, हमारे पास क्या है, A square plus B square है, लेकिन देखो इसको अपन ने पहले भी यहाँ पे सॉल्व किया हुआ है। Alpha square plus beta square क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. तो यहाँ पर वही लिखना है, यहाँ पर क्या लिखूंगा, alpha square plus beta square क्या होगा, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. बस इस चीज को इस ब्रैकेट में डालना है, मतलब क्या, ये बड़ा ब्रैकेट कर दो, स्क्वायर को ऊपर लिख दो और यहाँ पे पुट कर दो अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. ये आगे सिर्फ ब्रैकेट के अंदर जो टर्म है उनकी वैल्यू है, बाकी बाहर किसी को कुछ भी नहीं करना है, उसको वैसे ही रख दो। अब फाइनल स्टेप होने वाला आप लोग को सारी की सारी वैल्यूज को पुट करना। तो देखते हैं अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, फटाफट देखते हैं। अल्फा प्लस बीटा हमारे पास कितना है, माइनस वन। यहाँ पर डालूंगा सबसे पहले माइनस वन का square, two into alpha dot beta की वैल्यू कितनी है मेरे पास, वन है, तो यहाँ पर मैं डाल दूंगा वन। चलो डाल देते, देखते क्या होगा। उसका square minus two into alpha dot beta की वैल्यू अगेन कितने हमारे पास, वन, वन का स्क्वायर, और यहाँ पर भी कितना हो जाएगा वन। डाल दिया, सब कुछ सॉर्टेड है। माइनस वन का स्क्वायर होगा one, minus two into one हो जाएगा यहाँ पर स्क्वायर, टू वन का स्क्वायर टू, यहाँ पर टू इंटू वन मिल जाएगा और वन अपन वन वन होने वाला है। वन माइनस टू कितना होगा दोस्तों, वन माइनस टू हो जाएगा माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर मिलेगा मुझे वन, तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली वन लिख देता हूँ और यहाँ पे मिलेगा माइनस टू प्लस वन।
अब वन वन टू हो जाएगा, टू माइनस टू कितना हो जाएगा जीरो। देयरफॉर अपन ने ये वाली वैल्यू को भी यहाँ पर प्रूव कर दिया। तो कुछ फॉर्मूले जो आप लोग को पता होना चाहिए, जो मैंने यहाँ पर डिराइव करके बताया है, और यहाँ पर जो फॉर्मूला डिराइव करके बताया वो आपको डिराइव करने आता है, डरने का नहीं, सिंपली सॉल्व करने का। तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग ऐसे क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन के साथ डील कर सकते हो। लास्ट में आप लोग को ये स्टेटमेंट वापस से उठा के नीचे लिख देना और आपको आपका सोल्यूशन मिल जाएगा। क्लियर हो गया क्वेश्चन? चलो बहुत सही है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देते हैं। अब यहाँ पर ध्यान दो, ये थोड़ा सा अच्छा जबरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन में दोस्तों सबसे ज्यादा कंफ्यूजन बच्चों को क्रिएट होता है और क्या करना है, क्या स्टेप होगा, किस तरीके से सॉल्व करना है, वो रह जाता है। सबसे पहले क्वेश्चन पे ध्यान दो, हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए कि हमें क्वेश्चन में दिया हुआ x is equal to a plus b, y equal to alpha a plus beta b और z is equal to a beta and b alpha दिया हुआ। ये तीन वैल्यूज अपने को दी हुई, where alpha and beta are the complex cube root of unity. Alpha और बीटा क्या है? Complex cube root of unity. जैसे मैंने आप लोगों को बताया, अल्फा की वैल्यू होगी minus one plus root three i upon में टू और बीटा की वैल्यू होगी minus one minus i root three upon में टू। कॉम्प्लेक्स क्यूब रूट यही होते हैं, याद रखना। Show that x y z is equals to a cube plus b cube. देखो बहुत सिंपल आने वाला है। सबसे पहले आप लोग कुछ चीजें पता होनी चाहिए, जैसे कि a cube plus b cube का फॉर्मूला वो क्या होता है, ए माइनस बी ब्रैकेट के अंदर a square minus a, a, a cube plus b cube का फॉर्मूला होता है a plus b second bracket में होगा, a square minus a b plus b square, ये सेकंड ब्रैकेट में होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर देखो एक्स वाई जेड है, तो सबसे पहले x Y Z L H S उठा लो। क्या लिख उठा लेंगे एल एच एस, यहाँ पे क्या लिखना है एक्स वाई जेड। चलिए यहाँ पे ध्यान देते हैं फटाफट से, एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स है हमारे पास ए प्लस बी, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा ए प्लस बी। वाई हमारे पास क्या है, alpha a plus beta b, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा alpha a plus beta b. देखो बहुत कंफ्यूजन होता है, अपन दो बार ए ए लिख देंगे तो वो कंफ्यूजन ना हो, इसलिए मैं बहुत ध्यान से लिख रहा हूं। और सी की वैल्यू क्या है, ए बीटा प्लस यहां पर क्या आएगा, बी अल्फा लिख दूंगा, बी अल्फा, सॉरी ये समझ में आ गया। अब क्या करेंगे अपन, कोई भी दो ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, तो a plus B को छेड़ो मत, क्यों पता है, मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूँ। A cube plus b cube में ना, a cube plus b cube पे अपने को सबसे पहले चीज चाहिए होती है ए प्लस बी, और सेकेंड ब्रैकेट में चाहिए होता है a square minus a b plus b square. तो ए प्लस बी हमें चाहिए, उसे मैं नहीं छेड़ूंगा, एंड तक नहीं छेड़ूंगा, मैं ये इसको लाऊंगा कैसे ना कैसे करके इनको सॉल्व करके। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, ए प्लस बी मिल जाएगा। अब इनको मैं सॉल्व कर रहा हूं, तो सबसे पहले यहां से कौन बाहर आएगा, अल्फा ए जो है ना वो बाहर निकलेगा और वो जाएगा पूरे ब्रैकेट के पास, यानी जो आगे वाला ब्रैकेट है ना वो क्या है, a beta plus b alpha, इसके पास चला गया। जैसे ये बाहर आया उसी तरीके से कौन बाहर आएगा, बी बीटा और क्या आएगा, बी बाहर आ जाएगा। इसको मैं थोड़ा अलग अलग से लिखता हूं ताकि कंफ्यूजन ना रहे, जब मैं बोल रहा हूं बहुत कंफ्यूजन होता है इसमें। तो बी बीटा, बीटा बी लिख दिया और सेकेंड ब्रैकेट में मैं क्या लिखूंगा दोस्तों, ये वाली वैल्यू वापस से ए बीटा प्लस यहां पर क्या आ जाएगा, इसको थोड़ा सा दूर करते हैं, यहां पर क्या आ जाएगा, बीटा सॉरी बी अल्फा आ जाएगा।
ठीक है, यहाँ तो अपने लिख दिया ब्रैकेट क्लोज और बड़ा वाला ब्रैकेट क्लोज। इतना हो गया, इतना समझ में आ गया आप लोग को। उसके बाद क्या, आप एक और स्टेप अंदर मल्टीप्लाई कर दो। अब a plus B में वैसे ही रखूंगा, ये बाहर। अब यहाँ पर देखो क्या होगा, यहाँ पर होने वाला सिंपली मल्टीप्लीकेशन। सबसे पहले जाएगा अल्फा और a इसके पास, तो a into ए हो जाएगा ए स्क्वायर, यहाँ मिल जाएगा अपने को अल्फा बीटा। उसी के साथ जाएगा a इसके पास, तो ये हो जाएगा ए बी, यहाँ पे मिल जाएगा अपने को अल्फा स्क्वायर। आगे बढ़ेंगे, अब देखो यहाँ पर b जाएगा इसके, बीटा इसके पास जाएगा तो मिल जाएगा बीटा स्क्वायर, और यहाँ पे मिल जाएगा अपने को ए बी। आगे बीटा इसके पास जाएगा तो यहाँ पर क्या मिलेगा, बीटा बी, तो यहाँ मिलेगा बी स्क्वायर और अल्फा बीटा मिल जाएगा। ये ब्रैकेट को मैंने क्लोज कर दिया, ठीक है, यहाँ तक। अब क्या, अब कुछ फाइनल स्टेप्स। अब a plus B में वैसे ही रखता हूं। अब ध्यान दो, इन दोनों में क्या है, इसमें और इसमें, इसमें देखो और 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 इसमें देखो क्या कॉमन है दोनों में, अल्फा बीटा कॉमन है। यहाँ पर मैं अल्फा डॉट बीटा को कॉमन निकालता हूँ, ठीक है। तो ये ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, यहाँ बचेगा अपने पास ए स्क्वायर और यहाँ पे बचेगा मेरे पास बी स्क्वायर, ठीक है, यहाँ तक। अब इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में देखो ए बी कॉमन है, तो मैं ए बी को कॉमन निकालता हूँ। यहाँ बचेगा मेरे पास अल्फा का स्क्वायर और यहाँ पे बचेगा मेरे पास बीटा का स्क्वायर। इसको डाल देता हूँ मैं एल एच एस और ये ब्रैकेट को मैं यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से मुझे एल एच एस तो मिल गया, लेकिन एल एच एस में मुझे देखो अल्फा स्क्वायर, देखो अल्फा डॉट बीटा की वैल्यू पता नहीं है, अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा के स्क्वायर की वैल्यू पता नहीं है। तो क्वेश्चन में हम लोग को बोला हुआ है अल्फा बीटा क्या है, complex cube root of unity है। तो अल्फा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिंपल है दोस्तों, आप लोग को पता है क्या आएगा, minus one plus i root three upon में टू, और अल्फा बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus one minus i root three upon में टू। अब सबसे पहले अपन क्या निकालेंगे, अल्फा डॉट बीटा और अल्फा प्लस बीटा। तो पहले अल्फा प्लस बीटा निकाल लेता हूं, आप लोग को पता है, पहले भी निकाला आपने, आपको आता ही निकालने, minus one plus i root three upon में टू प्लस में क्या हो जाएगा, minus one minus i root three upon में टू, बेस से मैं बेस को लिखेंगे एक बार, minus one plus i root three plus यहाँ पर क्या हो जाएगा, minus minus i root three, ये cancel, minus one minus one की माइनस टू अपॉन में टू, तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन। जैसे अल्फा प्लस बीटा निकाला, सिमिलरली अल्फा डॉट बीटा निकालेंगे सेम तरीके से। अल्फा डॉट बीटा क्या होगा, मल्टीप्लाई, यानी कि minus one plus i root three upon में टू, यहाँ पर क्या आएगा, minus one minus i root three upon में टू। आप लोग को पता है, आपने थोड़ी देर पहले ही सॉल्व किया होगा, कितना आएगा, वन आएगा, लेकिन देख लेते हैं, अपने को चेक तो करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या लेगा, देखो नीचे हो जाएगा फोर, टू टू जा फोर, ऊपर लेगा ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्मूला, वो क्या होता है, a square minus b square. अब ए की जगह पे माइनस वन, बी की जगह पे i root three, minus one का square one, i square root three upon में रूट थ्री का स्क्वायर और अपॉन में फोर हो जाएगा। वन वैसे ही आई स्क्वायर की वैल्यू होगी minus one minus minus plus one, root three का स्क्वायर होगा थ्री अपॉन में फोर, वन प्लस थ्री कितने का फोर अपॉन में फोर। तो अपने को alpha plus alpha dot beta की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, मिल जाएगी वो वन मिल जाएगी।
अल्फा डॉट बीटा हमारे सामने है, अल्फा प्लस बीटा हमारे सामने है। तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, इसमें एल एच एस है ना, एल एच एस जो हमारा एल एच एस आया, इसमें हम लोग को वैल्यूज को पुट करना है। लेकिन हमारे पास alpha square plus beta square की वैल्यू नहीं है। तो मैंने आप लोग को सिखाया alpha square plus beta square क्या होता है, वो होता है alpha plus beta whole square minus two alpha beta. तो बस यहाँ पर वो भी निकाल लेंगे। अब निकालेंगे alpha square plus beta square, वो क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. अब ये क्या होगा, ये अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हमारे पास माइनस वन है, माइनस वन का square into two into one, minus one का स्क्वायर वन, टू वन ज़ा टू, यानी कि कितना हो जाएगा माइनस वन। सिंपल यहाँ तक alpha square plus beta square भी मिल गया, सारे वैल्यू हमारे पास है। तो अपन देयरफॉर एलएचएस क्या हो जाएगा, एलएचएस हो जाएगा हमारे पास, एलएचएस क्या था पहले वो लिखते हैं, alpha plus beta, alpha dot beta, यहाँ पर क्या है हमारे पास ए प्लस बी, यहाँ पर क्या हमारे पास ए प्लस बी, यहाँ पर मैं लिखूंगा a plus b, second bracket में क्या आएगा यहाँ पे अल्फा डॉट बीटा। ओके आगे चलो, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारे पास a square plus b square, उसको वैसे ही रखूंगा। चले आगे चलते हैं। उसी के साथ साथ, उसी के साथ साथ क्या है हमारे पास यहाँ पर, उसी के साथ साथ हमारे पास है ए बी, ए बी है, ए बी के बाद हमारे पास यहाँ पर क्या है alpha square plus beta square, यहाँ पर लिखता हूँ alpha square plus beta square. Values को डालेंगे, ए प्लस बी का कोई चेंजेस नहीं, लेकिन अल्फा डॉट बीटा कितना हो जाएगा one, a square plus b square, और यहां पर कितना हो जाएगा a b into alpha square, ये कितना है माइनस वन। ठीक है, अब वन को मल्टीप्लाई करो तो यहां पर कितना मिल जाएगा ए प्लस बी, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा a square plus b square, और इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो minus a b, a b मिल जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अभी आप लोग को एक और चीज मुझे बताना, ए प्लस बी मैं वैसे ही रखता हूं, यहां पर देखो क्या करने वाला, a square minus a b plus b square. तो आप लोग ही देख लो, फॉर्मूला बहुत ही अच्छे तरीके से फिट करते जो मैंने आप लोग को पहले बताया था यहाँ पर, वही फॉर्मूला मेरा यहाँ पे प्रॉपरली फिट हो रहा है, ए बी और सेकंड ब्रैकेट में a square minus a b plus b square. वो फॉर्मूला क्या होता है, a cube plus b cube that is equal to R H S, hence proved, और वही हम लोग को प्रूव करना था। सिंपल है। तो आप लोग को सबसे पहले पता होना चाहिए कॉम्प्लेक्स यूनिट ऑफ यूनिटी क्या होते हैं, तो वो होंगे अल्फा एंड बीटा, उसकी वैल्यू क्या है minus one plus i root three upon में टू और minus one minus i root three upon में टू। उसके बाद अल्फा प्लस बीटा निकालो, अल्फा डॉट बीटा निकालो, और उसके बाद अपन क्या करेंगे, एलएचएस को सॉल्व करना चालू करेंगे और पुट करेंगे वैल्यूज को, और इस तरीके से हम लोग को वैल्यू मिल जाता है। सिंपल, इजी था। आगे बढ़ते हैं। Find the equation of the Cartesian coordinate of the locus of the z. सबसे पहले लोकस मतलब क्या होता है, तो लोकस मतलब होता है कलेक्शन ऑफ पॉइंट। अब कोई भी ग्राफ अगर हम लोग बनाते हैं तो एक कलेक्शन ऑफ पॉइंट अपन बनाते हैं। जैसे एग्जांपल ले लेता हूं, मैं एक ग्राफ बनाता हूं, बहुत सारे पॉइंट लेता हूं और उसको अगर मैं ज्वाइन करूंगा तो एक पूरा का पूरा कर्व बन जाता है। तो कलेक्शन ऑफ पॉइंट, उन्हीं कलेक्शन ऑफ पॉइंट को अपन क्या बुलाते हैं, लोकस बुलाते हैं। अब यहाँ पे हम लोग को उस लोकस की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले हम लोग को निकाल दिया क्या वो देखना है, mod of z is equal to ten.
इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा यहाँ पर मॉड ऑफ z को क्या लिखते हैं, z equal to क्या होता है, x plus आई वाई होता है, ये लिखना है। तो पुट कर दो, put z is equal to x plus i y. यहाँ पर क्या मिलेगा, x plus i y equal to ten. अभी आप लोगों को पता है मॉड ऑफ z का मतलब क्या होता है, वो होता है अंडर रूट x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर। यहाँ पर क्या बन जाएगा, अंडर रूट रियल वैल्यू का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी वैल्यू का स्क्वायर। ये आप लोग को पता है कि नहीं पता है? आपने पढ़ा था मॉड ऑफ z जो होता है वो क्या होता है, under root x square plus y square होता है। वही सिंपल लिख दे, मॉड ऑफ z के जगह क्या लिखेंगे, x प्लस आई वाई और x plus x square square हो जाएगा y का स्क्वायर। अब यहाँ पर जब दोनों साइड स्क्वायर लेंगे तो x square plus y square यहाँ पे कितना हो जाएगा, टेन का square. Simple x square plus y square equal to hundred is the equation of, is the equation of what, equation of locus of z. इस तरीके से ये आप लोग को फाइंड आउट करना है। ये बहुत सिंपल होता है, बहुत आसान भी होता है। बात करी जाए इस क्वेश्चन की तो ये भी सेम तरीके से करना है। कैसे, सबसे पहले पुट करेंगे अपन क्या, z is equal to x plus i y, तो पुट कर दो z equal to x plus i y, put करते हैं यहाँ पर x plus i y minus three equal to two. Simple. अब रियल को रियल के साथ ले लो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, x minus three plus i y equal to two. अब अपना मॉड ऑफ z, ये जो मॉड ऑफ ये z, ये z ही है लेकिन नया फॉर्म ऑफ z है, वो क्या बोलते हैं, अंडर रूट के अंदर रियल का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी वैल्यू का स्क्वायर। तो यहाँ पे अंडर रूट के अंदर रियल वैल्यू का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी वैल्यू का स्क्वायर, रियल की जगह पे x माइनस थ्री और इमेजिनरी पर y है। अब दोनों साइड स्क्वायर लेंगे तो जब यहाँ पर स्क्वायर करूंगा तो रूट और स्क्वायर गया, अब यहाँ पे बचेगा x माइनस थ्री का स्क्वायर और प्लस वाई का स्क्वायर बचेगा। लेकिन यहाँ पर स्क्वायर लूंगा तो यहाँ पर क्या बचेगा, टू का स्क्वायर, वो क्या हो जाएगा दोस्तों, फोर होने वाला। नेक्स्ट स्टेप इसे एक्सपांड करेंगे तो x square minus six x plus nine होगा, a plus a minus b whole square के फॉर्मूले से, और ये जाएगा y square equal to four. सबको यहाँ पर ले लूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, x square minus sorry plus y square minus six x plus nine minus four equal to zero. Therefore x square plus y square minus six x plus five equal to zero is what, equation of locus of point, equation of locus of z. सिर्फ यहीं पर आप लोग को स्टेटमेंट लिख देना, is the equation of locus of z, तो ये भी आप लोग को आ जाएगा। सेम जैसे इसमें अप्लाई किया बाकी सारे क्वेश्चन में भी सेम ही करना है। जैसे यहाँ पर देखो दोनों साइड क्या करेंगे, x प्लस आई वाई लिख देंगे, तो x plus i y plus eight, और यहाँ पर क्या लिखूंगा, यहाँ पर भी same x plus i y minus four. Real को रियल के साथ लूंगा तो क्या हो जाएगा, देखो ध्यान देना, x plus eight plus i y, यहाँ पर क्या आएगा, x माइनस फोर, क्या हो जाएगा, x minus four plus i y. अब देखो ये क्या मॉडुलस ऑफ Complex नंबर है। Modulus of complex number is nothing but root के अंदर रियल का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी का स्क्वायर, यानी कि x प्लस एट का स्क्वायर और y का स्क्वायर। उसी तरीके से यहाँ पर x माइनस फोर का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर हो जाएगा। अब दोनों साइड जब स्क्वायर लेंगे तो स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल, यहाँ मिलेगा मुझे x प्लस एट का होल स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर, यहाँ मुझे मिलेगा x माइनस फोर का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर।
एक्सपांड करूंगा तो x square plus eight to sixteen x और यहाँ पर मिल जाएगा मुझे सिक्सटी फोर वाई स्क्वायर, यहाँ मिलेगा, मुझे मिलेगा x square minus eight x, four to ज़ा एट एक्स और यहाँ पर कितना हो जाएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस वाई स्क्वायर। सबको यहाँ पर लूंगा तो x square plus sixteen x plus sixty four plus y square minus x square plus eight x plus sixteen minus y square, sorry minus eight minus sixteen होगा यहाँ पर, तो minus sixteen minus y square. अब देखो इक्वल टू बच गया जीरो, तो ये वाई स्क्वायर और ये y square cancel, x square x square cancel, यहाँ बचा मेरे पास सिक्सटीन एक्स, यहाँ बचा बचा eight x, sixteen plus eight कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटी फोर माइनस सिक्सटीन करेंगे तो कितना हो जाएगा forty eight with positive sign, तो फोर्टी एट इक्वल टू जीरो। पूरे क्वेश्चन को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करूंगा तो ट्वेंटी फोर से डिवाइड जैसे ही करूंगा यहाँ बजेगा बजेगा एक्स, यहाँ बचेगा मेरे पास टू। इस तरीके से मुझे इक्वेशन ऑफ क्या मिल गया, equation of locus of z. Same तरीके से इसको भी कर ले, एकदम एग्जैक्टली सेम तरीके से इसे भी करेंगे, लेकिन आप लोग सोचेंगे सर रैशनलाइज कर दूं क्या, लेकिन बिल्कुल वैसा मत करना। क्या करेंगे अपन z plus three आई को इधर ही पे रखेंगे मॉड के अंदर, इसको उधर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा z minus six आई। अब देखो सेम पैटर्न में आ गया, बट थोड़ा सा दिक्कत ये है कि यहाँ पर अपने को इमेजिनरी चीज दी हुई इस बार। तो z is equal to क्या पुट करेंगे x plus आई वाई, तो यहाँ लिखा x plus i y plus three i और यहाँ पर लिखूंगा x plus i y minus six i. फिर क्या होगा x आई कॉमन निकालूंगा तो y plus three, यहाँ पर x आई कॉमन निकालूंगा तो y minus six. ठीक है, अब क्या करूंगा, अब दोनों साइड में स्क्वायर क्या अप्लाई करूंगा, मेरा मॉडुलस अप्लाई करूंगा। मॉडुलस क्या बोलता है, रियल का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी का स्क्वायर। क्या बोलता है, रियल का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी का स्क्वायर, रूट के अंदर। लेकिन अब दोनों साइड स्क्वायर करेंगे, एक्सपांड करेंगे तो यहाँ बचेगा मेरे पास एक्स स्क्वायर और एक्सपांशन नेक्स्ट स्टेप में कर लेंगे। तो एक्सपांड करते फटाफट से, बहुत इजी होने वाला है। अब यहाँ पर क्या होने वाला है, एक्स प्लस है यहाँ पर, तो एक्स स्क्वायर मेरा वैसे ही एक्सपांड करूंगा तो क्या हो जाएगा y square plus six x sorry six y plus nine हो जाएगा। इधर एक्सपांड करूंगा तो क्या हो जाएगा y square minus twelve y plus thirty six हो जाएगा। आप सबको यहाँ पे खींचना है, यहाँ पे खींचना, सबको वहां पे लेना, वहां पे ले लो, आपकी इच्छा, मैं वहां पर लेता हूँ। तो यहाँ पर क्या मेरे पास एक्स स्क्वायर है, ये क्या है वाई स्क्वायर है, minus twelve y plus thirty six है, वहाँ के वैल्यूज ये है। इसको वहां पे लूंगा तो क्या हो जाएगा minus x square minus y square minus six y minus nine equal to क्या बचेगा, कुछ नहीं, मतलब जीरो बचेगा। एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर चला गया, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर चला गया। आगे क्या, आगे देखना ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व माइनस, अब देखो यहाँ पर minus twelve minus six y है, माइनस ट्वेल्व माइनस सिक्स कितना हो जाएगा माइनस एटीन वाई और थर्टी सिक्स माइनस नाइन कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। और आप लोग ही नोटिस करो, देखो मैंने क्या किया, तो इसको वहां पे तो नेगेटिव में आ रहा है, तो नेगेटिव मुझे चाहिए नहीं, तो पूरे इक्वेशन को माइनस नाइन से डिवाइड करता हूँ। इसको अगर माइनस नाइन से डिवाइड करूंगा तो नाइन टू एटीन, तो यहाँ बचेगा मेरे पास टू वाई। इसको अगर माइनस नाइन से डिवाइड करूंगा तो माइनस थ्री बच जाएगा इक्वल टू जीरो, और ये मेरा क्या है equation of locus of point, equation of locus of z. इस तरीके से मुझे ये वाला भी इक्वेशन मिल जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं।
अब use the De Moivre's theorem and simplify the following. De Moivre's theorem का इस्तेमाल करके इसे सिंप्लीफाई करना। तो आपके दिमाग में सबसे पहले ये है सर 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 इसको अंदर ले लेते हैं, सेवन इसके पास चलेगा, सेवन इसके पास, थ्री इसके पास, थ्री इसके पास, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, चलो ट्राई करते हैं। तो यहाँ पर मुझे क्वेश्चन जो भी दिया हुआ जेड, उसे मैं क्या लिख सकता हूँ, पहले क्वेश्चन लिख लेता हूँ, cos two theta plus i sine two theta raise to seven upon में cos four theta plus i sine four theta raise to three लिख सकता हूँ। अब इसे एक सिंपल तरीका मैं बताऊं तो आप लोग बहुत ही इजीली इसे कर सकते हैं। अगर आप लोग देखेंगे तो देखो यहाँ पर थीटा के जगह पे दिया हुआ है टू थीटा, क्या दिया हुआ है, टू थीटा दिया हुआ है, और आर हमें दिया हुआ नहीं है, तो मतलब आर की वैल्यू कितनी होगी दोस्तों, वन होगी। ऊपर वाले केस में आर कितना होगा, वन। तो ये मुझे दिया हुआ है कौन से फॉर्म में, ये मुझे दिया हुआ है पोलार फॉर्म में। तो मैं अगर एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, r e raise to i theta formula होता है, आर की वैल्यू वन है, e raise to i theta, i की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, आई तो वैसे ही रहेगा, थीटा के जगह यहाँ पर क्या है, टू थीटा। तो इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, simply one into e raise to two theta लिख सकता हूँ। बहुत सिंपल है, ये हो जाएगा ऊपर one into e raise to two theta और यहाँ पर आई लगा दो। उसी तरीके से जैसे ऊपर लिखा रेस टू सेवन भूलना मत, जैसे ऊपर लिखा वैसे नीचे लिख दो। इसे कैसे लिख सकते हैं, वन इंटू वन से मल्टीप्लाई करो नहीं करो एक ही बात है, two four theta raise to three हो जाएगा। अब पावर को ले लेते हैं अंदर, तो ये क्या हो जाएगा, ये वन का कुछ भी कर लो, वन तो गायब ही होने वाला है, ये जगह ई रेस टू आई और सेवन टू से कितने का फोर्टीन थीटा। इस तरीके से नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर क्या मिलेगा, ये फोर्टीन थीटा हो गया, ठीक है, फोर्टीन थीटा। वैसे थ्री को अंदर लेंगे तो यहाँ पर वन से मल्टीप्लाई करो किसी भी नंबर को, सेम नंबर मिलता है, नीचे आएगा तो e raise to i three four ज़ा ट्वेल्व थीटा हो जाएगा। तो आपने इंडाइसेस का रूल पढ़ा, जब बेस सेम होता है और डिवीजन में होता है तो क्या होगा, एडिशन और सब्ट्रैक्शन, क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे z की वैल्यू मिल जाएगी हम लोग को e raise to i fourteen theta minus i कितना, ट्वेल्व थीटा। सिंपल यहाँ तक। अब i common निकालो और fourteen theta minus twelve theta करेंगे तो कितना बचेगा, टू थीटा, तो e raise to i two theta बच जाएगा। बस इसे लिखना अपने को हमारे वापस से नॉर्मल फॉर्म में, मतलब कौन से फॉर्म में, ये इस, इस फॉर्म में, इसको बोलते हैं अपन पोलर फॉर्म। तो लिख देंगे तो ये क्या हो जाएगा, cos two theta plus i sine two theta, ऐसे कर सकते हैं। एक मेथड ये हो गया। दूसरा मेथड क्या है, जैसे आप लोग है ना पावर को अंदर भेज रहे हो, वैसे उसी तरीके से पावर को बाहर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर टू है, टू है, तो टू को मैं बाहर लूंगा तो ऊपर हो जाएगा फोर्टीन, टू फोर है, फोर है ऊपर जाएगा तो कितना जाएगा, फोर थ्री ट्वेल्व। अब बेस सेम है तो वापस से सेम मेथड लगा के भी आप लोग कर सकते थे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं आप लोग को समझाने वाले वाले चीज़ को, तो यहाँ पर देखो इसको मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं इसको सॉल्व करना चाहूँ तो ये कैसे होगा, यहाँ पर क्या cos seven pi by thirteen है और sine seven pi by thirteen है। मैं लिखूँ cos सेवन पाई बाय थर्टीन को मैं ऊपर ले लूंगा और यहाँ पर लिखूंगा थीटा प्लस आई साइन, क्या लिखूंगा यहाँ पर, देखो यहाँ पर क्या करें अपन नंबर को ऊपर ले लेते हैं। नंबर क्या है यहाँ पर सेवन पाई बाय थर्टीन, तो पाई को इधर पे रखता हूँ, पाई को इधर पे रखता हूँ, प्लस आई वैसे रखता हूँ। नंबर क्या है सेवन बाय थर्टीन, उसको मैं ऊपर ले लेता हूँ। ऊपर मतलब क्या पावर में, ये मेरा डी मोइवर्स थ्योरम बोलता है, और फोर मेरा वैसे ही रहने वाला। जैसे यहाँ का लिया वैसे नीचे का भी ले सकते हैं। यहाँ पर क्या है कॉस, अब अब यहाँ पर एक चीज पे आप लोग को ध्यान देना होगा, देखो यहाँ पर माइनस है, जब तक माइनस रहेगा तब तक अपन कॉमन निकालने में आप लोग को तकलीफ हो सकती है। तो, तो सबसे पहला काम क्या करो, उसको प्लस कर दो। जैसे यहाँ पर क्या है cos of minus of theta, आप लोग को मैंने सिखाया था कॉस माइनस थीटा क्या होता है, माइन प्लस कॉस थीटा ही होता है। तो अगर मैं एंगल जो अंदर लिखा हुआ है वो पॉजिटिव में है तो उसे मैं नेगेटिव में भी लिख सकता हूँ, मतलब minus four pi by three लिखा हुआ लिख सकता हूँ। अब यहाँ पे यहाँ पर माइनस है, अब देखो मैं क्या करने वाला हूँ, एक और चीज बताता हूँ, साइन ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा होता है। अगर इस माइनस को मुझे अंदर लेना है, मेरे को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसको पॉजिटिव करके लिखना पड़ेगा। तो ये मैं क्या करूंगा, प्लस लिखूंगा, आई वैसे लिखूंगा, इधर क्या लिखूंगा sine of minus four pi by three, और उसी के बाद पावर में क्या है मेरे पास सिक्स है। अब ये minus four pi by three को मैं ऊपर ले लूंगा, यहाँ पर मेरे पास क्या बचा है cos pi plus i sine pi, और यहाँ पर क्या बच जाएगा सेवन से मल्टीप्लाई करो, सेवन फोर ज़ा एट, ट्वेंटी एट अपॉन में थर्टीन। नीचे आते हैं, नीचे हमारे पास क्या है माइनस फोर बाई थ्री, तो उसे मैं जब बाहर लूंगा तो यहाँ बचेगा मेरे पास cos pi plus i sine pi, ठीक है। ये ऊपर जाएगा, क्या ऊपर जाने वाला भी यहाँ पे मेरे पास वैल्यू क्या है, यहाँ पर क्या माइनस फोर बाई थ्री, वो किसके पास जाएगा सिक्स के पास, तो six multiply by minus four by three, three one जा थ्री टू जा, सही है यहाँ तक। अब आगे करते हैं, यहाँ पर बच जाएगा थ्री टू जा बच गया। अब यहाँ पर मेरे पास नंबर क्या बच गया, अब इसको शायद तो मैं एक ही स्टेप में उड़ा दूं, लेकिन देखो दोस्तों स्टेप समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इसको पहले वैसे ही रख रहा हूँ, उसके बाद मैं सॉल्व करने वाला हूँ। Cos pi plus i sine pi वैसे ही, नीचे क्या है दोस्तों टू है, और टू फोर का कितना हो जाएगा माइनस एट, और ऊपर कितना ट्वेंटी एट अपॉन थर्टीन। अब आप लोग देखो इसके पास इसको पकड़ते हैं पूरे, इसको पकड़ते हैं x, तो ये x raise to twenty eight by thirteen and x raise to minus eight है। अगर ऊपर लूंगा तो क्या हो जाएगा प्लस एट, और जब बेस सेम होगा तो दोनों भी क्या हो जाएंगे ऐड। तो सिंपली क्या हो जाएगा cos pi plus i sine pi, इतना समझ में आया। यहाँ पर ट्वेंटी एट अपॉन थर्टीन, जब डिवीजन में होता था क्या होता सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन, और यहाँ पर नंबर क्या है माइनस एट, तो ये माइनस एट माइनस एट क्या हो जाएगा प्लस एट हो जाएगा, और बाकी सारे आपको नंबर्स बहुत सारे अलग अलग नंबर मिलेंगे। यहाँ पर लिखता हूँ cos pi plus i sine pi. अब यहाँ पर देखो मैं इसको क्रॉस इसको मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और थर्टीन मल्टीप्लाई बाय एट करूंगा, थर्टीन एट जा कितना होता है थर्टीन एट जा सिंपल थर्टीन मल्टीप्लाई बाय एट करेंगे, एट थ्री जा वन जीरो फोर कुछ तो भी होगा, थर्टीन एट जा थर्टीन एट जा आठ आठ ट्वेंटी फोर और यहाँ पर कितना आ जाएगा टेन, तो वन जीरो फोर आ जाएगा। यहाँ पर मिलेगा हमारे पास twenty eight plus one zero four upon में थर्टीन। अब इसे ऐड करूंगा, अगर मैं ट्वेंटी सिक्स देता तो वन थर्टी होगा, तो one thirty two upon thirteen हो जाएगा। नीचे, नीचे का वो पावर सब तो चला ही गया। अब मुझे आप लोगों को कुछ चीजें बतानी, ये याद रखो, ये जो मैं आप, आप लोगों को लिखवा कर देना वाला आप लोगों को हमेशा याद रखना है। जैसे ये क्या, कॉस पाई की वैल्यू क्या होती है, साइन पाई की वैल्यू क्या होती है, cos three pi by two की वैल्यू क्या होती है और sine three pi by two की वैल्यू क्या होती है, cos two pi and sine two pi, ये सारे वैल्यूज क्या होती है, कैसे आती है। तो मैं आप लोगों को एक ट्रिक बताता हूँ, उसे याद रखना, आप लोग को सारी वैल्यूज लर्न हो जाएगी। जैसे यहाँ पे लिखो साइन, यहाँ लिखो कॉस, यहाँ पे लिखो 180 यानी कि पाई, यहाँ लिखो 270 यानी कि थ्री पाई बाई टू और यहाँ पे लिख दो टू पाई। बस आप लोग को ऐसा एक पहाड़ बनाना है, नीचे लिखना है माइनस वन, यहाँ लिखना है माइनस वन, ये माइनस ये माइनस क्या जाएगा प्लस वन, हो गया इतना। बाकी जितनी भी वैल्यूज बच गई यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर जीरो से फिल कर दो। तो इस तरीके से आप लोग साइन और कॉस की वैल्यू को लर्न कर सकते हैं। बस वही करना आप, कॉस पाई की वैल्यू कितनी है, कॉस पाई की वैल्यू कहाँ गई, कहाँ गई, हाँ कॉस पाई की वैल्यू है माइनस वन, तो यहाँ पर लिख दो minus one. I into sine pi की वैल्यू कितनी है, साइन पाई की वैल्यू देख लो यहाँ पर कितनी है, चलो देखते हैं, साइन पाई जीरो है तो आई इंटू जीरो हो जाएगा और पावर में क्या बच जाएगा one thirty two upon thirteen, यहाँ पर लिखता हूँ वन थर्टी टू अपॉन में थर्टीन। अब थर्टीन के टेबल में हमारा वन थर्टी टू डिवाइड तो नहीं होगा तो इसको वैसे ही रखना पड़ेगा, आई इंटू जीरो जीरो तो ये हो जाएगा minus one raise to one thirty two upon में थर्टीन। अब इसकी वैल्यू क्या होती है हमको पता नहीं है, अगर ऑड और इवन पावर होता तो ठीक था, लेकिन यहाँ पर हमारे पास है ना फ्रैक्शन में, और फ्रैक्शन की वैल्यू के साथ अपन डील नहीं कर सकते, तो इसको हम लोग को यहीं पर छोड़ना होगा। समझ में आ रहा है? चलो ठीक है, यहाँ तक छोड़ देंगे और इसके बाद अपन आगे बढ़ेंगे। तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन आप लोगों को क्लियर हो गया। अब एक और जो क्वेश्चन मुझे आप लोग को बताना है, जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, इसे कैसे करेंगे, तो सर फटाफट से ना फाइव को अंदर ले लो और उसके बाद इसे सिंप्लीफाई कर लो। तो देखो ये दोस्तों यहाँ पर हमारा जो ये फॉर्म होता है कौन सा, पोलर फॉर्म, वो क्या होता है याद होना चाहिए आप लोग को। पहला जो फॉर्म नंबर होता है वो कॉस थीटा होता है और सेकंड जो होता है आई साइन थीटा होता है। लेकिन यहाँ पर हमारे पास क्या है, पहले साइन है फिर कॉस है। अब क्या करेंगे, हम लोग तो फंस गए, लेकिन फंसे नहीं, हम लोग आराम से कर लेंगे। हम लोग को एक चीज याद रखनी है, अगर कॉस थीटा दिया हुआ है तो उसे लिख सकते हैं साइन 90 माइनस थीटा। आपने पढ़ा है टेंथ स्टैंडर्ड में, 90 मतलब pi by two minus theta. उसी तरीके से साइन थीटा दिया हुआ है तो उसे क्या लिख सकते हैं, कॉस 90 माइनस थीटा, यानी कि क्या pi by two minus theta. बस यही चीज को अपन यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे। यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, sine pi by two minus कितना फाइव पाई, और यहाँ पर प्लस आई टाइम्स कॉस, यहाँ पर देखो यहाँ पर गलत कर दिया मैंने, यहाँ पर साइन थीटा के जगह पे क्या आ जाएगा, कॉस आ जाएगा, और यहाँ पे कॉस के पे क्या आ जाएगा, साइन, क्योंकि देखो sine theta is equal to cos 90 minus theta and cos theta is equal to what, sine 90 minus theta. ये समझ में आ गया आप लोग को, 90 माइनस थीटा समझ में आया, ये फंडा क्लियर हो गया। बस थीटा के पे कुछ भी हो तो उससे हम लोग को फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अपन ऐसे कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अब क्या होगा, simple cos pi by two minus five pi. अब इसे सॉल्व कर लेंगे तो क्या मिलेगा, cos इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं तो pi by two minus five pi क्या हो जाएगा। अगर मैं सॉल्व करना चाहूँ तो बेस सेम नहीं है, उसको टेन पाई अपॉन टू लिखना पड़ेगा। Pi by two minus ten pi upon में इधर कितना करना पड़ेगा टू, बेस सेम करने के लिए सेम यहाँ पर भी साइन पाई बाय टू, यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस टेन पाई अपॉन में two, bracket close bracket close raise to five. अब pi by two minus ten by two कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन बाई टू, तो यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा minus nine by two, minus nine upon two, और यहाँ पर प्लस आई इंटू साइन कितना हो जाएगा नाइन बाई टू। यहाँ पे पाई लिखना भूलना मत, nine pi by two with negative sign, ठीक है। अब यहाँ तक क्लियर हो गया। अब फाइव को मैं अंदर चाहूँ तो भेज सकता हूँ फटाफट से, और उसके बाद मैं सॉल्व भी कर सकता हूँ। तो मेरे पास क्या जाएगा, कॉस फाइव अंदर आएगा तो माइनस फोर्टी फाइव पाई अपॉन में टू हो जाएगा, और यहाँ पर i sine minus forty five upon में टू हो जाएगा, माइनस को बाहर लूंगा, माइनस बाहर, कॉस फोर्टी फाइव अपॉन में टू और प्लस आई साइन यहाँ पर भी कितना जाएगा फोर्टी फाइव पाई अपॉन में टू। बस अभी आप लोग को पता करना है cos forty five by by two की वैल्यू कितनी होती है, sine forty five pi by की वैल्यू टू की वैल्यू कितनी होती है। अगर मैं एक तरीका बताऊँ तो बहुत सिंपल है। सबसे पहले क्या कर लो, forty five pi by two कितना डिग्री होता है उसे उस फॉर्म में लिख लो, ऐसे कर सकते हैं, या फिर आप लोग इसको मल्टीपल एंगल के फॉर्म में तोड़ लो। कैसे तोड़ेंगे देखो मैं आप लोगों को एक तरीका बताता हूँ, बहुत सिंपल होता है, बहुत आसान होता है। इसे मैं लिखना चाहूँ तो forty four pi plus pi upon में टू लिख सकता हूँ, या फिर मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ। अब देखो यहाँ पर ये जो माइनस था ना, मैंने माइनस को बाहर लिया हुआ है, यहाँ पर जब माइनस को बाहर लूंगा तो यहाँ पे माइनस आई साइन हो जाएगा, ये भी समझना है। आगे चलो, आगे चलते हैं। फोर्टी फोर पाई अपॉन में two plus pi by two लिखता हूँ। अब फोर्टी फोर कितना हो जाएगा, twenty two pi plus pi by two, और इसे मैं लिख सकता हूँ टू इंटू किसको क्या लिख सकता हूँ मैं, सिंपल देखो ये इसको ऐसे लिख सकता हूँ, eleven multiply by two pi plus pi by two. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि मैंने ना टू पाई मतलब होता है एक राउंड, और इलेवन इंटू टू पाई मतलब ग्यारह राउंड मैंने कंप्लीट कर लिए मेरे इस पूरे क्वाड्रेंट के, ग्यारह राउंड कंप्लीट किए। जब ग्यारह राउंड कंप्लीट किए तो वापस से मैं जीरो पर आ गया, और उसके बाद मैंने कितना लिया हुआ पाई बाय टू। तो आप लोग को याद होना चाहिए, ये समझ में आना चाहिए, cos two n pi plus theta रहेगा तो वो कॉस थीटा ही होगा, sine two n pi plus theta रहेगा तो वो साइन थीटा ही होगा, ये याद रखना। अब उसी तरीके से इसे मैं कैसे लिख सकता हूं, अब देखो कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, वो प्लस में ही रहेगा, यहाँ पर प्लस में रहने वाला, यहाँ पर क्या मिला है कॉस ऑफ, इसे लिख सकता हूँ twenty two pi plus pi by two लिख सकता हूँ, i sine twenty two pi plus pi by two लिख सकता हूँ। अब बस आप लोग को वैल्यूज डालनी है, आपका आंसर आपके सामने होगा। तो कैसे करेंगे अभी, अब बस आपका आंसर आपके सामने है, आप लोग को बस इतना लिखना है यहाँ पर। फाइनली z की वैल्यू क्या हो जाएगी, cos of pi by two minus i sine pi by two.
अब cos pi by two तो जीरो होता है, साइन पाई बाई टू की वैल्यू कितनी होती है वन, तो zero minus I into one, तो माइनस आई आपका z का वैल्यू आ जाएगा। That is the, that is what, that is the solution of this question. इस तरीके से आपने क्या कर लिया, इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया, बहुत ही इजीली आप लोग को ये सॉल्यूशन मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। Express the following form, express the following in the form of a plus I B by using De Moivre's theorem. अब डी मोइवर्स थ्योरम को अप्लाई करने के लिए सबसे पहली चीज आप लोग को पता होना चाहिए कि हमारा जो फॉर्म होना चाहिए वो होना चाहिए पोलर फॉर्म में। किस फॉर्म में होना चाहिए? Polar form. अब जरा ध्यान दिया जाए तो ये पोलर फॉर्म में कहीं से भी दिख रहा नहीं है। तो सबसे पहले z लिख लो वन माइनस आई, और पहला स्टेप क्या होगा, इसको पोलर फॉर्म में लिखना। पोलर फॉर्म में अगर किसी भी चीज को लिखना है तो हम लोग को सबसे पहले निकालना होता है आर और निकालना होता है थीटा। अगर मैं इसे कंपेयर करूं x plus आई वाई के साथ तो x की वैल्यू मुझे मिल रही है वन और y की वैल्यू मुझे मिल रही है माइनस वन। सबसे पहले मैं निकालूंगा मॉड ऑफ z, जिसे मैं आर भी बोलता हूं, वो क्या होगा अंडर रूट x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर। ठीक है, ये पता है आप लोग को। x की वैल्यू है वन, वन का स्क्वायर, y की वैल्यू है माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर होगा वन, माइनस वन का स्क्वायर वन, ये हो जाएगा रूट टू, ये मिल गई आर की वैल्यू। अब बात करेंगे अगली वैल्यू यानी कि थीटा की, तो सबसे पहले थीटा को समझना पड़ेगा कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है। तो यहाँ पर x हमारा क्या है, पॉजिटिव है, और y हमारा क्या है, नेगेटिव है। X positive y negative, which quadrant दोस्तों, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ। चलो देखते हैं, x positive यहाँ पर है, y negative नीचे है, तो ये देखो दोनों कौन से क्वाड्रेंट में आ रहे हैं, थर्ड फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो थीटा किसमें लाएगा, theta lie in fourth quadrant. हो गया यहाँ तक फोर्थ क्वाड्रेंट डन। अब बढ़ेंगे हम लोग हमारे फॉर्मूले पर। तो आप लोग को बताना चाहिए इसके लिए थीटा क्या होगा, theta is equal to two pi minus tan inverse of mod के अंदर y by x, two pi वैसे ही रहेगा, माइनस टेन इनवर्स y की वैल्यू कितनी हमारे पास है माइनस वन, y की वैल्यू हमारे पास कितनी है माइनस वन, x की वैल्यू है वन, तो माइनस वन अपॉन वन तो प्लस वन ही होगा, और टेन इनवर्स ऑफ वन कितना होता है फोर्टी फाइव, तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी two pi minus forty five. ठीक है क्या यहाँ तक सब सॉर्टेड। इसे सॉल्व कर लेते हैं तो फोर टू ज़ा एट, एट माइनस वन कितना हो जाएगा सेवन, यहाँ पर थीटा की वैल्यू हो जाएगा सेवन पाई बाय फोर। तो ये आप लोग को थीटा की वैल्यू मिल गई, फोर टू ज़ा eight, eight minus one, seven pi by four हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने क्या कर लिया, आपने थीटा की वैल्यूज निकाल ली, बस आपको आप यहाँ पर पुट करना है किसमें, कौन से फॉर्म में, पोलर फॉर्म। पोलर फॉर्म क्या होता है, z is equal to r into cos theta plus i sine theta, ये होता है। तो बस z is equal to r, r की वैल्यू कितनी रूट टू, कॉस की वैसी रखो, कॉस थीटा, थीटा कितना अपने पास seven pi by four plus i into sine seven pi by, ठीक है, सही है यहाँ तक सब कुछ सॉर्टेड। अब क्या हम लोग को निकालना है हमारा z, z की वैल्यू कितनी, को ये यहाँ पर z को वन माइनस आई लिया, हमें निकालना है z रेस टू फाइव यानी one minus i raise to five की वैल्यू निकाली, ये हमें फाइंड करना है। तो मतलब क्या हो जाएगा इसका z रेस टू फाइव लेंगे यानी कि root two cos seven pi by four plus i sine seven pi by four raise to five लेना होगा, रेस टू फाइव लेना होगा।
रेस टू फाइव में यहाँ पर लिखता हूँ और मैं अप्लाई करता हूँ मेरा फॉर्मूला। इसको वैसे रखो, इसको मैं क्या लेता हूँ, one plus I raise one minus I raise to five लिख सकता हूँ, one minus I raise to five जो मुझे फाइंड आउट करना है। ये क्या हो जाएगा, root two raise to five. अब root two raise to five को अगर आप लोग को मैं बताऊँ तो बहुत सिंपल होगा, और यहाँ हो जाएगा cos seven pi by four plus i sine seven pi by four raise to five. तो यहाँ तक अब डी मॉइवर्स थ्योरम को अपन इसमें अप्लाई करेंगे तो फाइव अंदर जाएगा, सेवन फाइव thirty five, thirty five pi by four हो जाएगा। और यहाँ पर root two raise to five तो root two multiply by root two two हो जाएगा, root two multiply by root two two, two two जा फोर, और एक रूट टू बच गया तो यहाँ पर मेरे पास मिलेगा फोर रूट टू। इधर जाएंगे तो यहाँ मिल जाएगा कॉस फाइव, अंदर जाएगा तो फाइव इंटू कितना हो जाएगा thirty five pi by four plus i into sine thirty five pi by four. इस तरीके से हम लोग को वैल्यूज मिलेगी। अब इसे हम लोग को तोड़ना होगा किसी भी अच्छे तरीके ताकि अपन इसका सॉल्यूशन निकाल सके। तो मैं इसे तोड़ूंगा फोर के मल्टीपल में, और तोड़ना चाहूँ तो मैं कुछ इस तरीके तोड़ सकता हूँ कॉस। अब एक काम करता हूँ, इस सारी वैल्यूज को सेपरेटली फाइंड कर ताकि यहाँ पर मेरा मिस मिस कंफ्यूजन ना हो जाए और इसको मैं गड़बड़ ना कर दूँ। तो सबसे पहले मैं cos thirty five pi by four की वैल्यू निकालता हूँ, cos thirty five pi by four. तो थर्टी फाइव को मैं यहाँ पर तोड़कर दिखाता हूँ, thirty five pi by four, नीचे क्या है फोर है, फोर के टेबल में कौन से टेबल में आता है फोर एट था, तो यहाँ पर लिखेंगे एट, एट मत लिखो, एक काम करो एट के टेबल में कितने थर्टी टू आता है, thirty two pi plus three pi by four में तोड़ दो, ऐसे तोड़ सकते हैं। एक ये तरीका है, दूसरा तरीका क्या है, और भी बहुत तरीके तोड़ सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखो इसे क्या लिख सकता हूँ, और भी लिख सकता हूँ, देखो यहाँ पर सिंपल है, thirty five pi by four है तो फोर के मल्टीपल में एक नंबर कम हो रहा है, यानी क्या thirty six pi minus pi upon four, ये भी लिख सकता हूँ। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया। तो कितना हो जाएगा सिंपली ये हो जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन में pi, thirty six pi by four और पाई बाय फोर। थर्टी सिक्स को माइनस आप इसको करेंगे तो थर्टी सिक्स के टेबल में कितने बार फोर वन जा फोर नाइन जा, तो nine pi minus pi by four हो जाएगा। ये थोड़ा सा आप लोग कंफ्यूज कर देगा कि टू का मल्टीपल नहीं है और कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, ये थोड़ा गड़बड़ कर देगा। लेकिन जो मैं पहले बताता उससे करेंगे तो बहुत ईजीली हो जाएगा। कैसे, इसको थर्टी टू पाई चलेगा, ये भी चलता था, वैसे कोई दिक्कत तो नहीं, ये भी चल जाएगा आप लोग को, बस आप लोग को अंडरस्टैंड करना होगा कि नाइन पाई कौन से क्वाड्रेंट में आता है। तो मैं इसे क्या लिखूंगा, cos nine pi minus pi by four. अब इसको समझते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पर नाइन पाई है ना, नाइन पाई कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, pi two pi three pi four pi five pi six pi seven pi eight pi nine pi यहां पर आएगा। समझ में आ गया, नाइन पाई कहां पे आ रहा है, यहां पर माइनस पाई बाय फोर है, Minus pi by four कौन से क्वाड्रेंट में आएगा? सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में देखो आफ्टर स्कूल then college के फंडे से देखें तो यहाँ पर साइन और कोसेक पॉजिटिव होता है, कॉस तो नेगेटिव होता है। तो कॉ देखो यहाँ पर simply cos nine pi minus theta अगर ये क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो यहाँ पर कॉस क्या होगा? नेगेटिव, तो माइनस कॉस थीटा, थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी? पाई बाय फोर, और कॉस पाई बाय फोर की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू। ये cos thirty five pi by four की वैल्यू आ गई। तो cos thirty five pi by four की वैल्यू निकाली, वैसे ही sine thirty five pi by four की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अब ये कैसे करेंगे, ये भी बहुत सिंपल है, ध्यान देना। सेम सेम ये भी अगर घूमेगा तो नाइन राउंड होगा, और इसको भी अपने को ऐसे लिखना पड़ेगा sine nine pi minus pi by four, nine pi minus pi by four. अब इसको देखो ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, ये भी सेम सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। और देखो sine nine, sine nine pi minus theta वो भी सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो sine nine pi minus theta क्या हो जाएगा, अब सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है तो साइन थीटा हो जाएगा, सिंपल। अब साइन पाई बाय फोर की वैल्यू हम लोग को पता है वो कितनी होती है, वन बाई रूट टू। यहाँ पर कितना आएगा, sine thirty five pi by four की वैल्यू अपन ने यहाँ पर निकाल, ये मिल गया, ये मिल गया। अब क्या, अब बस इसको क्या करना है, अपने को पुट करना और आंसर को निकालना, ठीक है। क्या करना है हम लोग को पुट करना है और आंसर को निकालना है। चलो इसको यहाँ पर समझते हैं, कहाँ पुट करेंगे अपन, यहाँ पर इक्वेशन नंबर वन। तो यहाँ पर मुझे मिल जाएगा one minus I raise to five equal to four root two bracket के अंदर cos thirty five pi by four, उसकी वैल्यू कितनी है minus one by root two plus I into one by root two. अब फोर रूट टू से अंदर मल्टीप्लाई करो तो फोर रूट टू अपॉन में root two plus I into four root two upon में root two, root two root two cancel, बचेगा minus four plus I into four, and that is the value of, that is the value of what, one minus I raise to five. तो बहुत सिंपल था इसको सॉल्व करना, बहुत इजीली भी आप लोग को इसका सॉल्यूशन मिल जाता है। तो इस तरीके से आप लोग एग्जाम में भी सॉल्व कर सकते हो और आप लोग को डेफिनेटली इसका सॉल्यूशन मिलेगा और आप लोग को ये क्वेश्चन आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर अपने पास दो क्वेश्चन और है, ये क्वेश्चन सेम पैटर्न डालेंगे। सबसे पहले आप लोग निकालेंगे वैल्यूज क्या, इसको पोलर फॉर्म में निकालेंगे। जैसे पोलर फॉर्म मिलेगा वैसे आप लोग क्या करेंगे, इसको सॉल्व करना चालू करेंगे और इसको देखेंगे यहाँ पर क्या होने वाला है। तो आप लोग को मैं बताऊं, अगर पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहोगे तो आर की वैल्यू बनेगी टू, ठीक है, आर की वैल्यू टू हो सकती है। और उसके बाद आप लोग को देखना पड़ेगा थीटा क्या होता है, are to बनेगा और थीटा की वैल्यू आपको फाइंड करनी पड़ेगी। आप देखेंगे फर्स्ट सेकंड वाई नेगेटिव है, वाई नेगेटिव वापस से अपने को फोर्थ क्वाड्रेंट में ही जाना पड़ेगा, तो टू पाई माइनस समथिंग कुछ तो भी आएगा। अब देखो रूट थ्री अपॉन में वन किस, किसकी वैल्यू होती है टेन की, वो होती है अपनी सिक्सटी यानी पाई बाय थ्री, तो two pi minus pi by three हो जाएगा, यानी six pi minus six pi upon three minus pi by three यानी कि फाइव पाई बाय थ्री आपका थीटा बन जाएगा। अब उसके बाद इसको अंदर लेंगे, सॉल्व करेंगे, आप लोग को सेम प्रोसीजर लगाना है इसमें। और बात करिए इस क्वेश्चन की, ये भी सेम है। अब देखो दोनों नेगेटिव है, देखिए दोनों नेगेटिव हैं तो आप लोग का थीटा लाई करने वाला कौन से क्वाड्रेंट में दोस्तों, fourth quadrant, sorry first second third and fourth, यानी थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा जहां पे अपना दोनों भी नेगेटिव होता है। थीटा मिल जाएगा, आर तो आपको निकालने आता ही है, आर मिल गया, थीटा मिल गया, आप लोग थर्ड क्वाड्रेंट में जाएंगे, पोलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। कन्वर्ट करने के बाद फाइव को अंदर लेंगे और उस थीटा पे हमारे एक्स और कॉस थीटा और साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है वो फाइंड करेंगे और आपका ये क्वेश्चन भी क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। तो कहीं पर भी डाउट, कहीं पर भी दिक्कत तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में पूछना और फटाफट से मुझे इंस्टाग्राम पे भी आप लोग इस, इस चीज़ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं और आप लोग मुझे वहाँ पर आप लोग के मैसेज भी शेयर कर सकते हैं। जो भी क्वेश्चन में डाउट रहेगा उसको स्क्रीनशॉट वगैरह लेकर फोटो क्लिक करके मेरे साथ शेयर कर देना। मैं ये वाले सारे क्वेश्चन आप लोग को बताऊंगा कैसे करना है। बात करी जाए इस कंसेप्ट को समझना तो इसके लिए सेपरेट वीडियो आप लोग के लिए बना के रखा हुआ अलाइड एंगल के ऊपर, तो आप लोग वो अलाइड एंगल का फंडा जाकर देखेंगे तो आप लोग को ये बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। फिर भी कहीं डाउट रहेगा तो कमेंट सेक्शन में पूछना या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज करना। तब अब आज के लिए बस इतना ही। होप ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो like the video, share the video and subscribe our channel. और अगर आप लोग को इसका फुल लेंथ वीडियो देखना है तो आप लोग चले जाइएगा हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट में जो आप लोग को इस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और फिर से मिलेंगे ऐसे नेक्स्ट चैप्टर के वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned and good bye.